Hello students, welcome to the official YouTube channel of 4GN Coaching. आज के class में हैं आपके लिए क्या हैं? Basic Mathematical Tools for Physics. देखे, physics को पढ़ने के लिए जो सबसे important base है, वो mathematics का base है. जितने भी students 11 class में हैं, 12 class में, या competitive का preparation कर रहे हैं, need का preparation कर रहे हैं, IIT का preparation कर रहे हैं, आपके physics का strong होना सिर्फ इस बात पर depend करता है, कि आपके basic mathematics पर किस तरह का command है. देखे, तो आज का हमारा one side का video होगा, और इस class में हम physics में जितने basic mathematics यूज होते हैं, सब का study करेंगे, पूरे, अभी one by one मैं आपको बताता हूँ, कि हम इस video में कौन-कौन से topic को cover करेंगे, और ये यदि आप बहुत अश्य से तयार कर लेते हैं, तो physics पढ़ने का आप एक अच्छा सुरुवात कर लिए, आपका best बहुत strong हो जाएगा, खास कर NEET की students, ऐसे students जिन्होंने bio लिया हुआ है, और आगे NEET यदि उनका target है, तो physics को इस टांग करने का जो सबसे बड़ा मेटर होता है, वो basic mathematical tools ही होता है, जितने भी students NEET का preparation कर रहे हैं, वो सभी को मेरा suggestion है कि आप अपने physics के पढ़ाई का सुरुवात इस topic से करिए, और इस topic को यदि आप बहुत अच्छा इस्टांग कर लेते हैं, तो no doubt physics आपको आसान लगेगा, numericals अच्छे बनेंगे, फार्मूले बहुत अच्छे से तयार होंगे, मैं एक simple word में आपको mathematics की importance को बता दूँ, कि यदि physics हमारा कोई luxury कार है, तो mathematics उसका fuels है, आप समझ सकते हैं दोनों का relation, तो mathematics आपके physics के लिए बहुत ज़्यादा important है, तो चलिए हम इस्टार्ट करें one by one, एक एक टापिक पर सबसे पहले मैं आपको introduction देदूं कि हमको पढ़ना क्या-क्या है, तो हमको जो mathematical tools पढ़ना, एक बात आप ध्यान रखना कि जब physics के लिए, जब physics के लिए हम mathematics को पढ़ते हैं, तो बहुत ही ज़्यादा अपने को care करना पढ़ता है, कि हमको इतना broad mathematics भी नहीं पढ़ना है, जितना एक math के student पढ़ता है, कि हमको उतना mathematics नहीं पढ़ना है, जो हमारे लिए burden हो जाए, और हमको इतना कम भी नहीं पढ़ना है, कि हमको physics में problem हो, तो बहुत ध्यान से इसको हमको समझना पढ़ता है, तो आज के class में मैं 100% यह कोशिज करूँगा, कि मैं उतना mathematics आपको बता दूँ, कि आपको physics में कोई problem मता है कहीं पर भी, 11th के study में, 12th के study में, एंड अप्टर 11th एंड 12th competitive preparation में, आपको physics में कोई problem मता है, और इतना ज़्यादा भी आपन नहीं पढ़ना है, इसलिए यह class especially, जो NEET की students उनके लिए और ज़्यादा important है, वैसा तो सभी के लिए important है, लेकिन NEET aspirant के लिए सबसे ज़्यादा important है, तो यहाँ पर इतने mathematics में दी आप command कर लेते हैं, जो मैंने यहाँ पर लिस्ट बनाया हुआ है, तो naturally आपका physics बहुत अच्छा हो जाएगा, सबसे पहले हमको algebra पढ़ना है, यह पूरे 5 topic पर हम single video में आपसे discuss करने वाले हैं, इस once aight video को बनाने का हमारा मकसद यह है, कि पूरे mathematical tools को हम एक बार में आपको बता दें, आप उसको again and again revision करते रहिए, धीरे जीरे आपका पूरा कमान हो जाएगा, तो सबसे पहले आपने को algebra पढ़ना है, algebra के बाद आपने को trigonometry पढ़ना है, trigonometry के बाद हमको vector analysis, calculus और geometry, यह 5 mathematics हैं, यह 5 mathematics को पढ़ने के बाद आप physics में कहीं पर कोई problem महसूस नहीं करेंगे, तो देखें, इसमें से कुछ mathematics ऐसे हैं, जिसको हम 9, 10 में भी पढ़े होते हैं, बट उतने depth में नहीं पढ़े होते हैं, जितना हमको 11, 12 के physics के लिजवरत होता है, जिसमें हमने algebra पढ़ा हुआ है, trigonometry पढ़ा हुआ है, यह 2 mathematics तो हमने 9, 10 में पढ़ा है, बट उसको हम थोड़ा सा और advance करेंगे according to physics, इसके बाद यह vector analysis और calculus यह आपके लिए बिल्कुल नया है, new mathematics हैं, यह आपको बिल्कुल नय सीरे से पढ़ना है, बिल्कुल 0 सी start करना है, और geometry में आप 9, 10 में पढ़े रहते हैं, लेकिन वो भी उतना sufficient नहीं होता, तो geometry भी आप फड़ा पढ़े हुए होते हैं, तो यह हमारा syllabus है, और one by one हम 1 एक एक करके, 1 एक mathematics को start करते हैं, now we start first, algebra, सबसे पहले हम algebra ही start करें, तो देखो, यहाँ पर मैं आपको January formula के collection भी आपको दे रहा हूँ, और एक important बात आपको starting से ही बता दूँ, कि मेरा जितना lecture, जितना मैं आपको इस lecture पर आपको पढ़ाऊंगा, इस वीडियो पर जितना भी आप पढ़ोगे, उसका पूरा का पूरा contents आपको PDF फाम में notes भी मिलेगा, और यह notes आपको मिलेगा हमारे application पर, हमारा application है origin the learners hub, origin the learners hub, जो हमारे वीडियो में आपको उसका information मिलता रहेगा, description पर आपको उसका link मिलेगा, origin the learners hub application पर आप जाएए, और वहाँ पर आपको free notes मिलेगा, तो पूरे basic mathematical tools, पूरे 11th class, पूरे 12th class का जितना भी physics है, पूरा notes आपको वहाँ पर available है, तो हाँ पर आप notes से बढ़ सकते हैं, यह जो कुछी पढ़ाऊंगा सब का PDF वहाँ पर without any fee, बिना किसी fees के वहाँ available है, तो application से आप उसको पढ़ लेंगे, algebra में होता कि यहाँ देखो, algebra एक ऐसा mathematics है, जिसमें formula based है, जाता तर physics में हम formula पर ही best mathematics पढ़ते हैं, तो algebra में सबसे पहले आपने जो lower classes में, 9th, 10th, 7th, 8th class में जो भी formula पढ़ा है, वो सब formula आपको physics में काम आएगा, एक बार यहाँ पर मैं simple formula का यहाँ पर list दिया हुआ हूँ, यह आप आपको एक बार समझा देता हूँ, और आप इसको notes बनाके learn भी कर लेंगे, जिसमें सबसे पहले आप देखो, a plus b का holy square सबको पता है, a minus b का holy square यह पता है आपको, a plus b plus c का holy square, a square plus b square plus c square plus 2ab plus 2bc plus 2c यह होता है, इसका भी हमको कोई जगा physics में जुरत होता है, a plus b, a minus b, यह जो factorization है, वो multiply होका हो जाता है, a square minus b square, और a square minus b square equal to a, मैं simple से simple formula को भी cover किया हूँ यहाँ पर, आप ऐसा मैं समझना कि इतनी बहुत छोटी बात है, इसको तो हम जानते हैं, लेकिन मैंने starting में आप से बात कि, जीरो लेबल से मैं बता रहा हूँ उस लेबल तक, जहां आपके लिए जोड़ी है, अब देखो यह formula a plus b का whole cube, यह formula होता है, a minus b का whole cube equal to a formula होता है, a plus b के whole cube को, हम इस फाम में भी लिखते हैं, इस फाम में भी लिखते हैं, a cube minus 3 a square b plus 3 a b square minus b cube, इस फाम में भी आद रखना, क्योंकि आगे भी मैं binomial सोरा हो आपको पढ़ाऊँगा, तो इसके इस फाम को यूज़ करूँगा, इसके बाद आप देखो a plus b का whole square equal to हम इसको लिख सकते हैं, a minus b का whole square, यहाँ पर एक misprint है, आप समझ सकते हो, यह minus है, यह equal नहीं है, यह minus है, यह होगा minus 4 a b, a minus b का whole square minus 4 a b, एक मिनट, minus नहीं, यह plus होगा, वो टाइपिंग का mistake है, क्योंकि a minus b का whole square का expand करेंगे, तो a square plus b square minus 2 a b आएगा, और उसमें 4 a b एट करेंगे, 2 a b होगा, यह होगा, फिर यहाँ पर देखो a plus b का whole square plus a minus b का whole square, यदि a plus b square और a minus b के whole square को add करें, तो यह आएगा, a cube minus b cube, a minus a cube minus b cube का जो फर्मूला होता है, a minus b, a square plus b square plus 2 a b, और a plus b का whole cube, a plus b, a square plus b square minus a b होगा, ठीक है ये दोनों फार्मूला को अपको याद रखना है इतने फार्मूले याद करने है हैं कुछ फार्मूला मैं और आपको यहां पर बता रहा हूं यह तो correction कर लेना ना यह वाला collection कर लेना इसी के साथ मैं यहां पर एक और formula आपको बता रहा हूँ इसके साथ चलिए इस special यहां पर मैं note करके formula लिखा रहा हूँ इसको भी आप note कर लोगे यह कई बार use होता है a plus b का holy square plus a minus b का holy square है यहां पर यदि हम इसको इस तरह से लिख दें a plus b का holy square minus a minus b का holy square लिख दें यदि यहां पर लिखा है a plus b का holy square plus a minus b का holy square suppose इसके बीच में minus हो तो उसके बीच में दी minus हो तो उस condition में का होता है 4A भी होता है इसका बहुत ज्यादा यूज होता है physics में यह हमने list में नहीं लिखा हुआ था मुझे ध्यान है यह आप note कर लोगे यह formula भी आपको बहुत ज्यादा यूज होगा clear तो next formula उस फार में लिखने होगे बाकि sufficient है इतने formula से आपका algebra का काम चलेगा एक बार आप उसको note down कर सकते हैं एक मिनट एक मिनट यह formula जो मैं correction कर रहा था यह मैं ध्यान नहीं दिया यहाँ पर minus है यह लिखा हुआ है मैं दूसरे फाम में चला गया sorry sorry मैं दूसरे फाम में चला गया यह सही लिखा हुआ है a plus b whole square minus a minus b whole square for a b होता है और a plus b whole square plus a minus b whole square यह होता है ठीक है ठीक है इसी को मैं दुबारा लिख रहा था क्योंकि यहाँ पर कुछ formula ऐसे भी है जो दोनों के sum और difference पर भी है ठीक है मैं बताता हूँ कुछ और formula आपको जो उसमें list में नहीं है कितने number तक हुआ यह हुआ यह हुआ 10 मैं आपको बताता हूँ 11 number में भी note कर लो क्या है formula जितना याद हो उतना ज्यादा अच्छा है एक formula यह है a plus b whole square equal to होता है a minus b whole square plus 4a b होता है जो भी मैं लिखा हुआ था और यह भी आप note कर लोगे a plus b a minus b whole square equal a plus b whole square minus 4a b होता है यह formula भी कई जगा हमको जगरत पढ़ जाता है इसलिए इस formula को भी आप note down करके रखोगे देखो सबसे बड़ा resource हमारा formula है जितना ज़्यादा आप formula learn करोगे आपके लिए भेले ही starting में burden लगता है मुझे मालूम है लेकिन formula हमारे work को easy करता है हम इसको बोलते है basic mathematical tools tools मतलब और tools क्या काम करता है tools हमको machine repair करने में help करता है उसी तरह से basic mathematics का जो formula होता है वो physics के machine को repair करने में help करता है ऐसा आप कर सकते हैं इस तरह से यह formula और आप note कर लेना चलिए यह दोनों formula ठीक है अब हम देखते हैं physics में जो सबसे ज़्यादा यूज होने वाला एक छोटा सा topic है लेकिन इसको बहुत ज़्यादा यूज होता है इस component और डियोडेंड और formula के help से हम बहुत जगा आसान कर लेते हैं अपने calculation को और generally students इसको ध्यान नी देते हैं मैं experience है मैं रख मालूम है जिसके करण हम जहाँ पर 2 step में question बनना चाहिए उसको 4-5 step तक खिंज देते हैं तो formula आपके effort को कम करेगा यह ratio proportional का formula है यहाँ पर मैं आपको explain कर दूँ उसके बाद a upon b equal to c upon d if a upon b equal to c upon d हो suppose rational proportional जो हमने पढ़ा है a upon b equal to c upon d हो तो component डियोडेंडो का formula क्या कहता है यह formula करता है therefore हम इसको लिख सकते हैं a plus b upon a minus b equal to c plus d upon c minus d इस फार्म में हम इस formula को लिख सकते हैं ओके यह कहलाता है component एंड डियोडेंडो यदि इसको चाहें तो हम reciprocal फार्म में भी लिख सकते हैं यहाँ पर मैं इसको reciprocal फार्म में मतलब उल्टा भी करके यदि हमको ज़रुरत है तो हम a minus b upon a plus b equal to c minus d upon c plus d के फार्म में भी लिख सकते हैं तो यह पूरे formula आप लार्न करिए formula लार करना ही sufficient होता है जहां पर यूज करना होगा वहां पर आप उसको यूज कर सकते हैं यह फार्मूला याद है तो यह मैं आपको पढ़ाने के दौराम ज़र अभी चीजों को अभी हमारा पूरा syllabus हम हर टापिक को आपको once art में पढ़ा रहे हैं तो once art में आपको physics के जितने भी कि हम टापिक पढ़ाएंगे और numericals कराएंगे वहां पर यह सब basic mathematical tools हम use करेंगे तो आप बहुत आसानी से उसको समझ लोगे कि हां basic mathematics में सर ने बताया था बहुत easy उसको समझ सकोगे तो यह formula है इस पर question का ज़रत नहीं है question हम कराएंगे आगे जहां पर जरूरी है now next यह है binomial theorem देखो binomial theorem एक ऐसा mathematics है जो physics में हमारे बहुत बड़े-बड़े calculation को बहुत आसान करता है एक चोल में binomial theorem बहुत बहुत आप ही खोता है mathematics का यहां पर मैं इसको detail में आपको समझाओंगा और इसको दो तरीके से आपको मैं समझाओंगा एक तो पूरा detail फाम में औ इसे यूज़ कर सकते हैं सीधा ट्रिक्स याद करना अच्छा नहीं है क्योंकि कई बार हमको expansion का भी जूरत होता है और expansion पता ना हो तो हम प्रापर उसको यूज़ नहीं कर पाते तो भाई इसको ध्यान से समझना है आपको और binomial theorem आपको बहुत काम आएगा algebra का बहुत important topic है चलिए तो binomial theorem में हम देखें कि binomial theorem होता क्या है नाम से clear है binomials मतलब होता है two, two nomials मतलब इसमें two terms होते हैं और two terms के किसी power को expand करना ही binomial theorem कराता है for example कुछ ऐसे example हम देखें जो हमने पहले से पढ़ा हुआ है जैसे x plus y whole square सपोज x plus y का whole square को हम expand करें तो हमको मालूम है x plus y का whole square होता है वो x square plus two xy plus y square होता है clear तो x plus y का whole square का formula यह होता है इसके माद suppose यदि मैं x plus y का cube का expansion लिखूं तो x plus y का whole cube equal to क्या हो जाता है x cube plus 3 x square y plus 3 x y square plus y cube यह हमारा formula होता है आपको पता है यह formula भी हमने पीछे formula के list में बताया है अब इस formula को बहुत ध्यान से आप समझो और यहाँ पर हम कुछ observation आपसे discuss करते हैं observation हो सकता है यह observation आपने इसके पहले कभी वाचना किया हो कभी ध्यान ना दिया हो तो यहाँ पर ध्यान देने का कोशिस करना कि यह दोनों formula में कुछ खास बात है अब पहले तो मैं आप कोई बताओ को binomial छोरम का किस तरह से उसका फाम होता है यहाँ पर x प्लस y में 2 terms है यह first terms है यह second terms है यहाँ पर यह है first term यह second terms है और इस तरह से इसमें 2 numials है 2 terms है इसका power 2 है फिर 3 है फिर power 4 हो सकता है power 5 हो सकता है power 6 हो सकता है power up to n हो सकता है अब यहाँ पर problem यह है कि हमने power 2 को तो लर्न कर लिया हमने power 3 को भी लर्न कर लिया suppose हमको power 4 का जहुरत पड़ा हमने suppose उसको भी लर्न कर लिया 5 का जो उरत पड़ेगा, वो भी लर्न कर लिया, लेकिन कब तक हम लर्न कर पाएंगे, 6, 7, 8, 9, तो binomial theorem में क्या किया, 2 terms के higher power को expand करने के लिए एक theorem बनाएगा, एक rule बनाएगा, उसको कहते हैं binomial theorem, तो binomial theorem पढ़ने से पहली हमारे पास जो एक simple formula है, इसको थोड़ा सा हम observe करें, तो यहां आप observe करोगे, तो कुछ खास बात देखोगे, इसको बहुत ध्यान से देखना, जब x plus y का power 2 का expansion होता है, यहां पर power 2 है, तो आप देखो after expansion, expansion के बाद, इसमें कितने terms आते हैं, तो after expansion इसमें आता है, 1 terms, 2 terms, and 3 terms, यहां पर देखो power 3 का expansion होता है, तो expansion में 1 terms, 2 terms, 3 terms, 4 terms आता है, तो यहां पर पहला चीज़ यह पता चला, कि 1 terms more, इसका मतलब क्या हुआ, यह मैं 60 में लिख रहा हूं observation को, बाइनुमार च्योरम में, यह simple जो हमने formula alarm किया है, इसमें हमने एक खास बात देखा, कि जब इसका power का expansion होता है, तो जो number of terms है, वो एक अधीक होता है, एक more होता है, power 2 है, तो 3 आया, 3 है तो 4 आया, यदि मैं power 6 को expand करूँ, तो no doubt terms 7 आएगा, इतनी बात आपको समझ में आगी, दूसरा important बात यहां पर देखो, वो यह है, कि जब हम इसको expand करते हैं, तो देखो जो पहला terms होता है, यह first term है, और first term सा power वही होता है, जो power में होता है, मतलब first term अपने उस power को लेके expand होता है, यहां पर देखो, यहां पर power 3 है, तो first terms का power कितना हुआ? 3 हुआ, जैसे जैसे आगे के terms में हम जाता हैं जाएंगे, तो उसका power 1 decrease होते जाता है, जैसे यहां पर power 2 था, अब power 1 हो गया, यहां पर power कुछ भी नहीं है, that means उसको power 0 लिखा जा सकता है, x to the power 0 means 1, और 1 हम कहीं multiply कर सकते हैं, तो x का power 2 हुआ, 1 हुआ, 0 हुआ, उसी तरह से यहां देखो, x का power 3 हुआ, 3 के बाद फिर 2 हुआ, फिर उसके बाद फिर 1 हुआ, और उसके बाद फिर क्या हो गया, 0 हो गया, तो second observation यह है, कि the power of first terms will be 1, 1 decreases, पहले terms का जो power होता है, 1, 1 वो decrease होता है, ठीक है, power of x 1 decreases, power of first terms 1, 1 decreases, यह होता है, यह एक simple observation है, इसके base पर मैं आपको क्या बताने वाला हुआ, थोड़ी देर में आपको समझ में आएगा, अब देखो, यदि इसका power 3 है, यह स्वारी, second terms की बात करें हैं, तो second terms में देखो, second terms में क्या है, यहां पर y है, अब y जब expand होगा, तो first terms में y नहीं है, मतला y to the power 0 है, first terms में y नहीं है, मतला y to the power 0, 1 है, इसके बात देखो, यहां पर y का power 1 हो गया, फिर देखो y का power 2 हो गया, यहां पर देखो y नहीं है, मतला y का power 0 है, फिर y का power 1 हो गया, y का power 2 हो गया, फिर y का power 3 हो गया that means power of second terms power of second terms यह लिखने जुरत नहीं है आपको मैं समझाने के लिख रहा हूँ 1 1 increases 1 1 increase होता है तो यह 3 आप जबरेसन हमने देखा है यह आप जबरेसन का पर ध्यान से सुन यह सब लिखने के जुरत नहीं है तो मैं संधाय के लिखा हुए क्या मैंने बताया जब हम किसी भी 2 terms के power को expand करते हैं तो total number of terms power से 1 अधिक आता है first terms में power start होके 1 1 decrease होते जाता है और second terms में power 1 1 increase होते जाता है यहाँ पर power 2 था यहाँ पर power 3 था suppose हम इसके n power को expand करना चाते हैं 4 5 6 7 छोड़ो हम सिधा n power को expand करना चाते हैं तो चलिए हम power n को इसका expand करें तो क्या होजाएगा therefore according to this observation x plus y to the power n को हम expand करना चाते हैं actual में binomial theorem को derive करने का या explain करने का जो method है उसको बोलते है mathematical induction process mathematical induction process का मतलब क्या होता है कि किसी logic को लेके कि भाई कोई relation 1 के लिए true है तो second के लिए true है तो third के लिए true है इस तरह से वो n के पूरे value के लिए true होता है यह कहलाता है mathematical induction method तो यहाँ पर हम x plus y की power n को इस observation से यदि हम लिखना चाहें तो मैं समझता हूँ आप में से maximum लोग को समझ में आगे होगा कि क्या होगा यदि आप अभी मेरे offline class में बैठे होते तो 90% students से इसके sponsor में लिखवा देता और में भी आप भी लिख पा रहे होगे आप भी इस video को देखते देखते आपको ऐसा लग रहा होगा कि sir हम इसको लिख लेंगे कई लोग आप एक चीज़ आप ध्यान रखना है मेरे ज्यान में आया तो मैं आप से सेर कर रहा हूँ कि कभी भी किसी भी वीडियो को आप हमारे lecture की तरह किसी फिल्म की तरह आप मत देखो उसको आप चला के rough copy pen लेके कि आप science के physics की student हो आपको rough copy pen pen paper लेके बढ़ना चाहिए और साथ में solve करना चाहिए हो सकता हमें यहाँ पर कोई काम दूँ note down करो कुछ भी करो मतलब आपका attention offline class की तरह होना चाहिए जितने भी student offline class की तरह attention लेके पढ़ेंगे उनको note out offline से भी ज़्यादा benefit होने वाला है अब x के power में 1 decrease होगा तो x के power में 1 decrease कर देते हैं तो x में 1 decrease होगा मतलब x to the power n minus 1 होगा n कोई number नहीं है तो minus 1 लिख देंगे फिर हमने बोला कि y का value 1 increase होगा यहाँ पर y का value 0 है बाद में उसका value 1 increase होगा तो y to the power 1 power 1 को लिखने जुरत में है लेकिन हमने लिख दिया है यहाँ पर plus उसके बाद हो जाएगा x to the power n minus 2 y का square होगा plus x to the power 3 n minus 3 x to the power n minus 3 y का power 3 होगा plus and so on last में हो जाएगा y to the power n अब यहाँ पर जो relation हमने लिखा है यहाँ पर जो relation हमने लिखा है यह binomial चोरम है लेकिन अभी यह incomplete है incomplete इसलिए है क्योंकि इसमें coefficient आया है नहीं है तो वहाँ पर coefficient क्या आएगा उसके लिए हम आगे एक mathematics समझेंगे तो हमको समझ मिआएगा कि वहाँ पर coefficient क्या आएगा तो यह हमने our education और हमको logic से लिखा है that is mathematical generation हम power 2 का expansion का study किया power 3 के expansion की study किया और वहां से हम observe किये और हमने इसको x plus y के power n के लिए लिख दिया clear अब यहाँ पर हम देखें कि इसका जो coefficient है जो यहाँ आना है यहाँ आना है उसका value क्या होगा तो इसके coefficient को समझने के लिए एक new mathematics समझना पढ़ेगा अपने को जिसको बोलते हैं हम combination इसको बोलते हैं combination combination इसे type of mathematics कह सकते है mathematics के एक type है mathematics के ब्रांचेस होते हैं उसमें से permutation combination एक mathematics का chapter होता है तो यहाँ पर हमको combination की ज़ुरत पढ़ेगा इसलिए मैं आपको starting में बोला कि physics के लिए mathematics पढ़ना बहुत challenging work होता है पढ़ना भी पढ़ाना भी क्यों क्योंकि सीधा सीधा वह topic लेकर आपको बताना पढ़ता है जो आपको physics में ज़ुरत है कोई flow नहीं होता उसमें सीधा सीधा है कहना चाहिए मतलब समुद्र से मोती चुनने जैसा बात है कि बिल्कुल उस precious stone को लाके आपको देना भी यह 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 यूज कर लो फिर आपको physics में काम चल जाएगा नहीं तो mathematics जितना ब्राट सी लेवर से है उसके कुछ ही topic को आपको समझाना होता है इसलिए बहुत sharp work है बहुत ध्यान सी इसको आप समझना तो combination हमको यहाँ पर समझना पड़ेगा permutation combination एक mathematics होता है तो combination को थोड़ा समय आपको explain करता हूँ जितना हमको जोगरा से देखो combination को हम represent करते है n फिर c और r ऐसा लिखते हैं इसको एक c लिखेंगे capital c लिखेंगे उसके left side में उपर में n लिखेंगे और नीचे में r लिखेंगे और इसका formula होता है इस तरह से l जैसे मैं बनाया जिसको हम पढ़ते है factorial अभी सब बताऊंगा मैं इसको तो formula होता है इसका factorial n upon factorial n minus r into factorial r यहाँ पर इसको read किया जाता है क्या factorial n यह read करेंगे इसका एक symbol और होता है लेकिन generally हम उस symbol को use नहीं करते है ऐसा और यह इस तरह से इसको हम भी represent करते हैं लेकिन ज्यादा तर हम इससे करते हैं क्योंकि यह representation कई जगा हमको dart न लगा पाए तो हमको confuse करते हैं जैसे कहीं factorial 3 रीखा है तो हम इसको 31 पढ़ते रहते हैं तो वह आला symbol ज्यादा use नहीं करना है यह ज्यादा करना है यह formula है और इस formula को आपको learn करना है यह formula मैं highlight कर देता हूं इस formula को आपको learn करना है अब मैं आपको समझाओंगा आगे कि भाई factorial क्या होता है अब हम आगे समझेंगे कि factorial होता क्या है फैक्टोरियल किसे कहते हैं यह हमको समझना कहें साल्व करते हैं यह formula clear पहले ते फार्मूला आपको learn करना है बहुत से चीजों को आपको learn करना पड़ेगा क्योंकि यह formula है और formula तो याग करने पड़ेंगे वो तो tool है उसको तो आप पास प्रेक्टोरियल कोई नंबर है तो फैक्टोरियल पोर साल्व करने का तरीका है जब प्रेक्टोरियल के अंदर में फोर में माइनस वन होगा यह साल्व इस रूल है और आगे हो जाएगा 4 into factorial 3 ऐसा होगा आगे इसको simplify करें तो हो जाएगा 4 अब मालों मैं 3 को बाहर करना चाहता हूँ तो 4 into 3 अब इसके अंदर में इसमें फिर 1 minus हो जाएगा तो 2 मने डारेक्ट लिक दिया और साल्व करना चाहें तो 4 into 3 into 2 भी हो जाए तो into यह हो जाएगा factorial 1 that equal to 4 into 3 into 2 into 1 भी बाहर कर दें तो 1 हो जाएगा और अंदर में फिर्ट जीरो यह हो जाएगा factorial 0 that equal साल्व करें तो 4 into 3 into 2 into 1 और factorial 0 क्या होता है 1 होता है यह ध्यान रखना तो इसको आपको तो proof करना ले लेकि note करके ध्यान रखना कहीं पर भी आप तो देखो factorial 4 जब साल्व हुआ तो इस तरह से साल्व होता है मतलब कोई भी factorial का जो number होता है उसको open करते हैं तो अपने value से start होके 1 1 decrease होके multiply होते जाता है जितना हमको ज़रुरत होता है उतना हम factorial साल्व करते हैं इस बेस परदी मैं आपको factorial n को साल्व करना सिखा हूं factorial n तो कैसे साल्व होगा n को हमने factorial से बाहर किया तो n अंदर बचेगा n-1 अब हमने n-1 को भी बाहर कर लिया तो अंदर फिर क्या होगा n-2 हमने n-2 को भी वापस बाहर कर लिया n-3 इस तरह से अब 2 यह बाहर आते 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 लास्ट में हो जाएगा 3 into 2 into 1 यह होता है factorial n का value इस तरह से हम factorial को simplify करते हैं तो factorial को simplify करना आपको समझ में आ गया होगा इस example से आप समझ गया होंगे कि factorial को हम किस तरह से simplify करते जाते हैं अब इसका use क्या है binumal theorem इसका use क्या है तो हमने यहाँ पर जो coefficient यहाँ पर blank छोड़ा हुआ है वहाँ पर इसके coefficient put up होंगे जैसे यहाँ पर first में coefficient कुछ नहीं होता 1 होता है और last में coefficient 1 होता है यहाँ expansion में देखो यहाँ पर x cube का coefficient 1 है और y cube का coefficient 1 है that means binumal theorem में first terms और last terms का जो coefficient होता है वो 1 होता है but बाकी terms में coefficient होते हैं और वो कैसा ही start होगा यहाँ सी start होगा इसका coefficient होगा nc1 इसका coefficient होगा nc2 इसका coefficient होगा nc3 और अब जो यहाँ पर लिखा हुआ है वो completely binomial theorem है अब जो मैं लिखा हूँ वो 100% complete binomial theorem है यह मैं binomial theorem को यहाँ पर highlight कर देता हूँ यह है binomial theorem इसको आप learn करोगे और इसको आपको simplify करना आना चाहिए अभी इसको मैं आपको सिखाऊंगा simplify करना कि कस तरह से इसका हम simplify करेंगे clear तो binomial theorem याद करना कितना आसान है आप समझ गया होंगे मेरे ख्याल से यह theorem आपको याद हो गया होगा क्योंकि x प्लस y के power n को जब expand करेंगे तो x से start करेंगे और फिर x के power को 1 1 decrease करते जाएंगे y का power 0 से start करेंगे मतलब second term से और 1 1 increase करते जाएंगे और coefficient first और last में कुछ नहीं लिखेंगे second में nc1, nc2, nc3, nc1 इस तरह से अपन लिखेंगे अब मैं आपको थोड़ा आपको nc1, nc2 को salve करना सिखा दूँ तो जैसे हमको nc1 salve करना है सपोस हमको nc1 को salve करना है तो कैसे salve होगा देखो nc1 यह हमको salve करना है तो nc1 को salve करने के लिए हमने ncr का जो formula पढ़ा है उसको use करेंगे देखों यहाँ पर हमने ncr का formula पढ़ा है factorial n upon factorial n-r into r इस formula से इसको use करें तो क्या हो जाएगा factorial n upon factorial n-r तो हो जाएगा n-1 और into factorial r means 1 इस तरह से अपने इसको लिख सकते हैं आगे जब हम इसको और simplify करेंगे तो कैसे होगा यह n factorial से बाहर आएगा n factorial से बाहर आएगा तो अंदर हो जाएगा factorial n-1 जब n बाहर आएगा factorial से तो अंदर हो जाएगा factorial n-1 और factorial n-1 नीचे भी है तो यहाँ पर factorial n-1 ही उसको रहने दो और into 1 यहाँ से naturally आप देख रहे होगे कि दोनों factorial का होंगे cancel out हो जाएंगे n-1 n-1 के साथ cancel out होगा और value अपने को मिलेगा क्या n इस तरह से यहां से क्या पता चला कि factorial nc1 का value होता है 1 the value of nc1 is n सब्सक्राइब यहां से आप देखो डिनामिनेटर में n-2 है तो यहां से n को हम दो बार बाहर करें एक बार n-1 तो फेक्टोरियल के अंदर बच जाएगा n-2 जो इसके साथ में simplify हो जाएगा मतलब फेक्टोरियल को सालव करते समय हमको इस बात का ध्यान रखना है कि simplify कैसे हो रहा है यह थोड़ा अपने को practice से आता है अब n को हमने बाहर किया फिर हमने n-1 को बाहर किया अंदर बचेगा n-2 और अपान यह हो जाएगा फेक्टोरियल n-2 और यह हो जाएगा इस तरह से बाइन्यमय Girum जो हमने यहाँ पर लिखा हुआ है तो यहाँ पर बाइन्यूमयbaser में जैसे जैसे हमको जवरत पढ़ेगा हम n-1 का q mı कर लेंगे हम nc2 का वेल्यू सालव कर लेंगे और nc3 का वेल्यू सालव कर लेंगे लेकिन हमको उसको लर्न इस फाम में करना चाहिए क्योंकि इसको learn करने में बहुत आसान है तो इस फाम में उसको learn करना है और उसके बाद ज़ुरत के हिसाब से हमको उसको use कर लेना है तो यह हो गया binomial theorem अब मैं आपको binomial theorem का एक special use बता दूँ special use in physics कई बार क्या होता है कि जब हम competitive exam का preparation करते रहते हैं जब हमको बहुत सार्ट में answer देना होता है या कहीं पर हमको इतना लेंदी साल्व करते नहीं बनता कई students से तो वहां पर हम binomial theorem को बहुत सार्ट कट में यूज करते हैं जिसको मैं बोलता हूँ special use in physics तो मैं आपको बता दूँ special use in physics हो सकते हैं कई चीज यह कई लोगो difficult लगा हो तो परेशान होने कर नहीं है मैं भी आपको साइट कट में और टापिक को इसकीब करकर के पढ़ा दिये वन साट वीडियो हमारा एक आपको इसलिए फैसलेटी है ताकि लांग सीटिंग में student उसको पढ़ सके क्योंकि आपको मालूम है कि आपको बड़ा अचीविमेंट चाहिए आपको कामप्रिट्व एक्जाम निकालना है तो दस मिनाट 15 मिनाट 20 मिनाट पढ़के आप उठ जाओगे तो कुछ टापिक तयार नहीं होगा इसलिए लांग सीटिंग आप डवलप करो लांग सीटिंग का हैबिट डवलप करो एक सिंगल सीटिंग में टू अवर्स थ्री अवर्स पढ़के तो कुछ कंटेंट्स प्रापर तायार होंगे इसलिए हम पूरा आपको वन साट में लेक्चर प्रवाइट करा रहे हैं एक बार आप बैसिक मैस्मेटिकल टूल्स लेक हैं यूज इन फिजिक्स इस्पैसाल यूज लेक देता हूं मैं इस्पैसाल यूज इन फिजिक्स इस्पैसाल यूज इन फिजिक्स फिजिक्स में कैसा ही स्पैसाल यूज होता है इसका यह हमको समझना है इस्पैसल यूज इन फिजिक्स आप बैस्पैसल केस है कि सपोस हमारा बैस्पैसाल यूज इस फाम में हो गस्की अपन फिजिक्स होल पावर ए इस फां में हमारा बैस्क्सल बात इह मैं देख रहे हूं कि फर्स टर्मнако यह जरूरी है और इसी तरह से यूज़ होता है 100% केस में यही यूज़ होता है आप यह मान के चलो 100% केस में यूज़ होता है तो पहला फर्स टम्स क्या हो वन हो second terms rational number हो या decimal हो decimal is also rational number second terms या तो rational number के फार्म में हो या decimal के फार्म में हो और उस rational number का एक property हो कि यहाँ पर if numerator is if numerator x is very less than y more less than y y से बहुत छोटा हो x का जो value है वो y से तभी apply होगा दो condition necessary है first terms will be 1 first terms 1 होगा and second terms is rational number where numerator is very less than denominator यह दो बात होना चाहिए तभी यह case apply होगा और यही maximum case में ऐसा ही होता है तो उस condition में होगा क्या इस condition में concept कहता है कि यह जो power है यहाँ पर जो कि plus minus दोनों फार्म में रा सकता है यह concept plus minus दोनों के लिए apply होता है ध्यान में रखना वैसे अभी minimal स्वरम बताया यह minimal स्वरम भी plus minus दोनों के लिए apply होता है तो जब यह plus मैनस में होता है तो alternate plus minus होते जाता है that means by normal स्वरम plus के लिए भी सही है minus के लिए भी सही है जैसे यहाँ पर यहाँ पर plus के लिए हमने लिखा है जब इसको minus के लिए लिखेंगे अपन यदि minus हो तो बीच में plus के बाद minus फिर plus के बाद minus ऐसा alternate minus हो जाता है तो यहाँ पर हम एक साथ plus minus का sign use कर रहे हैं देखो तो यहाँ plus भी हो सकता है minus भी हो सकता है n into x upon y इस फाम में हम इसको special use करेंगे यह special use of binomal theorem in physics यह यदि आप याद रखोगे तो आपको कहीं कोई problem नहीं होगा इस तरह से देखो कि कभी भी इस फाम में binomal चोरम हो तो ऐसा हम multiply करते हैं for example मैं कुछ example देता हूँ इसके लिए पहले कुछ numeric example आपको दे दूँ यह से आपको ज्यादा अच्छे समझ में आएगा हमने एक problem लिया suppose 99 upon 100 यह बहुत अच्छे में आरा होगा कि इसको salvo करना बहुत difficult है 99 का 5 times multiplication फिर 100 का यह 99 डिवाइट करके decimal ने decimal 99 to the power 5 फिर decimal 99 का 5 times बहुत difficult है no doubt इसको आप बीना कल्कुलेटर के करोके तो बहुत टाइम लगेगा अब इसको थ्यान से समझना इसको मैं लिख दिया 1-1 upon 100 ऐसा ब्रेक करना आपको आज आएगा ऐसा लिखा जा सकता है क्योंकि 1-1 upon 100 का मतब 100 LCM आएगा 100-199 upon 100 ऐसा आप इतना आप समझ सकते हैं तो 1-1 upon 100 लिख सकते हैं अब देखो यह बाइनुमल सेरम के फार्म में आ गया कैसे आ गया बाइनुमल सेरम की स्पेसल के फार्म में फर्स्स टर्म सीज वन सेकंड टर्म इस रेसनल लंबर वेर वन इस बरी लेस धन 100 आ गया उस फार्म में तो वह कॉंसेट कहता है कि 5 सामने आके मल्टिप्लाई कर देंगे जैसे यहाँ पर मैंने आपको फार्मुला यह बताया है कि एन यहाँ आके यह मल्टिप्लाई हो गया उस कॉंसेट को यहाँ पर यूस कर दें तो that equal to क्या हो जाएगा 1-5 multiply हो जाए तो 5 इंटू 1 5 upon 100 होगा that equal to 1-0.05 5 में 100 आप divide कर सकते हैं 0.05 होगा इसको हम solve करें तो होगा 0.95 is answer देखो जो काम अभी आपको बहुत difficult दग रहा था उसका answer हमने फटा-फट बाइनिमल स्वरम से निकाल दिया ते आपको question solve करने में निमेरिकल स्वरम करने में काम आएगा जहाँ पर जिस situation पर हम बाइनिमल स् हम apply कर सकते हैं वहां पर उसको direct apply कर देंगे यह तो मैंने निमेरिक बताया फार्मूला पर किस तरह स्यूज होगा यह मैं आपको बता देता हूं फार्मूला पर यूज करने के लिए हम एक example लेते हैं जैसे ग्रेविटेशन का जब हम chapter पढ़ते हैं तो वहां पर एक step आता है ग्रेविटेशन के topic पर मैं बीच-बीच के step आपको समझा रहा हूं बीच-बीच के step समझा रहा हूं जहां पर हमको उसको use होगा को मैं अपने memory पर सीधा-सीधा वह situation ला रहा हूं जहां पर हम उसको use करते हैं तो ग्रेविटेशन के chapter में हमको एक step मिलता है वह step होता है जी डेस अपान जी इक्वाल टू आर स्क्वार अपान आर प्लस एस कहोल स्क्वार एसा step हमको एक मिलता है जो variation of the value of g को represent करता है यह किसी यह derivation के बीच का step है यह derivation के बीच का step है उसको मैं ले रहा हूं कि मैं बाइनेमल सरम को use बता रहा हूं आपको इसको हमको simplify करने तो क्या करते हैं इसको हम लिखेंगे g da sapon g equal to r square डिनामिनेटर से r क्योंती हम common करें तो r power के साथ common होगा r square होगा फिर r का दोनों में divide होगा तो 1 प्लस h upon r का whole square होगा ऐसा हम इसको लिख सकते हैं मतलब हमने इसके bracket के अंदर से r को common किया तो ऐसा लिख सकते हैं जब कोई भी नंबर कामन होता है तो ध्यान रखना कई बार स्टुडेंट्स को कामन निकालने में प्रावलम होता है मुझे मालूम है denominator क्या R cancel out हो जाएंगे यह cancel out हो जाएगा और उसके बाद क्या करें हम इसको उसको numerator में ले जाएं तो हो जाएगा therefore g डेस अपाइं g equal to numerator में इसको ले जाएंगे तो हो जाएगा 1 plus h upon r का power minus 2 अब इसका power क्या हो जाएगा minus 2 होगा अब यहाँ पर हम बाइनिमल चर्म लगा सकते हैं यही मैं यूज आपको समझा रहा हूँ फर्स टर्म्स इस वन देखो फर्स टर्म्स वन है सेकंड टर्म्स रेस्नल है h upon r है और हमको मालूम है h क्या है बहुत छोटा है r से कैसे मालूम है h क्या है height है किसी object का earth surface से height है और r क्या है यहाँ पर radius of the earth r क्या है अर्थ का radius है तो radius के comparison में वो height बहुत छोटा होता है बहुत कम होता है तो यहाँ पर is less than r तो हम को क्या करना है minus 2 हम यहाँ आके multiply कर देंगे इस तरह से यह हो जाएगा g days upon g equal to 1 minus 2h upon r ये देखे मेरे इस lecture में खास बात आप ध्यान देना एक बात आप notice करना कि यदि आप basic mathematical tools को अच्छे से कर रहे होगे आपका यही से सुरुवात है beginning है मानके चलो इसलिए मैं आपके लिए यह special class लेके आया हूं कि यदि आप इसको बहुत अच्छे से कर लो तो no doubt आपको मेरे सभी lecture बहुत आसान लगेंगे आगे चलके जब आप पूरे lecture आपको मिलते जाएंगे one by one one sort पूरे 11 के physics का पूरे 12 के physics का और फिर IITJ नीट के लेबल का contents जब आपको मैं प्रोवाइट कराऊंगा one sort तो यह सब चीज आपको तयार रहेगा तो आपको समझने में बहुत आसान होगा इसलिए सभी students को मेरा suggestion है कि आप इसको बहुत ध्यान से और मेहनत करके prepare करना ओके बार-बार इसका revision करते रहना तो यह हमारा बाइनेमल स्वर हम यहां पर complete हो गया और मैं आपको जो special use बताया इसका यह special use को आपको बहुत अच्छे से समझना है ठीक है यह मैंने बताया कि कैसे use होता है फिर हम मैंने एक numeric example बताया फिर आपको मैंने यहां पर एक gravitation का physics का related example बताया यह भी हमारा example है जो उसमें यूज होगा चलिए अब हम next topic start करें next topic हमारा quadratic equation quadratic equation आपने 10th class में पढ़ा है और quadratic equation में आपको सिर्फ formula जानना है और जानना है quadratic equation physics में कहीं पर भी हो जाता है कोई भी हमको quadratic equation मिल जाता है और पर हमको simplify करना होता है तो बहुत common चीज है इसका use तो physics में कहीं पर भी हो सकता है और आसान भी है यह आपको पहले से पता है तो suppose equation हमारा इस फाम में हो ax square plus bx plus c equal to 0 इस फाम में हो तो therefore इसका जो solution होता है x equal to minus b plus minus root of b square minus 4ac upon 2a होता है यह formula बस आपको याद रखना है और पूशने एक example बताने जोरत नहीं है वो तो ऐसा है कि मैं अपने इस lecture में हर छोटे से छोटे चीज को आपको cover करा रहा हूं मतलब मेरा focus है कि मेरा students मेरे इस basic mathematical tools के video देखने के बाद एक कामा के लिए उसको problem नहीं होना चाहिए related to maths इसलिए मैंने वो हर चीज को cover कराया है जो मुझे मालूम है कि आपको पता है मेरे को मालूम है कि आप सब इस टूडेंट्स नीट का प्रप्रेशन कर रहा है वो physics में कहां कहां problem फेस करता है मुझे बहुत अच्छे तरह से पता है क्योंकि बहुत लांग experience मेरे को नीट के इस्टूडेंट्स को पढ़ाने का तो मुझे मालूम है कि उनको प्राब्लम होता है आये टी जैए कि स्टूडेंट्स को ज्यादा problem नहीं होता क्योंकि आल्रेडि मैश में मैश पढ़ते रहते हैं तो बहुत असानी से उसको कर लेते हैं क्योंकि आलर्रीट टैच में रहते 7, 9, this is arithmetic progression, start form में हम इसको AP कहते हैं, start form में जब हम बात करते हैं, तो arithmetic progression नहीं बोलते रहते हैं, उसको बोलते हैं, AP, AP बोलते हैं, तिस्टोने समझ जाता है, कि हम क्या बोलते हैं, तो 1, 3, 5, 7, 9, ये AP है, कैसे AP है, AP को identify करने का तरीका क्या है, कि second terms में यदि first terms को minus किया जाए, मतलब यदि 3 में 1 को minus करें, तो 2 आएगा, फिर 5 में 3 को minus करें, 2 आएगा, 7 में 5 को minus करेंगे, 2 आएगा, और इसको बोलते हैं common difference, common difference, मतलब कोई ऐसा series, जिसमें common difference equal हो, मतलब next terms में previous terms को minus किया जाए, तो जो value आए, वो equal आए, तब हम उसको क्या करते हैं, AP करते हैं, तो यह क्या है, AP है, और AP का जो general terms होता है, इसके यदि हम general terms लिखें, तो इसको general terms होता है, A, A plus D, A plus 2D, A plus 3D, and so on, यह AP का general terms है, यहाँ पर यह first terms कहलाता है, यहाँ पर यह जो A लिखा गया है, यह कहा है first terms है, और यह जो D है, वो D को बोलते है common difference, अभी जो मैंने लिखा, common difference, यह कहलाता है D, और इस फार्म में, इसके nth term के दिए हम formula लिखें, इसका nth term, इसका nth term, that is also known as, last term equal to होता है, A plus N minus 1 into D, यह formula आपको याद रखना है, और एक है, sum of N terms, यदि हमको sum of N terms निकालना हो, तो S N equal to हम क्या लिखते हैं, N by 2 under bracket, 2A plus N minus 1 into D, यह formula होगा, या N by 2 A plus L, इस फार्म में हम इसके formula को लिखें, ति यह दो formula आपको learn करने क्याद रखना है, यह arithmetic progression है, यह सब पर question का ज़ूरत नहीं है भई, आप ऐसा मसमझना कि सर इस पर question नहीं करा रहे हैं, इस पर question का ज़ूरत आपको नहीं है, यह सब आपने पहले भी किया हुआ है, और only formula learn करो, formula learn करने के बाद आप काम चल ज़ूरत पड़ेगा, वहाँ पर आप इसका use कर लोगे, यदि आपको formula याद है, तो आपको problem नहीं आएगा, मैं आपको एक बाद रिपीट कर दिया, कि arithmetic progression क्या होता है, यह सब हमारे PDF फाम में आपको हमारे application पर मिलेगा, वो सब वहाँ सी study कर सकते हैं, ओके, नाउ नेस्ट आपकी किस geometric progression, देखो जैसे arithmetic progression होता है, उसी तरह से geometric progression होता है, geometric progression में रिख्यार से आप 10th में नहीं पढ़े होते हैं, तो यह आपके लिए important है, थोड़ा ध्यान देना, उसी तरह से geometric progression का behavior इसका nature क्या होता है, यहाँ पर देखो, suppose मैं यहाँ पर कुछ values लिखूँ, जैसे 2, 4, 8, 16, 32, यह देखो, geometric progression को हम start form में, GP बोलते हैं, geometric progression मतलब GP, तो यह जो मैंने series लिखा है, वो GP में है, कैसे हम पहचानें इसको GP में हैं, देखो, हम 4 में 2 को divide करें, तो 4 upon 2, 2 आएगा, 8 में 4 को divide करें, तो 2 आएगा, वहाँ पर हमने minus किया था, AP में हम minus करते हैं, और GP में हम क्या करते हैं, device करते हैं, इसमें करेंगे, तो 2 आएगा, और इसको 2 को हम बोलेंगे, हाँ पर common ratio, 2 is called common ratio, यहाँ पर यह common ratio का लाता है, इस तरह से इस बहस पर हम इसके general terms लिखें, तो general terms क्या होगा देखो, इसका जो general terms होता है, AP का, वो होता है, A, AR, AR square, AR cube, and so on, यह होता है इसका general terms, जिसमें यहाँ पर भी हम, A को बोलते हैं first terms, यह first terms कर लाता है, कोई भी आपके पास 300 का first terms, और R, आर्फा ratio, इसको बोलते हैं कामर ratio, CR link जाम है, यह कामर ratio कर लाता है, इस तरह से यदि, इसके sum को निकाला जाए, तो sum किस पकार, सबसे पहले हम निकाल जेते हैं, इसका nth term, इसका जो nth term होता है, जिसको last term कर सकते हैं, वो होता है, A into R to the power n minus 1, इस formula से इसका nth term निकलेगा, और यह होगा sum of, sum of n term, तो sum of n term का दो फार्मूला होता है, एक SN equal to A into R to the power n minus 1 upon R minus 1, यह formula होता है कब, जब कामर रेशियों का value क्या हो, greater than 1 हो, when the value of कामर रेशियों is 1, इसको यहाँ पर मैं यलक्स लिख देता हो नहीं, तो formula के साथ confuse जाओगे, जब R का value, मतलब किसी series में जब कामर रेशियों हम निकालते हैं, वो कामर रेशियों का value greater than 1 हो, तो यह formula यूज़ होगा, और second condition होता है, SN का SN equal to A into 1 minus R to the power n upon 1 minus R होता है, 1 minus R, यह होता है कब, जब R का value less than 1 हो, जब R का value less than 1 हो, तब यह यूज़ करेंगे, greater than 1 में यह, और S infinity, S infinity का formula होता है, A upon 1 minus R, यहाँ पर भी R का value less than 1 होने थी, S infinity का formula physics में सबसे ज़्यादा use हुआ है, वैसा तो कोई सब यूज़ हो सकता है, तो आपको nth term के लिए formula याद रखना है, यह nth term का formula है, उसके बाद nth term के sum के लिए formula याद करना है आपको, यह होगा, और यह formula है, less than 1 के लिए, और यह formula, इतने formula आपको learn करने हैं, S infinity का formula यहाँ पर सबसे ज़्यादा use होता है, यह वाला ज़्यादा formula है S infinity का, यह सबसे ज़्यादा use होता है physics में, ज़्यादा तर यही case आता है, numerical में तो बहुत ज़्यादा, यह topic बहुत ज़्यादा important है, numericals बनाते समय, अब देखो, अभी मैं एक एक ज़्यादे question उसको बताने का मतलब नहीं है, एक question उसमें apply करूँगा, कुछ मतलब नहीं है, लेकिन आप उसको कहीं पर भी, जैसे एक example तो बता दू, S infinity का तो बता दू कम से कम, suppose कहीं पर कोई series है, suppose हम S का value find करने वाले हैं, वहाँ पर हमारा series क्या है, suppose 1 प्लस 1 अपांट 2, प्लस 1 अपांट 2 स्क्वेर, प्लस 1 अपांट 2 टू दी पावर 3, यह माल अपने पांट 2 इंफिनिटी, अब हमको इसको सम निकालना है, फिजिस में बहुत numerical मिस तरह का condition आता है, मैंने especially किसी numerical के एक term को लिग दिया हैं, समझ रहे हैं यहाँ पर, यहाँ पर मैंने फिजिस के एक numerical के term को लिग दिया हूँ, यह आता है, combination of capacitor, combination of resistance, combination of cell, यह combination वाले बहुत सारे question में निमेरकाश में आता है, ऐसा एक term आया, अब suppose इसको हमको calculate करना है, फिर्स यहाँ पर देखो, यह जीपी है, जीपी कैसे पता चला, इसमें इसको divide करेंगे, देखो यहाँ पर R का value हम करेंगे, तो इसमें इसको divide करेंगे, 1 upon 2 divided by 1, that equal to क्या आएगा, 1 upon 2 आएगा, इसमें इसको divide करेंगे, तो 1 upon 2 आएगा, और इसका जो first terms है, A, वो क्या है, 1 है, तो यहाँ पर हम इसको sum करना है, मतलब हमको S infinity का formula लगाना पड़ेगा, S infinity का formula होता है, S infinity equal to A upon 1 minus R, यह formula मैंने अभी आपको बताया, यह formula S infinity equal to A upon 1 minus R, इस formula को हम यहाँ पर apply कर दें, इस formula के apply करने से क्या होगा, A का value अपने पास 1 है, और 1 minus R, 1 minus 1 by 2, क्योंकि R का value 1 by 2 हमने निकाला है, इसको solve कर लें, तो that equal, यह हो जाएगा, 1 upon, 1 minus 1 upon 2 मतलब 1 upon 2 आएगा, that equal to उपर जाके 2 आएगा, this is the answer, इसका value कीतना आएगा, 2 आएगा, इस तरह से हम इसको find कर सकते हैं, देखो जो series को देखने से ऐसा लग रहा सा, कि कैसे sum होगा, वहाँ हमने solve कर लिया, किस के help से, GP के help से, तो ये formula से हम इसको solve कर सकते हैं, इस तरह का use आपको physics में, बहुत जादा देखने को मिलेगा, बहुत ही जादा देखने को मिलेगा, ओके, नाव, next topic, next topic is, लागरित, ये बहुत जादा use होगा, एक एक topic मैं आपको, point to point cover करा रहा हूँ, point to point, मतलब बिल्कुल मैं ध्यान में रखा हुआ हूँ अपने, कि हमारा students, किस तरह से physics को पढ़ेगा, तो कहां कहां क्या उसको problem होगा, कहां कहां क्या जूरत होगा, कब उसको binual theorem लगाना पड़ेगा, arithmetic progression लगाना पड़ेगा, geometric percent lag को पढ़ेगा, सब, तो ये सब हमने formula यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है, तो ये देखो, logarithmic formula जो होगा, ये logarithmic क्या होता है, पहले मैं आपको lag के बारे में बता दूँ, तो lag actual में होता क्या है, mathematics है, lag का two types होता है, lag के पहले two types को मैं explain कर दूँ, यहाँ पर फिर आपको बताऊंगा मैं, ये क्या है, पहले तो आप समझदे, lag के types, एक lag होता है, first, जिसको हम बोलते है, common lag, पहले मैं natural बता दूँ, first होता है natural, natural, या इसको हम neperian भी कहते हैं, जान लागी neperian ने दिया था, इसको नाम पर इसको neperian lag कहते हैं, और दूसरा होता है common lag, common, या इसको हम general भी बोलते हैं, general lag, तो two types के lag होते हैं, पहचानते कैसे हैं, दूनों lag को अपन कौन सा common lag है, कौन सा, general lag है, तो common lag को लिखने का जो तरीका होता है, natural lag को स्वारी, उसको इस तरह से लिखते हैं, lag, lag x to the base e, यह नीचे जो लिखा गया है, उसको पढ़ते हैं to the base e, तो यदि lag को इस फार में लिखा गया हो, lag x to the base e, तो यह क्या कहलाता है, natural lag कहलाता है, और यदि lag को इस परकार से represent किया गया हो, lag x to the base e लिखा गया हो, यह lag को लिखा गया हो, lag x to the base 10 लिखा गया हो, तो 10 के base पर जो lag होता है, वो lag क्या कहलाता है, common lag कहलाता है, या general lag कहलाता है, यह common lag है और यह क्या है natural lag है दो तरह के lag आपको use करना है और एक important बात यह है कि इन दोनों में एक relation होता है यह relation आपको numericus बनाते हैं बहुत जादा use करना होगा मतलब हम neperian lag को general lag में या general lag को neperian lag में convert कर सकते हैं किस formula से convert कर लेते हैं पर उसको देखो हमारा conversion का formula है वो है lag x to the base e मतलब general lag को जब हमको general lag को natural lag को जब हमको common lag में change करना होता है तिसमें multiply करते हैं पर 2.303 का multiply करते हैं तो यह lag x to the base 10 में change हो जाता है यह relation आप याद रखना यह relation आपको बहुत ज़्यादा काम में आएगा यह relation को याद रखना इसके बाद देखें जब हम इसमें formula कि lag का जो formula है वो कितना होता है कौन कौन सा formula है जो हमको lag के लिए use करना पड़ता है और यह जो formula मैं आपको लिखूंगा यह दोनों लाग के लिए applicable होगा natural लाग के लिए भी और general लाग के लिए भी तो formula मैं यहाँ पर list आपको देते जा रहा हूँ लीख रहा हूँ, एक एक करके वो आप ध्यान देना, सबसे पहला formula होता है multiplication का log m into n तो log m into n का formula होता है log m plus log n यह formula होता है, second division का formula log m upon n अच्छा है, एक important बात ध्यान रखना यदि यहाँ पर हमको base में कुछ लिखा हुआ ना मिले, मालो कई बार क्या होता है आपको ऐसा मिले r, सिर्फ लिखा हो log x तो understood है कि वो और क्या है general lag है sorry, natural lag है तो understood है कि वो natural lag है क्योंकि base e को लिखना compulsory नहीं होता, यदि लिखा हो तो भी ठीक है, ना लिखा हो तो भी वही माना जाता है, लेकिन इसके base को लिखना compulsory होता है, तो ध्यान रखना कई बार books में notes वागरें, आपको only lag लिखा हो, तो परिसान मत हो होना कि भी इसके base में तो कुछ नहीं लिखा हो, यदि base में कुछ भी नहीं लिखा हो, तो natural lag होता है that means to neperian lag होता है, तो यहाँ पर हम कुछ भी लिखना है, दोनों के लिए apply है, lag m into n, lag m अपन n का formula होता है lag m minus lag n, यह formula आप याद रखोगे, third है lag m to the power n, यदि power n उपर हो, तो सामने multiply हो यह होता है, n lag m, यह formula है, basically आपको formula बहुत अश्य से याद रखना है न, और fourth formula आपको याद रखना है, lag 1, lag 1 का value 0 होता है, कभी भी lag 1 का जो value होगा, वो 0 होता है, lag 1 का value 0 होने का reason क्या है, यहाँ पर मैं आपको थ्वासा region भी explain कर दूँ, क्या है, हम lag 1 को लिख सकते हैं, lag x to the power 0 लिख सकते हैं, क्यों लिख सकते हैं, क्योंकि 1 को लिख सकते हैं, x to the power 0, और यहाँ पर जो 0 है, उसको सामने multiply कर दें, इस formula से, क्योंकि जो power होता है, सामने multiply हो जाता है, तो हो जाएगा, 0 lag x, और 0 lag x equal to क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा, इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, इसको lag 1 को 0 लिख सकते हैं, तो lag 1 का value 0 होता है, आगा समझ में आप में, 1 को लिख सकते हैं, x to the power 0, फिर 0 सामने आएगा, और सबको 0 कर देगा, यह 5 कुछ special फार्मूला है, इसको ध्यान में रखना है, यह फार्मूला है, lag a to the base e into, lag e to the base a हो, तो इनका multiplication 1 होता है, that means, lag यदि mutually change हो जाए, मतलब जो lag जिसका find कर रहे हैं, वो base में चला आए, तो दोनों का product always 1 होता है, यह बहुत important relation है, बहुत जगा और 6 फार्मूला आप यानद रखना कि lag e to the base e का value 1 होता है, that means, जिसका lag निकाला जा रहा हो और उसी का base भो। इसी का base भी बना दिया जाये, तो वहाँ पर क्या होता है, वो 1 हो जाता है उसका value, इतने फार्मूलें आपको lag में यानद रखना है, इसके बाद आपको लाग में कोई प्राब्लम नहीं होगा इतना फर्मूल आपको याद करना है इसको आप या तो वीडियो देखते देखते नोट्स बना लो इसकी इसार्ट ले लो बहुत तरीकी हैं आपके पास या हमारे एप्लिकेशन में आपको इसका पीडिये फाम में नोट्स फ्री नोट्स आपको मिलेगा एप्लिकेशन से आप उसको डाउनलोड कर सकते हो ओके तो कई रिसोर्स हमने आपको दिया हुआ है कहीं से भी आप करो लेकिन यह साब आप अच्छे से प्रिपेर करोगे बार बार आपको याद दिला रहा हूं कि बैसिक मैस्मेटिकल टूल्स जितना ही स्टांग होगा आपका फिजिस उतना ही श्टांग होगा करें अब हमको इलजेब्रा का एक लास्ट रूल और पढ़ना है फिर यहां पर हमारा इलजेब्रा कम्प्लीट हो जाएगा वह लाजाज आप इंडाइस करें लाजा पिंडाइस का मतलब पावर कर रूल को हम लाजा आप इंडाइस बोलते हैं जो पावर के जो रूल्स होते हैं, जो पावर साल्व करने के रूल्स होते हैं, जैसे अभी आपको समझ में आ जाएगा, कई लोग को नाम नहीं पता रहता, लेकिन फार्मूला पता रहता है, जैसे x to the power m into x to the power n, अब आपको याद आ गया होगा, तो यह होता है x to the power m plus n, यह सब को पता है, इसके बिन अलजेवरा में कामी नहीं चलता, फिर भी मैं याद दिला देता हूं, x to the power m upon x to the power n equal to x to the power m minus n, third formula is x to the power m का whole power n equal to x to the power m into n, and fourth formula is x to the power 0 equal to 1, x to the power 0 equal to 1, यह होता है, और कुछ special formula मैं इसमें आपको बता रहा हूं, जैसे 5th वो क्या है, 1 upon x to the power m, जब numerator में जाता है, तो x to the power minus m हो जाता है, इसको आप ध्यान रखेंगे, ठीक है, या जैसे कहीं पर ऐसा लिखा हुआ है, x to the power m minus n, इसको हम लिख सकते हैं, x to the power m upon x to the power n, यह कुछ तरीके हैं, यह आपको याद रखना है, कई बारे छोटी छोटी बातों पर confuse होते रहते हैं, मुझे मालूम है, मुझे तो वो एक कामा तक पता है, जहां पर student problem face करता है, एक कामा भी पता है, जहां student face करता है, क्योंकि इतने लंबे समय से मैं offline class में पढ़ा रहा हूँ, तो students के जो common question आते हैं class में, सर ये कैसे हुआ, सर वो कै कुछे ही provide करा हूँ, तो कि मुझे पता है, कि students यहां problem face करता है, इसलिए मैं बहुत छोटी-छोटी चीजों पर discuss कर रहा हूँ, तो आपके problems मुझे आप से मिले भी नहीं पता है, मुझे experience है कि students को कहा problem आता है, इसलिए मैं कोसिस कर रहा हूँ, और आपको पहले से पता है, तो no doubt अच्छी बात है, revision हो जाएगा, लेकिन जिसको नहीं पता है, उनको सब उको बहुत ध्यान से समझना है, तो यह last of indices यह आपको बहुत अच्छे से prepare करना है, ओके, चलिए, तो अब हमारा यहां पर algebra complete हो गया, algebra मैंने आपको deeply पढ़ाया, पूरा का पूरा algebra मैं आपको complete A to Z पढ़ा दिया, उसको आप अच्छे से तयार करना, next mathematics is trigonometry, trigonometry तो आपका बहुत friendly mathematics से है, आपने 11th class, 10th class में trigonometry अच्छे से पढ़ा है, 10th class में पढ़ा है, कुछ regional boards के students, CVSV के students तो 10th में trigonometry पढ़ा है, लेकिन जो state board की students है, वो बहुत जगों में 9 से ही start हो जाता है तो आपने trigonometry तो अच्छे से पढ़ा है, चलिए तो मैं एक बार फटा फट इसका आपको revision तो करा दूँ, और उसके बाद बता दूँ, basic से ही बता दूँ कि trigonometry क्या है, भही हम उसमें किस तरह से, ये suppose अपने पास एक right angle triangle है, suppose हमने एक right angle triangle बनाया, और trigonometry right angle triangle पर apply होता है आपको पता है कि right angle triangle की पूरी properties को हम trigonometry में study करते हैं, वैसे तो और विसे situation पर भी इस होता है, लेकिन basically हम trigonometry को study करते हैं किसके लिए right angle triangle के लिए, तो एक right angle triangle अपने पास है, इसका नाम है suppose A, B, C, और ये B angle पर 90 degree है, यहाँ पर 90 degree है, इस तरह से, अब इसमें होता क्या है कि हम trigonometry में, जो इसके sides के नाम है, बाकी जगा तो हम sides के नाम नहीं रखते, लेकिन trigonometry में हमने क्या किया हुआ है, इसके सभी sides के नाम है, सबसे पहरा दूँ मैं इसके sides के क्या क्या नाम है, तो पहला नाम हमारा जो है, यह वाला जो side है, जो आपको दीख रहा है, A, C, ज दो लेंट्स में सबसे बड़ा साइड है इसको बोलते है हाइपोटेनियस यह हाइपोटेनियस है अब यह जो AB है और BC है यह दोनों में एक बेस है और एक परपेंडिकुलर है तो बेस और परपेंडिकुलर का determination हम एंगल के बेस पर करते हैं किस तरह से एंगल के बेस पर करते हैं सपोज मैं एंगल C को ठीटा सपोज कर लूँ इसको मैं ठीटा सपोज कर लूँ तो उस condition में AB क्या होगा परपेंडिकुलर होगा तब यह perpendicular होगा मतलब जो unknown angle होता है या हम जिस angle के बारे में बात करते हैं हम जिस angle के बारे में बात कर रहे होते हैं उस angle का सामने वारा जो side होता है वह क्या होता है? perpendicular होता है suppose मैं इस angle के बारे में बात करता तो यह perpendicular हो जाता है तो third side यहां पर क्या होगा base, इस पकार से यहां पर perpendicular hypotenuse base इसका नाम कहलाता है, इनके name है, और सबसे पहले trigonometry में इसके sides के जो ratio निकाले गए, जिसको बोलते हैं point trigonometrical ratios, इनको ratio क्यों बोला जाता है? trigonometrical ratios का मतलब होता है, the ratio of the length of two sides, trigonometry का सबसे important बात यह है, कि इसमें जो three sides होते हैं right angle triangle में, यह right angle triangle के जो three sides हैं, वो sides का जो ratio है, उस सभी ratio को अलग-अलग नाम से जाना जाता है, सभी के ratio के नाम अलग-अलग हैं, तो यहां पर हम देखें किस-किस ratio के नाम क्या क्या हैं, तो perpendicular upon hypotenuse, यह perpendicular है, ठीक है, यह hypotenuse है, second is cast theta, cast theta होता है base upon hypotenuse, तेखो हैं सब आपको पता है, फिर भी आपको मैं फटा-फट एक बार बता रहा हूं, उससे कुछ नुकसान नहीं, अब sin theta और cast theta को हम क्या करते हैं, यह actual में principal trigonometrical ratios हैं, मतलब main हैं यह, sin और cast दो बने पहले, और बाद में जो फोर और बने, वो sin और cast के help से बने, कैसे बने देखो, जब third trigonometrical ratio बना, जिसको हम 10 theta कहते हैं, तो sin और cast के ratio से बना, मतलब sin theta में, cast theta को हम divide कर दिये, तब 10 बना, that means 10, 10 किस से produce हुआ है, sin और cast से हुआ है, अब sin और cast को हम divide कर दिये, तो hypotenuse cancel out हो जाएगा, ते से 10 theta perpendicular upon base हो जाता है, फिर हमने क्या बनाया, card theta बनाया, card theta बनाने के लिए क्या किया, cast theta में sin theta को divide कर दिया, cast theta में sin theta को divide कर दिया, तो हो गया, base upon perpendicular हो गया, और ये 10 का reciprocal हो गया, एक नया relation मिल गया अपने को, 1 upon 10 theta, इतने relation हिसके, that means the reciprocal of 10 theta is card theta, इस तरह से, तो basic trigonometrical ratio हमारे पा sign और cast से generate हुए, इसके बाद फिफ्थ नंबर में जो आता है, जिस हम sec theta कहते हैं, तो sec theta is the reciprocal of cast theta, देखो सब का, basically सब sign और cast से ही पैदा हो रहे है, तो cast reciprocal मतला में क्या हो जाएगा, hypotenious upon base हो जाएगा, ये, and last, and 6 trigonometrical ratio is cosec theta, cosec theta reciprocal आप sign theta होता है, ये sign theta, और equal to इसका आपन reciprocal करेंगे, तो hypotenious upon पर इतना होता है, ते टिग्नमेटिकल रेशियोस को आपको ध्यान में रखना है, ये आप साब को पता है, ओके, अब हम देखें यहाँ पर इसका कुछ theorem, जिसमें सबसे पहले हमको समझना है, पाइथागोरस ठेवरम, पाइथागोरस ठेवरम, पाइथागोरस ठेवरम, पाइथागोरस एक साइन्टिस है, मैथमेटिसियन है, और पाइथागोरस ने perpendicular base और hypotenious तिनों साइट्स पर एक relation दिया, जिसको हम पाइथागोरस ठेवरम करते हैं, और इन्होंने क्या बताया, कि हमेशा हाइपोटेनियस का जो स्क्वेर होगा वह बेस के स्क्वेर और परपेंडिकुलर के इक्वल होगा that means इसको हम क्या लिख सकता है h equal to under root of बेस स्क्वेर प्लस परपेंडिकुलर स्क्वेर यह कहलाता है पाइथागोरस ठ्योरम और कुछ नहीं इसको याद रखना है आपको याद है मुझे मालूम है और इस बेस पर इस बेस पर टिग्नामेटिकल के थ्री बेसिक फार्मूले बने तो इसका जो बेसिक फार्मूला बना जिसपर पूरा trigonometry चलता है इसका basic formula है trigonometry की जान है समझें यह पाइठागोरस ठेवरम पर ही जब इस पर क्या किया पाइठागोरस ठेवरम पर अब उसका derivation नहीं बता रहे हैं आपको एक बार perpendicular को divide कर दिये, एक बार base को divide कर दिये, एक बार hypotenuse को बारी-बारी से, एक बार hypotenuse divide किया, फिर perpendicular divide किया, फिर base divide किया, तो तीनो sides को बारी-बारी से divide करने पर हमको 3 relation मिल गई इसमें, और वो 3 relation कौन-कौन से मिले, first relation अपने को मिला sin square theta plus cos square theta equal to 1 यह मिला और ध्यान रखना यह formula बहुत बार इस farm में use होता है sin theta equal to root of 1 minus cos square theta student समझ नहीं पाते कहां से आ गया तो आपको क्यों formula learn नहीं करना है formula और different different farm में use होता है वो भी देखो एक चीज़ आप हमें साथ यहां रखना जितना ज़्यादा आपका command रहेगा formula पर आप उतना ही fast work कर पाएंगे और competitive exam में select होने का पहला फंडा speed knowledge बसे काम नहीं चलता है knowledge with speed आपको knowledge तो होने ही चाहिए और उसको बहुत fast रिप्रेजेंट करना नहीं चाहिए तभी आप NET या IAT जहीं में अच्छा कर पाऊगे और आपको इसको इसको एसा लिखना है आप उसको सोचने लागे 5 या अच्छा में आपको तक रांसफार होगा रूट होगा तब तो दीकत आएगा इसलिए उसको आपको याद रखना है और इसको यह दी हमको कास थिता लिखना है तो कास थिता इक्वाल टू लिख सकते हैं root of 1 minus sin square theta, ओके, इसी तरह से second formula होता है, sec square theta equal to 1 plus 10 square theta, यह होता है, और third formula होता है, cosec square theta equal to 1 plus car square theta, तो यह sin square theta प्रस कास स्क्राइब, यह थी formula आपको बहुत अच्छे से तैयार करके रखना है, इनके base पर ही क्या है, पूरा हमारा काम चलता है, ठीक है, जैसे इसको पनो transfer करके लिखें, अपन समझो, इसको transfer करके लिखें, तो हम 10 theta equal to generally ज़ुरत पढ़ता है, तो generally 10 square theta जब हमको पढ़ता है, तो 10 square theta equal to हम क्या लिख सकते हैं, इसको sec square theta minus 1, sec square theta minus 1 लिखते हैं, transfer करके, तो transfer करके different different form में भी आपको लिखना आना चाहिए, इसके बाद इसमें कुछ formula को मैं आपको और कई pattern इसका बताऊंगा याद करने का, इसमें कुछ formula जो आपको लर्न करने हैं, addition formula, suppression formula, cd formula, यह सब formula आपको याद करना है, और sin से लेखे cosec तक 0 से 90 degree तक का जो value होता है, उसको आपको याद करना है, याद करने का आपको तरीका बताऊंगा, लेकिन angle आपको याद रहने चाहिए, तो चलिए मैं आपको पहले addition, suppression formula बता दूँ, उसके बाद फिर ये formula बताऊंगा, देखो addition formula, addition formula ये तो आपको लर्न करना है, याद कर लेना, sum का formula, addition, जैसे sin a plus b का formula होता है, sin a cos b plus cos a sin b, ये formula आपको physics में बहुत use होगा, cos a plus b, cos a cos b minus sin a sin b, इसी तरह से 10 a plus b का formula, 10 a plus 10 b upon 1 minus 10 a into 10 b, और ये formula बहुत ज़्यादा important है, ये और ये, ये दोनों formula, sin 2 a का formula, 2 sin a cos है, cos 2 a का formula, cos square minus sin square है, इसी को हम लिख सकते हैं, 1 minus 2 sin square है, और इसी को लिख सकते हैं, 2 cos square है minus 1, यहाँ पर एक important बात ध्यान रखना, यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ, जैसे यहाँ पर ये sin 2 a है, यहाँ पर sin 2 a है, सपोज इसको मेरे को sin a के लिखना है, यह है, उसको मेरे को sin a के लिखना है, एंगल को मैंने half कर दिया, तो right side में भी angle half हो जाएगा, मतलब यह हो जाएगा, 2 sin a by 2 into cos a by 2, क्योंकि बहुत बार formula को हम इस form में भी use करते हैं, तो ध्यान रखना इस परकार से हो जाएगा, और similarly यहाँ पर भी हो जाएगा, जैसे यहाँ पर भी हम करना चाहें, तो cos को 2 a को a करें, तो सब जगा a by 2, a by 2 हो जाएगा, 10 के लिख हो जाएगा, इससे आप समझ जाना, कि किस परकार से formula को हम ऐसा change कर सकते हैं, यहाँ पर जितना divide करोगे, उतना यहाँ पर भी divide करना पड़ेगा, यहाँ पर हमने 2 divide किया, तो यहाँ पर भी 2 divide, यहाँ 3 divide करते हैं, तो वहाँ 3 divide हो जाएगा, वहाँ 4 divide करोगे, बतब left hand side में आप angle में जितना divide करोगे, right hand side में उतना ही divide हो जाएगा, okay, now difference formula यह subtraction का formula, subtraction का formula क्या कहता है, देखो subtraction formula में sin a minus b equal to sin a cos b minus cos a sin b, cos a minus b equal to cos a cos b plus sin a sin b और 10 a minus b, यह formula भी आपको learn करना है, तो trigna में t basically formula पर ही best है, यहाँ पर हमको formula learn करना ही होता है, ठीक है, यह हो गया हमारा difference formula, difference formula के बाद आप देखो, next formula हमारा transformation formula, transformation formula में क्या होता है, हमको transfer करते हैं, एक को दूसरे में, तो दोनों का sum का result क्या होता है, यह देखना है, यह है, sin a plus b plus sin a minus b equal to 2 sin a cos b, cos a minus b minus cos a plus b equal to 2 cos a cos b, sin a plus b minus sin a minus c, यह होता है, हालाई कि यह formula कम use होता है, बहुत ज्यादा, rare use होता है, यह formula जैसे आपको तुरंत याद नहों हो, तो pressure मत लेना, इसका, यह कम use होता है, इसका ज्यादा use होता है, यह मैंने पहले बताया यह स्वारी इसका सबसे ज्यादा यूज़ होता है यह वाला फार्मूला यह वाला फार्मूला इसका बहुत ज्यादा यूज़ होता है बाकी कम होता है लेकिन याद रहना चाहिए धीरे ज्याद रखना और यह फार्मूला जो मैं आपको बता रहा हू उसको बनाए CD formula यह formula बहुत जादा यूज होता है यह CD formula का बहुत जादा यूज होगा sin c plus sin d equal to 2 sin c plus d by 2 and cast c minus d by 2 cast c plus cast d equal to a sin c minus sin d equal to a cast c minus cast d equal to यह तो यह formula भी आप blur न कर लोगे इसका आप तो screen start ले लो इसलिए मैं screen के सामने से हट गया हूँ है ना तो आप इसका screen start भी ले सकते हैं और आपको तो notes मिले गहीं मैंने बताया तो यह formula आपको अच्छे से तयार करने हैं अब देखो यहां पर मैं आपको एक ऐसा formula बताने जा रहा हूं जिसको मैं 54 formula नाम दिया हूं उसका मैंने नाम दिया है 54 formula अब 54 formula आपको counting किंती सुनके आपको बहुत डर लगने लगा और 54 formula कैसे आद करेंगे और यूज भी बहुत होचा है उसका बहुत ज्यादा यूज है फिजिक्स में तो 54 आप counting पर मज जाओ मैं उसको आपको लर्न करने का अभी एक टेक्निक ट्रिक्स बताऊंगा तो आप विदी ने 5 मिनट मेक्जिमम 10 मिनट 10 मिनट में आपको 54 formula में अभी यहीं इसी टाइम आपको लर्न करा दूंगा बस मेरे टेक्निक को आपको समझना है ठीक है चलिए तो हम उस पर बात करें पहले 54 formula पर इसका मैंने नाम ही रख दिया 54 formula मेरे स्टुएंट समझ जाता है कि 54 formula बोलना हूं मतला मैं किस पर बात करें बुक में ऐसा नहीं मिलेगा ना आपको कि कहीं आप इसी राइटर के बुक में सर्ज करने लगें यह 54 formula कहां पर मिलेगा भे तो 54 formula ऐसा कहीं भुक में नहीं मिलेगा यह मैं आपको बता रहा हूं अब यह 54 है कौन पहले है गिंती करा दूं तब तो बनेगा आपको पता भी तो चले ना कि 54 कौन कौन से है एक बार मैं ऐसी रफ काउंटिंग करा देता हू आपको ध्यान से सुनना यह 54 है जैसे साइन 90 माइनस थीटा और फिर इसका प्लस वाला भी साथी 90 प्लस थीटा दो हो गए अब 6 टिग्रमेटिकल रेशियो होते हैं तो साइन के 2 माइनस और प्लस वाला तो पूरे कोसेक तक लेगे तो 6 तूजा 12 आप समझ गए हो गए कि य साइन 180 यह तो 90 वाला हो गया अब 180 माइनस थीटा और उसी तरह से साइन 180 प्लस थीटा वैसी कास से लेके कोसेक तक यह भी 12 हो जाएंगे उसके बाद हम देखें साइन 270 माइनस थीटा और साइन 270 प्लस थीटा इसके भी 12 उसके बाद देखके ही पर लिग देता हूं उसके ब plus theta और sin 360 minus theta इसके भी 12 और sin minus theta सभी negative एंगल इसके 6 की minus वाले करिए इनको count करो यह आता है 54 यह 54 फार्मूले है तो यह पूरा जो 54 फार्मूला है इसका कभी भी कहीं पर भी physics में जुरत पढ़ जाता है आप पूरा लिस्ट बनाके जैसे बुक में दिया रहता है तो पूरा लिस्ट बनाके लिए कोई इसको लर्न करना चाहे रटना चाहे तो पासीबल नहीं है और कर भी ले तो कितना दिन याद रहेगा फिर कंफूजन बहुत होगा एक दुसरे के साथ भूल जाएगा तो यहाँ पर हम इसको याद करने का आपको कुछ टेखनिक बता रहे हैं। उस टेखनिक से आपको उसको साल्व करना है। थीक है? शब ये! तो देखे हम अब मैं बताता हूं कि उनको यूत याद कैसे करने है अपने को तो याद करने के लिए हम कुछ रूल्स बनाते हैं यह रूल्स में सबसे पहले रूल्स नमबर फर्स्ट जो हमको इसके क्वादिन्ट में साइन को रिप्रेजेंट करेगा वो हमको बताना है तो सबसे पहले देखो यह जो पहला रूल्स में बता रहा हूं वो उसके प्लस माइनस के डिटर्मिनेशन के लिए है ध्यान से समझ नबहें इसको रूल को ध्यान देने बाकी याद हो जाएगा यह 0 डिग्री का लाइन है यह 90 डिग्री है यहाँ पर 180 डिग्री है यहाँ पर 270 डिग्री है अब देखो 0 से 90 डिग्री तक 1st कौद्ट कर लाता है 90 से 1 तक 2nd कौद्ट कर लाता है 180 से 270 तक 3rd क्वाड्ट कर लाता है और 270 से 0 तक 4th कौद्ट कर लाता है यह 4th क्वाड्ट में हम ट्रिग्रमेटरीकल रेषियो को डिवाइट कर के चलते हैं अब 0 से 90 डिगरी तक का जो हमारा पॉर्शन है फिर्स्स कवार्डेंट इसमें all trigonometric ratios क्या होते हैं positive होते हैं सबके सब इसमें positive होते हैं 90 डिगरी से 180 तक जो होता है उसमें sign और cosec positive होते हैं ये दोनों पाजिटी होते हैं और 270 से ये 360, 0 मतलब ये 360 भी होता है, यहां पर कास और सेक, ये दोनों पाजिटी होते हैं, और बाकी सब निगेटी होते हैं, बाकी इनको छोड़के जो कुछ भी है, वो सब के सब निगेटी होते हैं ये ध्यान रखने हो, तो पहला रूल ये है, फस्त रूल क्या कहता है, यहां पर रूल को मैं इन वर्ड भी लिख दूँगा, यहां पर इन वर्ड भी लिख देता हूँ, एक स्लोगन की तरह लिख देता हूँ, प्लस, अदर्स रूल, अदर्स रूल, इसका मतलब क्या हुआ, कि फर्स्ट में आल, सेकर्ड में साइन, अब साइन का रेसिप्रोकल को सेख होता है, उसको काउन करने जूरत नहीं है, आल, साइन, टेन, कास्ट, प्लस, अदर्स, अर माइनस, आल, साइन, टेन, क्लास्ट, प्लस होता है, और बाकी सब को हम क्या लेंगे, माइनस लेंगे, यह मैंने यहां पर बता रहा है, पहला रूल, second rule में आप देखो second rule क्या कहता है कि in the case of in the case of 90 and 270 degree 90 degree and 270 degree 90 degree 270 का जो केस होगा मतब केस का मतला अभी जो हमने 54 काउंट किया उस 54 में जो 90 डिग्री और 270 डिग्री का जो भी केस होगा वो सभी केस में conversion किस तरह से होगा वहाँ पर यदि sign रहेगा तो sign Convert हो जाएगा कास में और मसま साइन निपर मकांस क उनाट हो जाएगा तो 10 बिर्द होंके qat9 जाएगा और कार्ण कर महक रहेगा और यदि सेख रहेगा Märirm de और cosec convert हो जाएगा, sec में, इस तरह से 90 degree और 270 degree के case में, in the case आप 90 degree and 270 degree यहाँ पर यह case हो जाएगा, मतलब change हो जाएगा, ओके? जाएगा, and third is, third is, in the case of, in the case of, यही लिख देता हो में, 180 degree and 360 degree, 180 degree and 360 degree, there will be no change, सिधा लिख देता हो में, no change, no change, मतलब 180 degree और 360 degree के case में, कोई change नहीं होगा, मतलब sin, sign रहेगा, cast, cast रहेगा, 10, 10 रहेगा, sec, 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 sec रहेगा, ठीक है, यह, और fourth rule है, इसका जो fourth rule है, वो है, all negative angles are, all negative angles are in fourth quadrant, इसका मतलब क्या हुआ, यह जो negative angle होंगे, यहाँ पर मैं यहाँ पर भी लिख देता हूँ, यहाँ पर all negative angles, सभी negative angles को fourth quadrant में consider किया जाता है, मतलब यह rule है, कि जितने भी negative angle होंगे, चाहे वो minus 20 degree हो, चाहे minus 1000 degree हो, चाहे minus 500 degree हो, यदि degree negative है, तो degree यदि negative है, तो वहाँ पर हमको उसको fourth quadrant में लेना है, तो fourth rule में मैंने लिखा है, all negative angles are in fourth quadrant, अब यह rule को एक बार ध्यान से आप बिठाओ, इसका screen साथ ले लो, या दिमाग में बिठाओ, क्योंकि अभी मैं 54 formula का अभी class में ही आपको practice कराऊंगा, कि हम उसको बनाते कैसे हैं, तो मैं screen से हटता हूँ, इसको आप एक बार लिख लो, या फिर screen साथ ले लो, ओके, ओके, तो चले, question की practice करें अभी इस पर, formula आप लोगों ने learn कर लिया होगा, देखिए, यहाँ पर, जो 54 formula के लिए, जो मैं rules बनाया हूँ, इसके best पर अपने को अप क्या करना है, कुछ question की practice करते हैं, तो आपको समझ में आएगा, जैसे देखिए, suppose हमको find करना है, पूरे rules को apply करना है और कुछ नहीं, suppose अपने को जानना है, कि sin 90 plus theta क्या होता है, मालो, कुछ छोटे-छोटे example अपन लेते हैं, कि sin 90 plus theta अपने को लेना है, sin 90 plus theta का value find करना है, तो सबसे पहले हम यह देखेंगे, कि यह value किस, पहले देखना है कि किस quadrant में आता है, तो यह किस में आएगा, second quadrant में आएगा, 90 plus theta, मतलब यहाँ पर देखो, यह 90 degree है, और plus theta मतलब आगे जाओगे, तो second quadrant, और second में sin plus होता है, second में sin plus होता है, इसका मतलब क्या हुआ, कि यहाँ पर यह plus ही आएगा, और फिर मैंने आपको बताया है कि 90 के case में, देखो, मैं repeat करता हूँ rule को आपको, 90 के case में, in the case आप 90 degree, sin क्या बन जाता है, कास बन जाता है, तो क्या बन जाएगा, कितना आसान है, देखो, यह बन जाएगा, कास थीटा, तो sin 90 plus theta, कास थीटा हो जाएगा, सिंपल सा बात है, ठीक है, माल हमको कास का निकालना है, माल हमको कास 90 plus theta निकालना है, तो कास 90 plus theta इस second quadrant में है, second quadrant में कास, second quadrant में कास minus होगा, तो यहाँ पर यह minus हो जाएगा, और 90 के case में sin होता है, तो minus sin theta हो जाएगा, इस तरह से, और कुछ example ले लेते हैं suppose हमको निकालना है 10 180 plus theta माल हमको 10 180 plus theta निकालना है तो 180 plus theta देखो किस quadrant में आ गया यह 180 है अब plus theta मतलब हम third quadrant में आ गया third में 10 plus है तो क्या हो जाएगा यह plus ही रहेगा और 180 के case में no change तो no change तो 10 का 10 रहेगा 10 theta होगा actual में बहुत ही आसान है यह यदि आपने इतना rule को learn कर लिया तो 54 formula anytime आपका prepare है जब भी आपको जवरा थे कोई भी formula आप आज एक काम करना यदि आपको एच्छे से practice करना है तो पूरे 54 formula का list बनाओ और rule के best पर उसको convert कर दो तो far ever आपका preparation हो गया वो ठीक है और कुछ अपन देख लेते हैं example जैसे मालो अपन देख लेते हैं sec 270 प्लस theta sec 270 प्लस theta तो देखो 270 प्लस theta मतला fourth quadrant में आ गया और fourth quadrant में cast और sec दोनों plus होते हैं तो प्लस होगा और 270 के case में sec का kosé qե kinto hoता है तो क्या हो जाएगा तो सबसे पहले क्या करो सबसे पहले यह decide करलो कि कौन सब quadrant में है तो quadrant के base पर आप slyn decide करलों कि Plus होगा निए फिर देखो कि कौन सब क्लस है तो 90 प्लस data listing कैस है तो 90 or 270 का case यहीज़ मत करो कुछ नेगेटिव एंगल देख लेते हैं जैसे हम निखाल लेते हैं साइन माइनस थीटा साइन माइनस थीटा का मालल वेलियूं को files करना है तो साइन माइनस थीटा मतलब Performing उनीगेटिव donor arceyn fourth ने चला गया fourth Court 이거 only kas साइब सर निकालना चाहें तो फोर्थ कवाडिन में कास प्लस होता है तो एक कास ठीटा हो जाएगा और इसमें तो चैंज होना नहीं है मैनस डिग्री वाले में कोई चैंज नहीं होना है इस प्रकार से हम इसके वैल्यूजs find कर सकते हैं ठीक है बाकी question आप practice कर लेना हो जाएगा राम से मालो कुछ होर मैं देखता हूँ मालो कार्ट ले लेता हूँ कार्ट 90 प्लस थीटा ले लेता हूँ मालो कार्ट 90 प्लस थीटा है कार्ट 90 प्लस थीटा मतलब एक कौन सा quadrant है 90 के बाग मतलब second quadrant है, second quadrant में sin और cos प्लस होता है और ये तो cut है, तो minus हो जाएगा फिर 90 के case में cut का 10 होता है, तो minus 10 theta हो जाएगा इस तरह से आप इसकी थोड़ी practice कर लीजी अच्छे से practice कर लीजे, क्योंकि एक चीज हम ऐसा ध्यान रखना mathematics ऐसा subject है, कि कोई आपको कितना भी rule बताए, कितना भी पढ़ाए, कितना भी exam पल दे जब तक कि student उसको खुद से नहीं करता, तब तक उसमें अच्छा command नहीं होता इस subject का nature है, इसलिए आपको कितना भी समझाए हम, उसके आद अपने से आपको उसको करना ही है इसके बाद हम next topic पढ़ें, यहाँ पर आप देखो एक formula, जिसको हम sign formula कहते हैं यह sign formula भी बहुत ज़्यादा use होता है, sign formula के लिए मैं सबसे पहले आपको एक triangle बना कि इसको समझा दूँ कि किस तरह सी इसको हम use करेंगे, देखिए यह मालो अपने पास एक triangle है, यह sign formula एक ऐसा formula है, जहाँ पर आपको right angle triangle सीधा सीधा नहीं दिखेगा उसके बाद भी आपको इसमें apply करना है इसको, तो यह triangle है अपने पास ABC, यह suppose एक triangle ABC है और यहाँ पर एक खास बात यह है देखो, कि यह जो angle A है, इस angle A के सामने का जो side है BC, उसका length A है इसलिए figure आपको समझने इसमें जवरी है, और यह angle B है, angle B के सामने का जो side है, वो B है और यह angle C है, तो C के सामने का side C रहेगा, यह जवरी हाँ ध्यान रखना तो इस तरह का condition हो, तो A upon sign A, मतलब इस side का length A, और upon इसका sign, यह होगा और equal to B upon, मतलब यह B, और सामने का angle, sign B, equal to C upon, यह small C upon, sign C होगा तो small B, small C क्या है, length of the sides है, side के length है, और इस side के length के according क्या है, आपको इसको करना है, तो यह formula भी आपको याद रहना चाहिए, क्या कहलाता है, sign formula कहलाता है तो rule है, छोटा सा rule है, जिसको हम science formula आप नाम से जानते हैं, इसको आप याद करना है, कहीं पर फिजिक्स में कोई numerical बनाते समय, इसका use हो जाता है, बहुत useful है लामी थियोरम को मेज करता है, लामी थियोरम आगे आपको हम पढ़ाएंगे, तो बताएंगे कि लामी थियोरम क्या होता है, physics पढ़ाते समय, तो यह है sign formula, अब हम trigonometric का जो सबसे important चीज है, कि उसके values के value क्या होते हैं, बदों एंगल के values क्या होते हैं, जैसे sign 0 degree, sign 30 degree, sign 45 degree यह तो आपको 9, 10th class से याद होगा, लेकिन फिर भी मैं एक बार इसको आपको यहाँ समझाता हूँ, और वहाँ पर हम देखते हैं कि किस तरह से vector analysis पढ़ने से पहले वो बता दूँ मैं आपको, इसके angle के formula, values, values आप angles, और यहाँ पर मैं आपको इस तरह से technique बता रहा हूँ इसको कि कुछ angle याद रखने के बाद, वैसे मैं हमेसा सभी students को बोलता हूँ, कि आप 180 degree तक बस याद रखो, 180 degree तक याद रखने के बाद, बाकी values को आपको निकालना आना चाहिए, क्योंकि आप फिर बहुँ से value रट नहीं सकते, या जो इस student रटे रहते हैं, उनको मैंने कि बहुत जल्दी भूलते हैं, इसलिए हमेसा मेरा physics में इस बात पर विश्वास है, कि आप चीजों को सीधे सीधे मत रटो, यदि आप याद भी किये हो, तो आपके पास उसका कोई तर्क होना चाहिए, कोई लाजिक होना चाहिए, कोई रूल होना चाहिए, तो फिर आप ह कोसिस करता हूँ कि सारे एंगल आपको बता दूँ, यह मैं कुछ एंगल्स के लिए यहाँ चार्ड बना रहा हूँ, देखो, यहाँ पर मैं एंगल को लिख रहा हूँ, उस एक्सिस पर यहाँ पर टिग्नमेटिकल रेशियो, ठीक है, तो यह सपोज जिरो डिग्री, 30 डिग्री, 45 डिग्री, 60 डिग्री, और 90 डिग्री, इसके बाद हम टिग्नमेटिकल रेशियो को यहाँ पर लिख देते हैं, यह है साइन थीटा, यह थीटा का वेल्यू है, साइन थीटा, फिर कास थीटा, सब नहीं आएगा, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5 हो जाएगा, चलो कोई बात नहीं, आपको मैं नीचे लिख दूँगा, कार्ट थीटा, सेख थीटा, और बीना चार्ट के मैं यहाँ पर कोसेख थीटा को लिख रहा हूँ, नीचे लिख दिया मैंने कोसेख थीटा, ओके, इतना तो समझ जाओ गया आप, तो यह हमने चार्ट बनाया, अब इसको सिर्फ साइन का आप याद रखो, ठीके, साइन का तो आप याद रख सकते हो, तो साइन का फेल्यू मैं यहाँ पर लिखता हूँ, साइन 00 होता है, साइन 30, 1 upon 2 होता है, साइन 45, 1 upon under root 2 होता है, साइन 60, under root 3 upon 2 होता है, और साइन 90, 1 होता है, यह आपको मालूम है, इतना तो याद होना चाहिए, इतना तो, अब इसको आप बोलोगे कि सार याद ने रहेगा तो मुश्किल होगा, तो सीधा सीधा इसको आप याद रख सकते हैं, याद होगा भी आपको, मैं रहे हैं, आप में से मेजियोम इस्टुएंट को याद होगा, अब जब कास का लिखना होता है, तो कास को उसका ठीक उल्टा लिख दो तो इसको हो जाएगा, वहाँ से स्टार्ट करो, यह हो गया 1, उसके बाद क्या होता है, रूट 3 बाइट 2, यह होता है, इसके बाद फिर यहाँ आप आप है, तो सेम हैल्यू होता है, फिर आगे चले आए, तो 1 अपान 2 और इसका 0 होता है, देखो, मतलब साइन को आप इस वे में लिखे हो, उसको उल्टा लिख दो, तो कास्ट का बन जाएगा, 10 निकालना है, तो साइन में कास्ट को डिवाइट करोगा, तो 10 होता है, फर्मूला है, तो इसमें इसको डिवाइट करोगा, 0 अपान 0, 0, 1 अपान 2 में इसको डिवाइट करोगा, 2 उपर चल आउयो देगे इसमें डिवाइट करोगे तो यह रूट 3 हो जाएगा यहाँ पर येंद रोट स्दूरोच करोंगे हो गए मतलब नत डिटर्मेंट हो जाएगा नाइज इसका रेसिप्रोकल इंफिनिटी इसका रेसिप्रोकल इंफिनिटी इसका रेसिप्रोकल अंडर रूट थ्री वन का रेसिप्रोकल वन रूट थ्री का रेसिप्रोकल वन अपान रूट थ्री इंफिनिटी का रेसिप्रोकल जीरो यह जीरो हो जाएगा फिर देखो सेग का निक reciprocal root 2, इसका reciprocal 2 और 2 का reciprocal infinity, infinity का reciprocal 0 होता है, 0 का reciprocal infinity होता है ध्यान रखना, अब poisoning का लिखना है, तो साइन का reciprocal, 0 का reciprocal infinity, 1 upon 2 का reciprocal 2, 1 upon root 2 का reciprocal, ये root 2 हो जाएगा इसके बाद देखो इसका reciprocal हो जाएगा 2 upon root of 3 और 90 में 1 का reciprocal 1 ये को सेक का value हो जाएगा इस पकार से आप देखो ये जो value होगा वो आप यहाँ पर लिख सकते हो clear तो केवल sign का value मैं याद करने की बात किया था देखो और बाकी को बना दिये तो सिर्फ sign का value यदि आपको पता हो तो बाकी को आप बना सकते हो और याद रहे तो बेटर है लेकिन 90 degree से आगे का जो value होता है 180 तक 270 तक 360 तक और more than 360 तक तो इसको बनाने के लिए हमको कुछ technique समझ प्रजना होगा यह मैं आपको आगे बताता हूं यहाँ पर हमको 54 formula बहुत help करेगा कि हम उस 54 formula की सहयता से कैसे तो मेरा आपको सजेशन है खास कर इस पेसली मैं बार बार एक बात बोल रहा हूं कि जब भी मैं physics class पढ़ाता हूं basic mathematical tools पढ़ाता हूं physics के लिए तो बायो की student औ math में पढ़ेंगे ही और detail में पढ़ेंगे मैं जो math लिया होगा 11 class में तो पूरा trigonometry है तो उसके लिए तो बहुत छोटी बात है यह नहीं करेगा math में कैसे करेगा है ना चलिए तो हम कुछ values के practice करते हैं यहाँ पर कुछ values का practice करने का मतलब देखो यहाँ पर क्या बताना च जवरत पढ़ा और उसको याद करके नहीं रखा है हो साइन 120 डिगरी का उसको जवरत है मैंने भी आपको क्या बला आपको क्या suggest किया कि आप only 90 तक याद करके रखो 90 से ज़्यादा याद मत करो बोल दिया तो भाई फिर आगे निकालना आना चाहिए तो हमको मालो साइन 120 ड 30 लिखने के बाद देखो ये theta है, sin 90 प्लस theta के फर्म में आ गया, और अभी हमने देखा है, sin 90 प्लस theta मतलब second quadrant में और sin प्लस होता है, तो sine का यहाँ पर cast हो जाएगा तो यहाँ जाएगा cast 30 degree एक cast 30 degree हो गया और cast 30 degree का value होता है root 3 by 2 तो sin 180 degree कितना हो गया root 3 by 2 देखो भी हमको याद नहीं था और हम ने उसको बना लिया किसी भी value का पर बना सकते हैं clear? मानलो अपने को ज़ुरत है किसी कभी एक और नम्बा ले ले तो हमालो मेरे को अपनो 10 150 degree का मेरे को ज़ुरत है कि मैं 10 150 degree जानना चाहता हूँ मालो 10 150 degree जानना चाहता हूँ इसको मैं क्या लिख लूँगा इसको मैं लिख सकता हूँ 10 180 minus 30 इस पकार से अपन लिख सकते हैं 180 में 30 माइनस करेंगे तो कितना हो यागा 150 हो जाएगा या इसको 120 plus 30 भी लिख सकते हैं कई तरी के साल्व कर सकते हैं 120 plus 30 फिर 120 को चेंज करना पाए तो मैं जनरली आपको सिखा रहा हूँ कि 90 और 180 में ब्रेक करके बनाना तो 180 minus 30 लिख सकते हैं इसको that equal अब देखो 180 minus 30 मतलब second quadrant में है 180 से कम quadrant आपके brain में होना चाहिए तो second quadrant पे second quadrant पे sine और cast प्लस होता है लेकिन ये 10 है तो naturally ये minus हो जाएगा 180 degree में no change तो no change तो कितना हो जाएगा ये 10 30 degree हो जाएगा और 10 30 degree का value कितना होता है 1 upon root 3 तो minus 1 upon root 3 अब आप ये नहीं पूछना 30 30 ये सब मैं यहाँ पर इसको बता दिये हूँ इसके हैप से आपको उसको बनाना है clear तो ये हो जाएगा हमारा इस तरह से value निकाल सकते हैं और कुछ values निकाले अभी कुछ बड़े value भी निकालना बताऊंगा मैं 30 30 से ज्यादा का value भी निकालना बताऊंगा मान लोग अपने को किसी को ज़ुरत है कि वह चाहता है कि वह सेक 270 डिग्री का value निकाले मान लोग वह सेक 270 डिग्री का ज़ुरत पढ़ गया कहीं पर तो that equal आप यहाँ पर क्या करेंगे देखो इसको म्लिंख लेंगे सेक 180 फ्लस 90 170 होगा अब देखो 180 फ्लस 90 270 बाडर लाइन है थर्ड वादरेंट का मदब है थर्ड वादर्न है थर्ड क्वादरेंट में 10 प्लस होता है और है यह सेक तो यहां से पता चल गया क्या यह माइनस होगा, that means पहले आप यह डिटर्माइन करना कि तिगना में टिकल जो वेल्यू है वो प्लस होगा कि माइनस होगा, पहले डिटर्माइन करना है, इसके बाद देखो, 180 डिग्री, 180 डिग्री में नो चेंज, तो सेक सेक ही रहेगा, तो यह जाएगा, माइनस सेक 90 नहीं होता, 0 और माइनस में कभी आपको, 0 और इंफिनिटी में कभी आपको माइनस नहीं लगाना है, ठीक है, तो सेक 270 कितना हो जाएगा, इंफिनिटी हो जाएगा, ऐसे हम किसी भी वेल्यू को फाइंड कर सकते हैं, अब मैं आपको कुछ एक्जामपल बताता हूँ, जहा इसमें कुछ एक्जामपल लेते हैं अपन, सपोज मैंने ले लिया, साइन 405 डिग्री, इसका वेल्यू हमको फाइंड करना है, कि साइन 405 डिग्री का वेल्यू कितना होता है, ठीक है, तो साइन 405 डिग्री का वेल्यू यदि आपको फाइंड करना है, तो कोई भी से greater होगा तो करना क्या है ध्यान से सुनना तब क्या करो आप उस 360 से greater value पर 360 को आप divide कर दो यह best method मैं आपको बता रहा हूं कभी भी कोई angle यदि आपको 360 से greater मिला तो आप उसको 360 को divide कर दो 360 जब divide करोगे तो 1 यह हो जाएगा 360 हो अब देखो फाइब में इस लिए इसको लिए सकते हैं साइन 360 प्लस 45 entrepreneur यह sin 360 plus 45 degree हो जाएगा that equal अब देखो sin 360 360 के case में क्या होता है वह 0 होता है 360 ही होता है तो 360 में no change और 45 360 plus 45 मतलब किस में आएगा first quadrant 360 के बाद आगे बढ़ेंगे अपन यहाँ पर देखो आप में छोड़ा figure बना दूँ यह 360 degree है तो 360 plus 45 मतलब यहाँ जाएंगे यह 45 होगा मतलब first quadrant में तो first quadrant में sin plus होता है 360 में no change तो हो जाएगा यह sin 45 degree और that equal to 1 upon root 2 देखो 405 degree जिसका value हम नहीं जाए रहे थे उस value को भी हमने यहाँ पर बना दिया ओके चलिए मैं कुछ ऐसा negative angle के आपको formula बता दूँ for example जैसे देखो यह कुछ example लेता हूँ मैं suppose हमको value निकालना है cas minus 750 degree चलो मैं कुछ negative value लेता हूँ और आपको समझाता हूँ cas minus 750 degree माल हमको cas minus 750 degree का value find करना है तो पहले तो यह 360 से greater है वो तो बाद में देखेंगे पहले minus है उसको decide कर लें तो आपको मालूम है कि minus जो degree होता है वो सभी के सभी कहा होता है fourth quadrant में होता है तो यह कहां पर होगा यह fourth quadrant में kas plus होता है fourth quadrant में cas plus होता है यह секं होता तो minus हो जाता तो इसका value हम आगे लिख ले Ainगे क्या हो जाएगा तो इसमें 360 डिवाइट करेंगे, यह हो गया 750 divided by 360 डिग्री, 360 टूजा यह हो जाएगा 720, रिमाइन्डर आ गया 30, तो टू टाइम्स इसमें हमने क्या किया, डिवाइट किया, तो 750 को क्या लिख सकते हैं, यह लिख सकते है, cas 2 into 360 degree plus 30 degree, यह लिखा जा सकता है, इस तरह से, 2 into 360 मतलब 720, यह 360 से divide किया, 2 times गया, तो 2 into 360, 720 plus 30, 750 हो जाएगा, that equal, अब यहाँ पर ध्यान रखना, कि cas का 360 का coefficient कोई भी जदी, integer multiple है, जब integer multiple है, that means 360 है, इसका मतलब क्या होता है, कि हम जब 360 degree से ज़्यादा angle में जाते हैं, तो बार बार वही वही पर भूम के आते जाते हैं, मतलब 360 के जितने भी multiple होते हैं, वो 360 ही होते हैं, multiple आप all 360 degree साल 360 degree, मतलब 1 times 360, 2 times 360, 4 times 360, यह होते जाते हैं, तो यहाँ पर हो जाएगा 360 plus theta, तो cas 360 plus theta मतलब first quadrant, first quadrant में cas plus होता है, तो यह 80 ही रहेगा, तो आगे हम लिख सकते हैं इसको, cas 360 में no change, तो cas 30 degree, और cas 30 degree का value होता है, root 3 by 2, under root 3 by 2, यह हमको मालू है, तो इसका value हमने find कर लिया, तो देखो इस example से आपको 54 खारगूला का importance समझ में आया होगा, साथ ही समझ में आया होगा, कि हमको जादा angle रटने का ज़ चायट याद है, और 54 खारगूला याद है, यदि इतना चायट हमको याद है, और 54 खारगूला याद है, तो हम इतने में पूरा trigonometric का काम चला सकते हैं, physics में कोई problem नहीं होगा, बस मेरा आपको यह suggestion है, कि बार बार इसका revision जरूर करते रहेगा, क्योंकि revision नहीं करोगा, त सबी कमान रहेगा, ओके, तो यहाँ पर हमारा trigonometric complete होता है, और trigonometric के बाद, जो हम new mathematics अभी start करेंगे, वो है vector, हमारा third number का जो mess है, वो है vector, vector analysis, देखो vector और इसके बाद मैं पढ़ाऊंगा, आपको calculus, एक बात आप ध्यान में रखना, कि basic mathematical tools आपके लिए important है, पहले मैं ने explain कर दिया, लेकिन vector की बात ही कुछ अलग है, vector और calculus यह heart of the physics हैं, यह इनकी जान है, इसके भी नाप कूछ नहीं कर पाऊगे, क्योंकि physical quantities, maximum physical quantities, vector quantities होते हैं, और जब vector quantities होते हैं, तो उसको पूरा vector rule से हमको operate करना पड़ता है, इसलिए vector को बहुत ध्यान से समझना है, और चुकि यह 9-10 में पढ़ा हुआ mess नहीं है, आप first time इसको सुन रहे हो, पहली बार आप vector पढ़ोगे, इसलिए मैं आपको इसको ब सबसे पहले मैं आपको यह बता दूँ, कि जो physical quantities होते हैं, मैं पहले scalar vector के बारे में आपको बता दूँ, तो physical quantities जो होते हैं, physical quantities, physical quantities three types के होते हैं, first is vector, second is scalar and third is tensor, यह three types के physical quantities होते हैं, vector quantities, scalar quantities and tensor quantities, पहली बात है कि physical quantities क्या होते हैं, physical quantities का मतला होता है, physics की study करने के लिए, जो जो variables अपने use करते हैं, like force, acceleration, momentum, current, potential, resistance, they are physical quantities, जितने भी physical quantities होते हैं, वो या तो vector होते हैं, या तो scalar होते हैं और tensor होते हैं, ते होते क्या हैं पहले अपने समझेते हैं, तो vector quantities का मतलब होता है, ऐसा physical quantities, जिसमें magnitude के साथ साथ, magnitude के साथ साथ क्या हो, direction भी हो, magnitude as well as direction also, and scalar quantities are only magnitude, only magnitude होता है, और tensor quantity क्या होता है, इस पर मैं अलग से discuss करूँग, लास्ट में, पहले इन दोनों पर बात कर लूँ, तो vector quantities में क्या होता है, magnitude के साथ साथ direction भी होता है, मतलब किसी भी physical quantities के रिप्रेजेंट करने के लिए, हमको magnitude भी बताना पड़ेगा, magnitude means, उसकी quantity, magnitude मतलब उसकी quantity, तो magnitude भी बताना पड़े, और quantity भी बताना पड़े, तब उसको फिजिक वेक्टर quantities केंगे, like velocity, मैं बोलू कि velocity of the car is 30 meter per second, तो उसमें आगे question आता है, कि in which direction, किस direction में, 30 meter per second is its magnitude, 30 meter से move हो रहा है, तो वो क्या हो जाएगा, magnitude हैगा, जैसे हमने यहाँ पर एक example यहाँ पर suppose लिखा, कि suppose velocity of the car is 30 meter per second, तो 30 is its magnitude, 30 का मतलब होता है quantity, कि उसका इस pitch कितना है, 30 है, लेकिन which direction, किस direction में, तो मैंने बताया, from north to south, that is its direction, if the physical quantities having magnitudes and direction also, is called vector quantities, यह समझ में आगे हो आपको, लेकिन ऐसा physical quantities, जिसमें only magnitude हो, only magnitude, that is called scale current, like mass, mass that means suppose मैं बोला कि इस body का mass 40 kg है, या मैं बाजार में गया, बाजार में किसी साप में मैं जाके बोला कि भाई, मेरे को 5 kgs sugar दे दो, 5 kgs sugar दे दो, तो 5 kgs sugar में 5 is its magnitude, having no direction, अब वो अपने को साप की पर एदि नहीं बोलेगा कि भाई, in which direction, ऐसा बोलेगा कि आपको sugar किस direction में दूँ, ऐसा तो नहीं पूछेगा, तो ऐसे physical quantities, जिसमें only magnitude से हम उसको represent कर सके, they are called scalar quantities, तो scalar quantities में only magnitude होता है, like mass, और बहुत से हैं, एक दो एक्जांपल नहीं, तो पूरे physics में पहणा है भी, एंड цен SAR quantities, यह टेंसर quantities में क्या होता है, कि यह ना तो completely vector quantities so करते हैं, ना completely vector of nature को show करते ना completely scalar होते हैं, the mean say, मतलब यह considered doubtful रहता है कि vector है कि scalar है, किसी situation पर vector की तरह भी इस करते हैं, कभी हो, scalar की तरह करते हैं, यह tensor और कुछी physical quantities tensor होते हैं, इसका सब से important example है area, औरिया-इस हैं टेनशल कॉंटिटी एक्टा में एरिया को हम टेन्सर कॉंटिटी लेते हैं लेकिन बहुत सें पोजिसन पर हम इसको वیک्टर कॉंटिटी कंस, अपाम में यूज करते हैं एरिया से लेकिन आर elia क्या मैं किसी ट्राइंगलर निकालना है तो सपोस्व मेरा को किसी रेक्टेंगलर का एरिया निकालना है तो यहां पर अपर उसका भी हम निकाल सकते हैं तो एरिया क्या है है 100 परसेंट वेक्टर या स्केलर के फाम में नहीं होता है इसको बहुत है टेंसर कॉंटिटी तो आपको पढ़ता रहना चाहिए कि वेक्टर कॉंटिटी क्या है अब हमको यहाँ पर पढ़ना है कि वेक्टर कॉंटिटी में हम क्या पढ़ते हैं तो पूरे इसको बिहेवियर को अपने को पढ़ना है चलिए तो हम स्टार्ट करें वेक्टर कॉंटिटी का सबसे पहले हम देखें इसका रिप्रेजेंटेशन वेक्टर रिप्रेजेंटेशन मैंने आपको बताया कि मैं इसको बिल्कुल 0 सी स्टार्ट कर रहा हूं कि हमको वेक्टर को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं क्या करते हैं 9 points में मैं आपके हर points को इसमें explain करूँगा तो वेक्टर quantities को हम रिप्रेजेंट करते हैं इस तरह से यह और यह और यह वेक्टर quantities को हम यह 3 टाइब से रिप्रेजेंट कर सकते हैं मतलब क्या बताया मैंने इस तरह से arrow लगा के और इसको हम रिड करेंगे वेक्टर इसको हम रिप्रेजेंट करेंगे वेक्टर ए इस इस काल्ड वेक्टर ए या उपर में सिर्फ डेस जासा लगा के और बोल्ड लेटर यह थर्ड में आप देख रहे हैं बोल्ड लेटर तो बोल्ड लेटर से भी हम क्या करते हैं वेक्टर को रिप्रेजेंट करते हैं लेकिन हम उसको उस तरीके से रिप्रेजेंट नहीं करना है उसको पेंटिंग को न करते रहा गए यहां पर तो मेरे पास आप साइब से रिप्रेजेंट करते हैं इस तरह से ठीक है यह ध्यान रखना next point is position vector next point is position vector यह position vector क्या होता है देखो suppose suppose यह कुछ vectors है यहाँ पर मैं कुछ vector represent कर रहा हूँ और इस vector में आप देखो कि यह एक certain point है O और यहाँ से एक vector originate हुआ O A फिर एक vector निकला O B फिर एक vector निकला C तो यह point O है इसको बोलते है origin O for origin यह origin है और यह origin से जितने भी vectors निकलते हैं ठीक है आप इस चैनल में पढ़ाई कर उसका नाम भी origin है और बहुत सो लोग को हता है सारा ऐसा नाम क्यों रखे हैं नाम यहीं से रखा गयाний origin मतलब physics में mathematics में बहुत powerful word है origin मतलब जहां से कोई चीज निकलता है जहां से किसी चीज की उत्परति होती है जहां से originate होता है पैदा होता है origin होता है origin मतलब होता है यहां से डिटर्स निकल रहें यहां से बहुत सारे vectors निकल रहे हैं तो यहां से जब vectors निकलते हैं origins हैं तो O A, O B, O C and so on यह सभी क्या कहलाते हैं position vector कहलाते हैं और इसको हम represent करते हैं इस तरह से O A O B O C they are position vector मतलब position vector के लिए जरूरी है necessary है कि वो कहां से निकलेंगे origin से निकलेंगे suppose अपने पास कोई vector ऐसा है और मालों यह vector A भी है यह position vector निकलाएगा position vector के लिए necessary है कि वो वेक्टर कहां से निकले origin से निकले origin से निकलने वाले vectors को हम क्या करते हैं position vector करते हैं और represent करते हैं O से ही start होगा वो ध्यान रखना next is displacement vector यह terminal आजी आपको समझना बहुँच जोरी है displacement vector displacement vector क्या होता है देखो यह एक एक टर्म आपको समझना मैं भी आपको क्या पढ़ा रहा हूं vector का मैं अभी आपको vector का only language पढ़ा रहा हूं कि vector में किस किस तरह की terminal आजी उसके types हैं किस तरह स्यूस होता है यह आप समझ गए तो पहले आपको यह समझ में आ जाएगा कि हम vector में कैसे कैसे language यूज करेंगे तर्मिनोल आजी उसका technical term है displacement vector का मतलब होता है देखो suppose we have two position vectors OA and OB यह suppose हमने two position vectors लिया यह O है यह OA vector है यह OB vector है तो दोनों vector के बीच का जो minimum distance होगा minimum distance होगा that is displacement is called displacement vector यह माने जो dotted line से सो किया यह dotted line से जो मैंने यहाँ पर सो किया है यही क्या है इसका position vector है यह position vector that means AB is position vector तो दो position vector तो दो position vector के बीच का जो displacement होता है वो displacement vector का लाता है और इसको हम इस तरह से represent करते हैं कि suppose हमने AB लिखा AB equal to इसका formula होता है position vector of B minus position vector of A यह याद रखना position vector of B minus position vector of A मतलब इसका क्या हुआ कि बाद में जो vector आया है उसका position vector में जो पहले आया है उसके position vector को minus करने से वो निकलता है तो position vector of B minus position vector of A that equal इसको mathematically लिख सकते हैं 1 OB minus OA इस पकार से लिखाया सकते हैं यह formula याद रखना position vector का यह formula आपको बहुत ज्यादा यूज होने वाला है यह तो मैं हर 5 मिनट 10 मिनट में आपको याद दिला रहा हूं कि यह सब चीज तैयार नहीं रहेगा तो physics में problem ही problem है और यह तैयार है तो physics बहुत आसान है बस तो यह formula याद रखना position vector अब भी माइनस position vector आप a clear यह कहलाता है position vector नाव नेस्ट टापिक is modulus of the vector modulus of vector किसी vector का modulus value क्या होता है देखाओ इसको हम represent करते हैं इस तरह से यह ऐसा इसको पढ़ेंगे mod of a mod of vector a यह इसको हम read करेंगे mod of vector a और यह होता है a that is scalar तो modulus of the vector a क्या हुआ the modulus value of any vector is always scalar that means यह किस तरह की बात है जैसे आपने algebra में पढ़ा है mod of minus x equal to x मतब किसी भी negative value का जब modulus लेते हैं तो उसका जो negative nature है वो खतम हो जाता है positive हो जाता है exactly उसी तरह से जब किसी vector का modulus लेते हैं तो वो scalar बन जाता है ओके यहां पर एक important बात और ध्यान में रखना कि किसी भी vector का जो square हो वो plus axis हो इससे मैं आपको comparative बता रहा हूं इससे comparative बता रहा हूं कि जिस तरह से algebra में minus का nature खतम हो जाता है modulus value लेने के बाद या उसका whole square करने के बाद उसी तरह से vector में का होता है modulus लेने के बाद या whole square करने के बाद vector scalar बन जाता है ओके तो यह modulus आपदा vector हो गया next is unit vectors unit vectors if magnitude of any vector is 1 if its magnitude is 1 if magnitude of any vector is 1 then it is called unit vector ऐसा vector जिसका magnitude 1 हो वो unit vector कहलाता है और unit vector को हम represent करते हैं a cap से इसको पढ़ते हैं a cap cap, cap माने टोपी जैसे हम cap पहनते हैं उसी तरह से vector को cap टोपी पहनाए गया है तो जब vector के उपर cap लगा देते हैं तो वो symbol हो जाता है कि इसका unit vector का और unit vector का formula होता है vector upon mod of vector a यह formula आप याद रखना अभी हमको unit vector का बहुत detail study करना है मतलब आगे चलके x-axis, y-axis, z-axis के अलग-अलग unit vectors की study करना है तो किसी भी unit vector का जो representation है वो a cap से होता है और a cap equal to होता है vector upon mod of vector है यह सब formula आपको learn करते जाना है कि हम किसको क्या पढ़ते हैं किसका क्या formula होता है ते एक हलाता है unit vector next is parallel vector parallel vector क्या होता है देखो सबसे important तो यह terminology ही है इसको जो समझ गया उसको कोई problem नहीं यह suppose two vectors हैं यह दोनों vector को ध्यान से यहाँ पर देखो एक यह vector a है और यह एक vector b यहाँ पर आप देख रहे होगे कि vector a और vector b दोनों vector direction में same है but their magnitudes are different एक small length का line है एक large ठीक है big length का line है तो यहाँ पर आप समझ सकते हो कि parallel vector आप figure सी समझ गया होगे parallel vector का मतला है if the magnitude of two vectors are different but its direction are same यदि दो vector के direction same हो लेकिन magnitude अलग-अलग हो तब उसको हम क्या कहते है parallel vector कहते है ठीक है तो यह parallel vector है और इसको हम represent करते हैं इस तरह से यह vector a equal to लिख सकते हैं lambda vector b तो a equal to lambda vector b where lambda is constant यदि ऐसा हो तो therefore यहाँ पर vector a यह parallel होता है vector b के यह parallel का symbol है तो यहाँ पर ध्यान रखना इसका definition और पूरा detail आपको notes हमारे application पर मिलेगा तो आप lecture के साथ साथ notes भी use करिए तो आपके लिए ज्यादा बेटर है जो कुछ भी पढ़ा रहा है सब हमारे notes में हमारे application origin the learner सब हमारा जो application है वहाँ पर पूरा आपको free notes मिलेगा complete literature हमने बहुत अच्छे से PDF बनाए हुआ है उससे आप सब download करके पढ़ सकते हैं तो notes आपको हाँ से मिल जाएगा ठीक है तो पहलाल वेक्टर हो गया इसके बाद हम पढ़ते हैं next इसका comparative पढ़ते हैं अपर equal vector equal vector का मतलब क्या होता है यह एक vector है और यह दूसरा vector है अब इसमें क्या खास बाद देख रहे हैं आप आपको बाच हो गया होगा खास बाद यह है vector a और यह है vector b यह two vectors हैं if two vectors are equal in magnitude and direction also यदि दो vector magnitude और direction दोनों में देखो दोनों का length same है और direction भी same है तो ऐसा condition हो तो हम उसको क्या करते हैं equal vector करते हैं और इसको सीजा सीजा हम लिखते हैं a equal to b a equal to b यह equal vector खलाता है तो दोनों में difference क्या देखो parallel vector में only direction same होता है magnitude अलग अलग होता है देखो इसका lambda times है और equal vector में क्या होता है magnitude और direction दोनों same होता है इस तरह से हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर क्या इसका conclusion अपन क्या कर सकते हैं निगेटिव वेक्टर के निगेटिव वेक्टर या इसको अपोजीट वेक्टर भी कह सकते हैं मतलब एक ही है इसको अपोजीट वेक्टर के भी नाम से जानते हैं निगेटिव वेक्टर और अपोजीट वेक्टर निगेटिव नाम से clear है जिसका direction क्या हो अपोजीट हो सिधी सी बात है ना तो क्या कर सकते हैं अपन इसको इस तरह से सपोज यह एक वेक्टर है और यह दूसरा वेक्टर है यह आप देखो यह वेक्टर ए है और इसका direction इधर है यह वेक्टर बी है तो if a equal to minus b जब a equal to minus b हो मतब सपोज two vectors ऐसे हो जिनका direction magnitude कुछ भी हो सकता है यहाँ पर कई student को doubt होता है कि sir magnitude same रहेगा कि different रहेगा तो magnitude से कोई relation नहीं है magnitude same भी हो सकता है different भी हो सकता है but their directions just opposite उनके direction को just opposite हो चाहिए मतब उनके बीच में 180 degree का एंगल होता है हमको इस तरह से भी कई बार हमको ज़ूरत पढ़ता है physics में कई बार physics में अब इसका यही सब काम होगा और क्या आप इसको एक बार समझ गए तो जैसे यहाँ पर मैं यहाँ पर लिखा हूँ और यहाँ पर देखो तो यह सपोस्ट वेक्टर ए है और यह सपोस्ट वेक्टर बी है तो इनके बीच में 180 degree के एंगल होता है मतब एंगल बिट्विन टू अपोजिट वेक्टर इस आलवेज 180 degree जब अपना relative velocity वागरे निकालते है न तो इसका बहुत ज़्यादा ज़ूरत पढ़ता है फिजिस में दिन बर सभी काम आएगा आपका तो यह कहलाता है negative vector और इसके बाद हमारा last concept है इसका vector का basic का वह है zero vector zero vector zero vector क्या होता है if magnitude is zero किसी vector का magnitude क्या हो zero तो बहुत अजूबा बात है कि ऐसा कोई चीज जिसका magnitude ही ना हो मतलब उसका कुछ भी ना हो तो ऐसे physics में किसी चीज की study नहीं करते हैं जो zero magnitude का but only one example है जिसका कोई magnitude होता बड डारेक्शन होता है इसलिए उसको vector quantity लिया गया है तो वह example है point point is a जब हम कहीं point करते हैं आपको मालूम है कि जब हम point लगाते हैं हम mathematics में जब कहीं पर point लगाते हैं geometry में तो point का ना length होता ना width हिए width होता ना height होता है मतला हम point को measure नहीं कर सकते commit कर के अब होता है इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं इस तरह से this page वेक्टर ओ, वेक्टर ओ से हम रिप्रेजेंट करते हैं, यह जिरो वेक्टर करनाता है, तो यह जो टर्मिनोलाजी बताये मैं, इसको आपको बहुत अच्छे से समझना है, क्लियर, यह सभी पॉइंट्स आपको बहुत ध्यान से समझना है, यहाँ पर कोई भी प्राब्लम हो, तो आपको पूछ लेना है मेरे से, ठीक है, कहाँ, कमेंट्स में, देख लिजी इसको आप एक बार, बहुत ध्यान से, ओके, पोजिशन वेक्टर, डिस्प्रेस्मेंट वेक्टर, देख लेता है, तो है कोई तर्म छूटा तो नहीं, इसके बाद हमने, अब हम देखते हैं, वेक्टर के आप्रेसंस, वेक्टर आप्रेसंस मतलब, वेक्टर को एट करना, वेक्टर को मल्टिप्लाई करना, यह हमारे लिए बहुत इंपार्टेंट है, क्योंकि वेक्टर आप्रेसंस जो होता है, हमारा वेक्टर जिससे हम represent करते हैं वेक्टर quantities को उसको कैसे add करेंगे उसको कैसे substrate करेंगे यह हम देखते हैं वेक्टर के बाद हमको पहना है calculus वेक्टर additions के कुछ rule है वेक्टर addition के कुछ rule है कि वेक्टर को हम किस तरह से add करते हैं इसके लिए कुछ rules है और यह rules अपने को समझना है ताकि हम physics का कोई भी problem सालों करते समय यह हमको वेक्टर को add करना हो या subtract करना हो वैसे subtraction अलक्स नहीं पढ़ा जाता है इसके लिए कुछ rules है जिसमें सबसे पहला रूल जो हमको पढ़ना है वह है triangle law ट्राइंगल ला वेक्टर addition का triangles ला ट्राइंगल ला क्या कहता है देखो कि suppose अपने पास two vectors है suppose एक वेक्टर यह है और यह वेक्टर यह है यह दो वेक्टर है और यह दो वेक्टर को हमको सम करना है suppose ये एक vector A है और हमारे पास एक vector B है और हमको दोनों को plus करना है तो दोनों को plus किस तरह से किया जाएगा एक किस rule से अपन दोनों को plus करते हैं देखो vector addition का rule करता है कि हम एक vector के head को दूसरे के tail के साथ में joint कर देते हैं जैसे हाँ पर figure बना देता हूँ यह और उसके बाद यह जैसे हाँ situation है यह हमने इसको इसके साथ में joint कर दिया ऐसा ऐसा करने के बाद हमको एक third side मिलता है और यह जो third side को बना दे मिला दे तो यहाँ पर triangle बन जाएगा इसी के लिए इसका नाम क्या है triangle लाएगा अब इसको आम लिख सकते हैं A, B, C, A, B यहाँ पर A है वेक्टर A है और B, C यहाँ पर वेक्टर B है तो यह rule कहता है कि इसका जो sum होगा वो third side से represent होगा यह A plus B इस तरह से इसका third side ऐसा sum नहीं होगा इस तरह से sum होगा that means उसके बीच का displacement होगा यह कहला आता है वेक्टर एडिशन का triangle ला that means इस रूल का statement क्या होगा if two are only two vectors if two vectors are represented by two adjacent sides of any triangle if two vectors are represented by two adjacent sides of any triangle then its sum will be represented by its third side and direction is just opposite देखो इसका जो direction है वो इनके opposite है यह इधर जाएंगे और यह इधर जा रहा है तो इनका sum का direction इसका opposite होता है और वो क्या होता है triangle के third side से represent करते हैं यह कहलाता है vector addition तो vector addition का triangle ला कहलाता है तो यहाँ पर इसको ध्यान में रखना है इसमें कुछ important बात जो मैं आपको बता रहा हूँ थोड़ा ध्यान देना जैसे suppose हमने यहाँ पर कोई triangle बनाया यह मालो मैंने एक triangle यहाँ बनाया अब यहाँ पर हम triangle इस पकार से भी लगा सकते हैं practically हम ऐसा लगाते हैं कि suppose यह point A और यह है vector AB और यह point है suppose C यह है vector BC तो यह होगा third side AC मतलब इस vector में AB इस triangle में AB AB plus BC AB plus BC equal to AC होता है यह ध्यान रखना इस पकार से AB plus BC equal to AC होता है और triangle लाम में इसी condition को हम बहुत बार यूज़ करते हैं triangle लाम में हम इस condition को बहुत बार यूज़ करते हैं तो इसको ध्यान रखना या इसको हम इस side में ले आए इधर ले आए तो that implies इसको हम लिख सकते हैं AB plus BC minus AC equal to 0 भी लिख सकते हैं और एक बात यहाँ पर यह ध्यान रखना कि कोई भी vector मतलब जैसे मालो vector AB है equal to हम minus BA CA लिख सकते हैं इसको इसको आप ध्यान रखना किसी भी vector के यदि position को हम change करते हैं तो इसको negative लिख सकते हैं इस पकार से इसको हम चाहें तो ऐसा लिख सकते हैं AB plus BC और यह minus AC को minus AC है उसको हम लिख सकते हैं CA equal to 0 तो इस फाम में भी इसको लिखा जाता है तो किसी भी triangle ला को आप इस फाम में भी लिख सकते हैं AB plus BC plus CA clear तो इतने फाम में आप इसको represent कर सकते हैं इसको ध्यान में रखना तो यह कहलाता है vector addition का triangle ला और इसको हमको ध्यान में रखना है चलिए अब इसके बाद नेश टापिक हमारा पढ़ना है वो है parallelogram ला यह सबसे ज्यादा यूज होता है इसमें parallelogram ला क्या होता है कि एक parallelogram के help से हम इसको समझाते हैं तो यहाँ पर पहले हम उसके लिए एक figure बना दे देखो यहाँ पर हमने एक parallelogram बनाया है अब इसमें यह rule कैसे apply होता है ध्यान से समझना यह suppose o point है और o point में इस direction में हम एक vector represent किया है a और इस direction में हमने एक vector represent किया है b यह है o a b और यह point है suppose c यह parallelogram है तो parallelogram लाग क्या कहता है कि if two vectors are represented by two adjacent sides of any parallelogram then its resultant will be represented by its diagonal अब इसका जो resultant होगा वो इसके diagonal से represent होगा इस तरह से और diagonal से represent करके हम इसको यह diagonal है और इसका resultant है suppose r तो diagonal से represent होता है और दोनों के बीच का angle suppose यहाँ पर थीटा है और resultant का a के साथ जो angle है यह यहाँ पर यह suppose alpha है यह alpha angle है तो आप figure को ध्यान से समझो यहाँ पर दो vector a और b इस adjacent side से represent हुआ है तो इसका जो resultant है वो इसके diagonal से represent होगा और यह जो resultant है वो suppose a के साथ alpha angle बनाना है तो दो formula हमको यहाँ पर ध्यान में रखना है ठीक है एक formula आपको याद रखना है पहला formula जो हमको याद रखना है यहाँ पर वो resultant का फर्स्ट formula for resultant तो resultant r equal to यहाँ पर formula होता है under root of a square plus b square plus 2ab cos theta यह इसका resultant का formula है और second formula हमको याद रखना है direction के second formula direction का याद रखना है और direction 10 alpha equal to 10 alpha equal to यह होता है b sin theta upon a plus b cos theta यह दो formula हमको याद रखना है इसके resultant के लिए यह इसका resultant का formula है और इसके direction का formula है तो resultant और direction का formula हमको यहाँ पर अच्छे से तयार करके रखना है इसके बीना हमारा कोई काम नहीं चलेगा ओके तो पहला ग्राम लाकर situation है यह resultant का formula है under root a square plus b square plus 2ab cos theta और दूसरा formula है direction का अब यहाँ पर देखते हैं इस formula का थोड़ सा explanation अपन देखते हैं कि यह आया कैसे है resultant के formula को हम explain करके आपको बता रहे हैं कि यह वाला formula भी आपको लग रहा होगा सरे formula कहां से आगया ready made तो हम थोड़ सा explain करें उसको कि उसका formula कहां से आया resultant के लिए हम formula derive कर रहे हैं इस figure को थोड़ा सा मैं extend करता हूं इस figure को मैं थोड़ा सा और देखो यह वाले site को यह इस तरह से मैं आगे किया यह green यह angle theta है तो यह वाला भी angle theta होगा corresponding angle है यह suppose एक point है जिसको हमने d कह दिया अब यह vector b है तो इसका parallel vector यह भी b होगा इस तरह से तो यहाँ पर एक right angle triangle मिले है अपने को a c d यहाँ समको अलकुरसन स्टार्ट करते हैं तो in in right angle triangle in right angle triangle a c d a c d यह right angle triangle a c d में देखो a c d यहाँ से हम निकाल लेते हैं sin theta यहाँ से sin theta निकालेंगे तो sin theta equal to क्या होगा यहाँ पर देखो sin theta equal to perpendicular upon hypotenuse c d upon a c c d upon a c that implies यहाँ से c d का value निकालें अपन यह c d यह वाले side का value निकालें तो c d equal to क्या हो जाएगा a c को transfer करें और a c का value b है तो यहाँ आगा b sin theta यह होगा b sin theta suppose relation number first again again in उस इच में आपन निकालते हैं triangle same में तो again अब यहाँ से में निकालते हैं cas theta again cas theta तो cas theta equal to base upon hypotenuse base के आपने पास a d a d upon a c a d upon a c therefore a d equal to a c और a c का value b है तो होगा b cas theta तो a c d और a d का value find कर लेते हैं यह suppose relation number second है अब यहाँ पर देखो यह हमारे पास एक बड़ा वाला right angle triangle triangle है o c d इस जिसमें आ रहाया है तो इस right angle triangle triangle में हम पाइथागोरस theorem लगा दें कि इसमें o c d in triangle o c d in right angle triangle o c d by pythagoras theorem यह इसमें पाइथागोरस theorem अप्लाई कर दें तो pythagoras o c square plus c d square that implies यह हो जाएगा o c square equal to od क्या है figure से देखो यह od o से लेकर d तक को हम लिख सकते हैं o a plus ad o a plus ad यह हो जाएगा o a plus ad whole square और plus यह तो c d square को c d इसको ही रहने दो क्योंकि हाँ पर हमको c d का value पता है अब इसके values को हम यह पूट अप करें तो क्या होगा देखो इसको values पूट अप करें तो that equal OC इसका diagonal है RE square हो जाएगा OA का value A है तो vector A होगा plus AD क्या है देखो figure से यह OA तो A है और AD हमने निकाला है B cast theta और इसको निकाला है पन B sin theta तो plus B cast theta हो जाएगा इसको हम लिख सकते हैं B cast theta का whole square plus यह है B sin theta whole square that implies इसको हम expand करें तो R square equal to इसको expand करें whole square से A square plus B square cast square theta plus 2AB 2AB cast theta और plus यह हो जाएगा B square sin square theta that implies R square equal अब यहाँ पर थोज़ा सा ध्यान से देखना यहाँ पर B square cast square theta है यह B square sin square theta है दोनों से B square कामन करें तो bracket के अंदर मिल जाएगा अपने को sin square theta plus cast square theta sin square theta plus cast square theta 1 हो जाएगा तो next line में हम इसको क्या लिख सकते हैं यह हो गया A square plus इन दोनों के जगा में लिख सकते हैं अपन B square और यह है 2AB cast theta अब R का value find करना है तो R equal to root लगा देंगे अपन तो यह हो जाएगा अंडर root of A square plus B square plus 2AB cast theta यह हमको वो formula मिल गया जो formula हमने starting में आपको direct बता दिया था यह R का formula है जिसको हमने आपको शुरुआत में बताया था यह वाला formula resultant का तो यहां तो resultant का formula derive हो जाएगा और इसी तरह से हम derive कर सकते हैं किसके direction के formula को तो चलो भाई उसको भी देख लें अब हम निकालते हैं direction direction of resultant direction के लिए हम लेते हैं in triangle triangle यहां पर देखो alpha चाहिए तो यहां पर यही triangle को लेते हैं OCD जिसमें alpha आया हुआ है OCD OCD यहां से हम निकाल लेते हैं 10 alpha 10 alpha equal to figure में देखो 10 alpha equal to क्या होता है 10 का formula होता है hypotenuse upon base पर्पेंडिकुलर अपान base तो पर्पेंडिकुलर है CD और base है OD CD अपान OD हो जाएगा है CD अपान OD अब इसको हम values put करके simplify करें तो that implies 10 alpha equal to CD का value क्या है देखो यहां पर यह CD है और CD का value हमने यहां पर निकाला हुआ है देखो B sin theta यह हो जाएगा B sin theta और अपान OD का value क्या है यह जो OD है वो OA plus AD है OA plus AD एक बार लिख दें OA plus AD एक बार दोनों का value किसी फाम में लिकते हैं पर CD का value को CD रहने दो भी और इसको OA plus AD अब value put करो that imply value एक साथ put करना ठीक रहता है 10 alpha equal to यह है B sin theta और अपान OA A है और प्लस AD है B cast theta और यही फार्मूला है हमारे direction के लिए तो यह हमने दोनों फार्मूला का derivation देख लिया कि बहुत बार हमको ज़ुरत पढ़ता है कि derivation भी हम जाने यह दो फार्मूला हमने लिखा था इसके लिए direction के लिए तो resultant के लिए और direction के लिए यह दो फार्मूला है अपने पास जो हमने इस तरह से derive किया यह बहुत important है यह physics में बहुत ज्यादा काम आएगा यह physics बहुत ज्यादा काम आएगा इसके बाद इसमें कुछ इस special case पढ़ेंगे पैलोग्राम के और इस special case हमको physics में direct काम आएगा direct हमको इसको use करने का काम आएगा तो चलिए अब हम इसमें देखते है इस special case आप पैलोग्राम लाँ इस special case आप पैलोग्राम लाँ इस special case आप पैलोग्राम ला तो इसके special case कौन-कौन से हैं देखो सबसे पहले इफ theta equal to 0 degree that means vector a parallel to vector b मतब पैलोग्राम में जो vector a और vector b है दोनों का direction same हो जाए मतब दोनों के बीच का जो value है वो 0 degree हो जाए तो उस condition में हमारा formula कैसे हो जाएगा देखो तब r equal to under root of a square plus b square plus 2ab का 0 होगा that equal का 0 1 होता है ते हो जाएगा a square plus b square plus 2ab क्योंकि का 0 1 होता है और यह a plus b का whole square हो जाएगा a plus b का whole square यह root के अंदर और that equal a plus b तो r equal to a plus b यह formula क्या कहता है यह condition कहता है पहला number condition कहता है कि if two vectors are parallel that means their direction are same तो दोनों यही parallel हो उसका direction same हो तो उसका resultant निकालने के लिए हम का करते हैं दोनों vector को sum कर देते हैं दोनों vector को direct 8 कर देते हैं for example यहाँ पर मैं आपको एक example बता रहा हूं इसका for example suppose अपने पास यह कोई object है और इस object में suppose हम two forces apply किये हुए है यह two forces इस तरह से है suppose एक force यह है और दूसरा force यह है यहाँ पर हमने यह force का amount है वो suppose यह force f1 है इसका suppose 10 newton है इसमें जो f1 force लगा है 10 newton है और suppose f2 force लगा है वो suppose 20 newton है अब यह concept क्या कहता है कि दोनों का direction जब same हो parallel हो तो इनका जो resultant force होगा f वो दोनों के sum के equal होगा f1 plus f2 ते हो जाएगा 10 plus 20 that means 30 newton इस तरह से यह 30 newton हो जाएगा ऐसे हम इसका value को find कर सकते हैं यह इसका example है कि जब vectors parallel होंगे तो इस तरह से हमको resultant निकलना है तो इसका बहुत ज़्यादा use होगा मैं आपको इसके 4 conditions बता रहा हूँ और यह 4 condition आपको अच्छे से समझना है क्योंकि इस पो बहुत ज़्यादा use होगा physics में ठीक है तो पहला है theta 0 degree next is suppose theta is 90 degree second special case is if theta equal to 90 degree that means they are perpendicular a perpendicular b दोनों क्या है perpendicular हो तो perpendicular होने के direction में क्या हो जाएगा आर के value r equal to under root of a square plus b square plus 2ab cos 90 degree cos 90 0 होता है तो हो जाएगा under root of a square plus b square cos 90 0 हो गया तो उस समय resultant इतना ही होगा यह resultant निकालने का formula होगा उस condition में अब एक ऐसे काम करता है देखो इसको हम इस तरह से समझ सकते हैं कि इसका example suppose यह अपने पास कोई object है मैं force का ही example देके समझा रहा हूँ क्योंकि force जल्दी समझ में आता है उसका vector nature सबको पता है तो suppose एक force इधर लगा हुआ है और दूसरा force इधर लगा हुआ है यह two forces है और दोनों force का nature यहाँ पर देखो दोनों force perpendicular है suppose यह f1 force है और यह suppose 3 newton है और suppose यह f2 force है और यह force suppose 4 newton है और इनके बीच में 90 degree का angle है अब इसका resultant हम को निकालना है तो resultant निकालने का formula हम निकालना root equal to root r equal to root of a square plus b square तो यहाँ सीच का resultant कैसे निकाल जाएगा therefore resultant force f equal to under root of f1 square plus f2 square इससे निकलेगा that equal to under root of f1 का value कितना है 3 यह हो गया 3 square plus यह हो जाएगा 4 का e square that equal to root of 9 plus 16 that equal to root of 25 that is 5 newton तो यहाँ पर 5 newton हो जाएगा देखो इस तरह से resultant क्यों हो जाएगा 5 newton होगा तो 5 newton इसके बीच से जाएगा 45 degree का angle बना के ठीक है यह भी clear है कि यह इसका resultant force होगा यह resultant force का direction होगा यह that is 5 newton यह हो जाएगा एसा निकाल सकते हैं तो इस तरह से use आएगा जब theta क्या हो 90 degree हो यह थी theta 90 degree हो मत्दब two vectors यह पर्पेंडिकुलर वर्क कर रहे हैं तो उनका resultant under root r square plus under root a square plus b square होगा यह आपको याद अठने हैं थीटा 90 degree का case है नाव नेस्ट केस इस थीटा 180 degree third if theta equal to 180 degree 180 degree मतलब opposite अभी मैंने आपको opposite vector पढ़ाया है तो opposite है 180 degree मतलब दोनों का जो case है just opposite है यहाँ पर हम इसको इस तरह से suppose समझ सकते हैं देखो यह suppose पहले तो चलो ठीक है फीगर से ही समझा देता हूँ यहाँ पर two vectors हैं यहाँ पर vector a है यह और यह vector b है दोनों just opposite हैं दोनों के बीच में 180 degree के एंगल होता है तो opposite होते हैं तो यहाँ इसका जो resultant निकलेगा इस formula से वो क्या हो जाएगा r equal to under root of a square plus b square plus 2ab cos 180 degree हो जाएगा that equal to root of a square plus b square और cos 180 degree का value होता है minus 1 तो minus 2ab होगा अब यह step को बहुत ध्यान से समझना यह जो a square plus b square minus 2ab है इसको दो तरीके से लिखा जा सकता है क्या लिखा जा सकता है इसको हम लिख सकते हैं root of a minus b का whole square भी लिख सकते हैं r इसको लिख सकते हैं root of b minus a whole square भी लिख सकते हैं क्योंकि mathematics में अपने को पता है कि a minus b whole square जो होता है वह b minus a whole square के equal होता है A minus B का whole square B minus 1 whole square के equal होता है तो that equal यदि ऐसा हो तो A minus B आएगा और यदि ऐसा हो तो क्या आएगा? B minus आएगा अब सवाल यह है किसमें से कौन सा कब use करना है? तो यह धियान में रखना कि यह वाला use तब हमको करना है जब A greater than B हो और यह वाला use करना है जब B greater than A हो इस तरह से A greater than B में इसको यूज़ करना है और B greater than A में इसको यूज़ करना है तो हमको इस फार्मूला को जब 180 दिग्री हो तो resultant हम just opposite निकालते हैं बहुत इज़ी एक ग्जामपर है सपोस यह object है पने पास और यहाँ पर two forces इस तरह से लगे हुए है तो दोनों force को ज़िए हम यहाँ पर represent करें यह suppose दो force लगे हुए है और दो force को मैं बता दू कि suppose इधर 10 newton का force लगा हुए है और इधर लगा हुए है suppose 2 newton का तो naturally यहाँ पर जो resultant है F वो सिधर 10 minus 2 होगा that means 8 newton होगा बहुत आसान है ऐसा इस तरह से work करता है तो यह तीसरा case है जब theta equal to क्या हो 180 degree हो तो मैंने three case angle पर बताया 0 degree 90 degree and 180 degree इसके बाद हम देखते हैं जब दोनों का magnitude fourth और last जो condition है वो magnitude पर based है और यह बहुत ज़्यादा use होगा यह आपको 12th class के electricity अगरा के या magnet के chapter में use होगा धियान रख नहीं magnet और electricity के chapter में यह concept यूज होने वाला है 12th class में तो third case क्या कहता है कहता है कि if a equal to b only in magnitude not direction देखो मैंने दोनों को पर vector नहीं लगाया है मतलब a और b दो जो वेक्टर है ओ magnitude में सेम है but their direction are different direction अलग-अलग है magnitude सेम है इस condition में हम इसमें apply कर दें इसको तब उस समय उसका result एं r equal to क्यों हो जाएगा under root of a square plus b square को भी a square लिख सकते हैं plus 2a into a into cast theta क्योंकि दोनों सेम हो गए तो दोनों के value क्यों same put up कर देंगे that equal to अब यह हो जाएगा root of a square plus a square 2a square plus यह भी हो जाएगा multiply होके 2a square और cast theta that equal इसके अंदर सालव करें 2a square common है तो अंदर हो जाएगा 1 plus cast theta अब यहाँ पर हम trigonometric का formula लगा देंगे 1 plus cast theta का value क्या होता है that equal to यह हो जाएगा root of 2a square 1 plus cast square theta होता है 1 plus cast theta 2 cast square theta by 2 यह होता है 2 cast square theta by 2 अब root से बाहर हम इसको करें तो therefore r equal to 2 into 2 4 हो जाएगा जो कि 2 हो जाएगा a square बाहर आके a और cast square theta बाहर आके cast theta by 2 तो यह जो formula आया यह formula हमको physics में बहुत जादा काम आने वाला है resultant निकालने के लिए तो जब a, b के equal हो तो resultant निकालने का formula यह होता है इस तरीके से हमने यहाँ पर आपको जो बताया वो पूरा का पूरा parallelogram ला का condition है तो vector addition में triangle ला और parallelogram ला वैसे polygons ला भी है लेकिन polygons ला को हम sum of triangle ला से बना लेते हैं तो polygons ला को बहुत इस पैसल उसको पढ़ने के ज़रत नहीं है उसको polygons में two art more than two sides होते हैं तो sum of triangle लास उसको हम solve करते जाते हैं ओके तो यह है vector sum का condition यह फार्मूला बहुत ज़्यादा important होता है अब हमको इसमें पढ़ना है vector product तो vector product जो है वो dot product इसका हमको study करना है जिसका physics में बहुत कामाना है चलिए तो इस्टार्ट करें हम vector product vector product vector का product क्या होता है vector product देखो product of the vectors दो vector को multiply करना तो vector product के two types होते हैं first type is scalar product पहले type पर लेते हैं उसका पहाँ है पहला scalar scalar product and scalar product is also known as dark product dart product इसको हम dart product भी कहते हैं scalar product को क्यों कहते हैं भी आपको समझ में आएगा देखो इसका situation ऐसा होता है कि suppose two vector से अपने पास एक vector यह है और दूसरा vector यह है दोनों vector पहले था क्योंकि vector a और इसकेलर हो जाएगा और जो final result आता है वो यह scalar quantity होता है इस लिए इसको क्या बोला जाता है scalar product बोला जाता है scalar quantity होने के करण्स का नाम कैई scalar product के रते है морart product क्यों कि final result is scalar आता है त्यों फार्मूल आपको इसमें याद करके रखना है कि किस तरह से हमको dark product निकालना होता है अब इसमें important बात यह है कि जो x-axis और y-axis और z-axis के जो unit vectors रहते हैं x-axis y-axis और z-axis के जो unit vectors यह काम करते हैं मैं आपको एक अलग slide पर ही पहले यह पढ़ा देता हूँ ध्यान नहीं रहा मेरे को चलो उसके बाद देखें वैसे बीच चों पढ़ा सकते हैं लेकिन अलग से पढ़ा रहा हूँ इसको वह है unit vector आप अभी मैं आपको unit vector पढ़ाया हूँ लेकिन यह उसका detail है unit vector आप x, y and z-axis यह बहुत important concept है ध्यान से समझना मतलब unit vector मतलब होता है जिसका magnitude 1 हो और अभी मैंने a cap करके आपको फर्मूला पढ़ाया है अब यहाँ पर हम यह पढ़ेंगे कि x-axis, y-axis और z-axis का unit vector होता है different-different वो क्या होता है यह हमको समझना है तो x-axis, y-axis, z-axis का unit vector क्या क्या होता है देखो यहाँ पर एक figure के health मैं आपको समझा रहा हूँ यहाँ पर यह हमारे 3-axis है x-axis, y-axis और z-axis यह है origin जहाँ पर 3-axis मिलते हैं तो x-axis का unit vector को हम i-cap से represent करते हैं i-cap, मतलब x-axis का unit vector का represent करने का symbol है i-cap, उसको i-cap पढ़ते हैं y-axis का unit vector जो होता है उसको j-cap और z-axis का unit vector को हम represent करते हैं k-cap से यह धियान रखना अब यहाँ पर सपोज हमें point consider करते हैं यह point P है सपोज है P point का coordinates x, y, z है 3-dimension में इस point whether हम यहाँ पर origin से मिला दें इसका यह हमको point मिलेगा यह और यह जो point है इसको हमने suppose r value दिया vector r तो जब हम यहाँ पर vector r लिखेंगे vector r, vector r लिखने का तरीका क्या होता है इसका x coordinates का इसका x axis के unit vector के साथ में multiplication होता है मतब यह लिखाएगा x i cap फिर plus y coordinates का j के साथ multiply होगा तो यह कहलाएगा y j cap और plus z coordinates का k के साथ multiply होगा तो कहलाएगा z k cap इस तरह से तो r equal to x i cap plus y j k plus z k cap इस तरह से होता है और जब हमको इसका modulus value निकालना होता है mode of vector r तो mode of vector r निकालने का formula है under root of x square plus y square plus z square यह इसका formula है यह आपको याद रखना है यह जो मैंने अभी आपको concept समझाया यह बहुत ही जादा important है इसको आपको याद रखना है इसके बीन आपको कुछ समझ में नहीं आएगा तो यह x axis y axis z axis के unit vectors है अब हम यहाँ पर इसके product of vectors में इसको हम देखेंगे ठीक है तो product of vector में हम इसको कैसे use करेंगे अभी जो मैं आपको बता रहा था यह तो यहाँ पर इसके i axis और y axis z axis के products को अपन vectors देखते हैं मतलब product of scalar product of scalar product of scalar product of scalar product of i cap j cap and k cap अब हम x axis y axis और z axis के जो unit vectors हैं उनका हम थोड़ा सा product देखते हैं ठीक है कि इनका scalar product क्या होता है scalar product में पहला हम देखते हैं खुद का खुद के साथ i cap dot i cap i cap dot i cap क्या होगा i cap का unit vector है तो हो जाएगा 1 into 1 into cos खुद-खुद के साथ कितना आएगा 0 degree i i THATि के साथ कितना एंगल बनाएगा खुद-खुद के साथ 0-degree एंगल बनाएगा तो यह हो जाएगा 1 मतलब I dot i 1 होता है इसी तरह से यएदी हम J dot Z करें वह भी 1 होता है और K dart करें वह भी 1 होता है इस तरह से खुद-खुद के साथ साथ में डाट प्रड़क्ट 1 होता है अब हम देखें खुद का दूसरे के साथ मेरण प्राट एडाट जे आई का जये के साथ मोटिप्राइक करें और इनुल इन टो वन इन टो यहां पर stocks 90- midnight क्यों होगा क्योंकि देखो आई-जे के साथ में पर편्डिकुलर항 यह 90 degree है, तो 90 degree का value होगा, cast 90 zero होता है, तो यह zero हो जाएगा, मतलब खुद का दूसरे के साथ में उसी तरह से J का K के साथ में zero हो जाएगा, और K के साथ I का डार्ट प्रोडक्त भी zero हो जाएगा, तो यह चीनों चीज आपको याद रखना है कि खुद का खुद के साथ में डा इसके बाद हम देखते हैं इसका एक एक्जामपल चलिए इसका एक एक्जामपल देखें एक्जामपल सपोज हमने यहां पर एक एक्जामपल लिया एक्जामपल लिया सपोज वेक्टर एक्वल टू टू आई केप प्लस जे केप माइनस के केप यह हमने लिया और एक वेक्ट to हम कैसे इसको लिखेंगे देखो पहले एको लिख लेंगे तो 2i cap प्लस j cap minus k cap यह होगा और dart product अपन करेंगे तो dart i cap plus 3 j cap plus 2 k cap यह होगा अब multiply कैसे होता है देखो यह i का यह तीनों के साथ multiply होगा actual में लेकिन होगा क्या i के साथ तो multiply होगा j और k के साथ उसका multiply 0 हो जाएगा क्योंकि अभी हमने concept में पढ़ा है कि किसी भी unit vector का किसी दूसरे axis के साथ में unit vector के साथ में dart product 0 होता है तो i का इन दोनों के साथ product 0 होगा तो उसको so करने का जूरत नहीं है इस तरह से हम क्या कर सकते हैं कि i का i का multiply कर दो j का j के साथ multiply कर दो और k का k के साथ कर दो ऐसा हम direct concept बना लेते हैं कि अपने अपने pair के साथ है multiply होंगे ऐसा हम कर लेते हैं तो यहाँ पर हम करें तो क्या होगा देखो i का जब i के साथ multiply होगा तो i dot i1 होता है यहाँ पर coefficient 2 है तो 2 हो जाएगा फिर j का coefficient 1 है इसका 3 है तो यह plus 3 हो जाएगा यहाँ इसको coefficient minus 1 है वहाँ पर plus 2 है तो यह minus 2 हो जाएगा और 2 to cancel out होके 3 हो जाएगा और यह देखों किया है यह scalar quantity है मैं आपको बताया था कि इसका जो result आएगा वह scalar आएगा इस पकार से dart product होता है यह dart product यहाँ पर हमारा complete होता है इस तरह से आप dart product कर सकते हो बहुत आसान है now next is vector product इसका जो दूसरा product है जिसको हम क्या कहते है vector product vector product और vector product में हम क्या करते है देखो यहाँ पर इसको vector product को हम cross product के नाम से भी जानते हैं इसको हम cross product भी कहते हैं और इसका जो formula होता है वो यह होता है a और बीच में cross का symbol यूज़ करते हैं इसलिसका नाम cross product है a cross b equal to mada vector a mada vector b और into यहाँ पर होता है क्या sin theta तो mada vector a into mada vector b into sin theta होगा that equal इसको हम लिख सकते हैं a b sin theta यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखना कि n cap multiply करने के लिए हम optional है यह so करते हैं वो सिर्फ इस लिए क्योंकि इसको हम को क्या बनाना है vector बनाना है इसको हमको vector बनाना है इसलिए n cap multiply करते हैं क्योंकि किसी भी scalar quantity के साथ जब उसके unit vector को multiply करते हैं तो वो क्या बन जाता है vector बन जाता है लेकिन वो so करना ज़रूरी नहीं होता इसलिए ज़रूरी नहीं होता क्योंकि वो one है और one हम कहीं भी multiply कर सकते हैं और हटा भी सकते हैं तो यह इसका formula है final answer इसका vector form में आता है इसका भी हम एक example ले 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 तभी हमको समझ में आएगा तो हमने suppose इसका एक example ले लिया यह suppose vector a equal to हमने ले लिया 2i cap plus 3j cap plus k cap और vector b equal to हमने ले लिया suppose i cap plus 2j cap और plus k cap यह हमने 2 vector ले लिया अब यह दोनों vector का हमको cross product करना है तो cross product करने के लिए जो method यूज़ किया जाता है यहां पर इसको हम two parallel lines में लिखते हैं और यह two parallel lines में लिखने का जो process है mathematics में इसको math में बोला जाता है determinants जो math के student है वो math में इसको पढ़ेंगे 12th class में लेकिन जो students bio वाले हैं उनको कहीं नहीं पढ़ना है यह जो मैं पढ़ा रहा हूं ही पर पढ़ना है बस इसलिए ध्यान से समझना है इसको ठीक है तो determinants एक method है जिसकी सायता से हम क्या करते हैं cross product करते हैं तो cross product में किस तरह से किया जाता है यह थोड़ा सा ध्यान से समझना सबसे पहले हम इसको रो कहते हैं इसमें हम लिखेंगे i cap j cap k cap इस तरह से जो लिखा जाता है इसको बोले जाता है रो रो और कालम में arrange करना ही determinants कहलाता है horizontal लिखते हैं उसको रो काते हैं और vertical को हम कालम कहते हैं रो और कालम में arrange करना ही क्या कहलाता है लिखा एनद फॉर ऑर लिए और आपनेगे यहां पर लिख लिख लेए और अब करेंगे यहां पर इसका जो रो है यह रो और इसका कालम यह रों के element को हम क्या करेंगे यहां से हटा देंगे तो four elements बचेंगे और यह four element का cross multiplication होगा इसके साथ और minus इसके साथ तो चलो करते है cross multiplication तो three into one मैं एक बार पूरा लिख देता हूँ three into one और minus होगा one into two यह method है यह कैसे आया नहीं सोचना यह method है इसके बाद i cap के बाद minus j cap लिखते हैं इसको minus लिखते हैं और जब दूसरे का हम multiply करेंगे तो क्या करेंगे देखो दूसरे के multiply करते समय अब हम किसके लिए multiply कर रहे हैं j के लिए मैं यहाँ पर आपको indicate कर करके बता रहा हूँ अब हम j के लिए multiply करेंगे तो उस condition में हम इसके row और इसके column को छोड़ देंगे तो 4 element यहाँ पर बचे देखो जिसको मैंने नहीं गह रहा है वो 4 बचे हैं तो इनका multiply कैसे होगा अब 2 का 1 के साथ multiply होगा तो 2 into 1 फिर 1 का 1 के साथ multiply होगा 1 into 1 यह होगा और इसके बाद अब हमको करना है किसके लिए? के के लिए तो plus होगा फिर k मारे plus minus plus होताए पहले plus फिर minus फिर plus अब जब k के लिए इसको हम simplify करेंगे तो किस तरह से करेंगे देखो अब हम इसको k के लिए यह k है तो k के row इसको छोड़ेंगे तो यह 4 element बचा, इनका multiply होगा, तो इसके साथ multiply होगा, तो कितना हो जाएगा, 2 into 2 minus इसका इसके साथ multiply होगा, तो 3 into 1, यह होगा, इस तरी से इसको simplify किया जाता है, मैं यहाँ पर आपको किवाद 100 करने के लिए घेर के बताया, ऐसा ज़री नहीं है, ठीक है, चलिए, अब हम इस को simplify कर लें, तो कितना हो जाएगा, that equal to i, यहाँ पर 3 minus, मैं अब डारेक्ट हिलिक देता हूँ, उतना तो आप कर सकते हैं, that equal to 3 minus 2, मतलब यह हो गया, i cap, इसके आप minus 2 minus 1, 1 होगा, तो minus j cap, और यहाँ पर 4 minus 3, 4 minus 3, 1 होगा, तो plus कितना आजाएगा, k cap, यह इसका answer होगा, और आप यहाँ पर देख रहे हो, यह जो final answer है, वो किसके फाम में है, vector के फाम में है, ठीक है, तो vector फाम में होने के कारण यह vector product कहलाता है, तो यह है हमारा dart product और cross product, तो यहाँ पर आपको vector कम है, concept पूरा complete किया, जिसमें आपने देखा कि हम क्या पढ़ है, सब से पहले हम vector का representation पर है, vector representation में उसके पूरा किस तरह से represent करते हैं, फिर vector को 8 कैसे करते हैं, फिर vector को multiply कैसे करते हैं, यह पूरा vector का basic concept है, और इसका आपको बहुत अच्छे से त्यारी करना है, क्योंकि vector बहुत जोरी होता है, physics में कहीं पर भी use होगा इसका, तो वहाँ पर आपको direct formula के base पर use क करना है, ओके, now next topic is calculus, अब हम start करते हैं, calculus, देखो, calculus आपके लिए new mathematics है, क्योंकि आप 10th class तब calculus पढ़े नहीं होते हैं, और calculus physics में maximum use होता है, यह हमारा fourth number का mathematical tools है, जिसमें हम calculus को complete करेंगे, और calculus हमको बहुत depth में पढ़ना है, क्योंकि इसके बीन physics में कुछ काम भी नहीं चल पता दें, actually calculus को newton ने दिया, calculus, newton ने calculus दिया, calculus mathematics में बहुत detail ने पढ़ा जाता है, में इसके बहुत बढ़ा पार्ट होता है, लेकिन physics में calculus के बीना काम ही नहीं चलता है, तो calculus है क्या, actual में newton ने, calculation को easy करने के लिए, जो mathematical calculation होता है, actual में algebra को easy करने के लिए, algebra को simplify करने के लिए, calculus दिया, newton ने, तो calculus के two parts होते हैं, सबसे पहले हम इसके branch आपको explain कर दे, कि calculus में हम पढ़ते क्या क्या हैं, देखे, प्रापर में आपको बता दूँ, calculus के branches, और दोनों का sense, क्योंकि यहाँ पर इतना 0 से इसको हम को पढ़ना है, कि आपको symbol वगरा सब समझ में आना चाहिए, कि हम calculus को किस तरह रिपेजेन करते हैं, कितने types होते हैं, सब हम को जानना जोरी है, calculus के two types होते हैं, first is differentiation, and second is integration, first is differentiation, and second is integration, differentiation and integration, तो बैं, differentiation क्या होता है, देखो, differentiation का हम algebra से यदी comparison करें, तो differentiation का relation subtraction से है, subtract करना जैसे हम algebra में subtract करते हैं, उसी तरह से हम differentiate करते हैं, differentiate करने का मतलब होता है, किसी भी चीज़ को decrease करना, part part में divide करना, यह differentiation होता है, और integration का मतलब है sum से, ओके, integration को sum से, मतलब algebra से हम इसको compare करें, तो differentiation का मतलब होता है subtraction से, मतलब subtract करना, और इसका यदी हम calculus का algebra से compare करें, इंटिग्रेशन का मदबदा है सम करना यह देखो कई बार मैंने देखा है कि स्टुडेंस डिफ्रेंसियसन इंटिग्रेशन करना तो सिख लेते हैं लेकिन उनको रियल सेंस नहीं पता रहता कि भाई कहां हमको डिफ्रेंसियसन करना है कहां हमको इंटिग्रेशन करना है जिसक sign use करते हैं उसी तरह से differentiation और integration को represent करने के लिए एक symbol use किया जाता है वो symbol हम इस तरह से लिखते हैं देखो यह differentiation को हम represent करते हैं d by dx से इस तरह से और integration को हम represent करते हैं इस तरह से s की तरह integration आप dx इस तरह से हम represent करते हैं देखो यहाँ पर d by dx d का मतलब होता है differentiate इस जैसे हमने सिंबोल लिया है एक्ट्याल में एस फार सम होता है यह सम का यह सिंबोल है मानके चलो आप यह एक लाजीक है कि इस तरह से उसको रिप्रेजेंट किया सम का साइन से और यहां पर दी बाइडी यह एक्स मिन्स डिफ्रेंसियेट का साइन से अब देखो जैसे किसी वेल्यू को हम क्या करते हैं सब्सक्रेट करते हैं सपोस्पोस मैंने लिखा कि 10-3 तो आप बहूँ कि सार 7 डैट बिफ्रेंसियेट होने के लिए 2 numbers चाहिए एक वो नमबर सब्सक्राइट होने के लिए 2 numbers च एक variable वो होगा जो differentiate होगा और दूसरा variable वो होगा जिसके साथ वो जिसके respect में differentiate होगा तो यहाँ पर देखो यह जो dy dx लिखा है यह symbol है अब यहाँ पर मैं लेख दूँ इसको dy by dx dy by dx का मतलब क्या हुआ इसको हम किस तरह से पढ़ेंगे differentiation आप y with respect wr मतलब with respect to x इसका मतलब क्या हुआ y का differentiation हो रहा है किसके साथ हो रहा है x का जैसे 10 subtract हो रहा है किसके साथ 3 के साथ उसी तरह से y differentiate हो रहा है किसके साथ x के साथ देखो science समझना बहुत जोरी है मैं बार बार आपको बता रहा हूं कि physics या mathematics ऐसा subject है यह concept को बहुत depth तक समझना बहुत important बात है मेरा बहुत long experience है मैंने बच्चों को देखा है कि रटा मार लेते हैं चीजों को बना लेते हैं लेकिन उनकी समझ सही नहीं रहती उनको concept clear नहीं रहते और यहीं वज़ा है कि हमको आगे चलके फिर problem होता है इसलिए बहुत छोटी छोटी चीजों को आपको discuss करना चाहिए खासकर starting में फिर धीरे धीरे अपने आप समझ में आये लगता है तो यहां पर ध्यान रखना अपने को differentiation के लिए two variables चाहिए एक वो variable जो differentiate होगा और यह वो variable जिसके respect में differentiation होगा अब यहां पर देखो y differentiate हो रहा है और किसके respect में x के लेकिन अब यहां पर एक important बात यह है कि भाई जब y differentiate हो रहा है x के respect में तो यहां पर y को function of x होना पड़ेगा here y is a function of x तो यह function of x भाई अब क्या चीज़ है y is a function of x का मतलब क्या हुआ y is a function of x का मतलब है y is a function of x y variable जो है वो x का एक function है that means यहां पर जब y का value put up किया जाएगा वो x के फार में होगा Like x square, sin x, cos x, e to the power x मतलब y का जो value put up किया जाएगा वो किसके फार्म में होगा? x के फार्म में होगा तो यह होता है differentiation और integration का जो formula होता है integration को हम generally i से represent करते हैं और यहाँ पर क्या हो जाएगा? y dx मतलब क्या हुआ? y dx का मतलब होगा y integrate हो रहा है x का respect में जिस तरह से इसमें y differentiate हो रहा है x का respect में उसी तरह से यहाँ पर y integrate हो रहा है x का respect में इस तरह से differentiation integration होता है इसका जो first formula है जबो मैं फार्मूला पर discuss करूँगा calculus में एक बात आप ध्यान रखना calculus में सबसे important बात है formula यदि आप formula learner कर लिये हैं और process आपको पता है तो कहीं पर कोई problem नहीं आने वाला है तो सबसे important है formula trigonometric की तरह यहाँ भी formula का list आपको मैं देता हूँ वो आपको पूरा learner करना है एक example आपको बताता हूँ यहाँ पर देखो मैं यह example आपको यहाँ से यहाँ पर अलग slide में अच्छे से बतार हूँ आपको देखो पहला example जैसे इसका जो formula होता है d by dx of x to the power n differentiation का वो होता है n into x to the power n minus 1 यह differentiation का formula है for example suppose कहीं पर हमको d by dx of x to the power 7 करना है तो इस formula से हम compare करें तो इस formula से compare करेंगे तो हमको पता चलेगा जैसे x का power यहाँ पर n है x का power यहाँ पर 7 है तो जहाँ जहाँ पर इस formula में n आता है वहाँ हम 7 put up कर देंगे तो किस तरह से differentiate हो जाएगा यह n मतलब 7 into x to the power 7 minus 1 that equal to 7 into x to the power 6 तो यहाँ से यह पता चलता है 7 into x to the power 6 से यह पता चलता है कि यह जो value है वह decrease हो रहा है देखो यह 6 हो रहा है before differentiation power 7 था और after differentiation power क्या हो गया 6 हो गया इसका मतलब यह हो गया कि power decrease हो रहा है इसलिए मैंने बोला कि differentiation में power decrease होते जाता है जब वह differentiate करते जाएंगे तो हर बार differentiation होने पर उसका एक एक power decrease होते जाएगा अब यहाँ पर देखते हैं हमें एक integration का एक्जाम पर integration का जो पहला फार्मूला है integration of i equal to integration of x to the power n dx इसका फार्मूला होता है x to the power n plus 1 upon n plus 1 this is the first formula of integration यह सबसे ज़्यादा यह use होगा पहले जो फार्मूला है differentiation का उसका सबसे ज़्यादा physics में use होता है देखें मैं आपको मैस पढ़ा रहा हूँ using physics कि physics में कैसा use होता है मतला हम वही वही फार्मूला टच करेंगे जो physics में use होता है उससे ज़्यादा additional formula पर time waste नहीं करना है अब इसका example देखो इस पर हम एक example देखें तो यह example suppose मैंने कहीं पर लिखा है x to the power 7 चलो 7 कहीं हम integration कर देते हैं यह तो यहाँ पर n का value 7 है यह हो जाएगा x to the power 7 plus 1 upon 7 plus 1 that equal to यह हो जाएगा x to the power 8 upon 8 x to the power 8 upon 8 यह क्या होगा integration का formula होता है clear यहाँ पर देखो x का power increase हो गया यहाँ पर x का power 7 से 6 हो गया, decrease हो गया यहाँ पर x का power 7 से 8 हो गया, increase हो गया इस तरह से x का power increase हो गया और integration में sum होता है तो यह इसके formula है अब हमको क्या करना है इसके पूरे formula का list अपने को देखना है कि कितना formula इसमें है जो हमारे fizes के लिए जरूरी होता है तो पूरा formula अपने को इसको करना है, ठीक है चलिए, तो हम यहाँ पर देखें यह formula का collection आपको बहुत important है सबसे पहले आपको formula लर्न करना है देखे, integration और differentiation का यहाँ पर मैंने आपको comparative formula दिया हुआ है सबसे important है formula को लर्न करना calculus का behavior tignamatic ही तरह है जब तक आपको formula याद नहीं है आप कुछ ही नहीं कर पाओगे तो यहाँ पर मैंने बहुत systematic calculus का formula आपको दिया हुआ है जो physics में use होता है देखो calculus में formula तो बहुत है calculus में formula का तो कोई counting नहीं बहुत formula है, मैं इसके student बहुत formula लर्न करता है हम सिर्फ selected वही formula आपको बता रहे है जो physics में use होता है physics में applicable है बाकी जगा उसका जवरत नहीं है तो आप यहाँ पर देखो इधर हमने differentiation का formula और इधर integration का formula दिया हुआ है और बिलकुल उस order पर दिया हुआ है जैसा हमारा use होता है सबसे पहला जो formula हमारा d by dx of x to the power n equal to n into s to the power n minus 1 physics में सबसे ज़्यादा यही formula यूज़ होगा फस्ट formula और integration में x to the power n equal to s to the power n plus 1 upon n plus 1 यहाँ पर जो मैंने c लिखा है यह c का मतलब है integration constant मैं आगे आपको इसको detail में explain करूंगा अभी तो यहाँ पर आप सिर्फ यह जान लो कि integration के last में हम उसमें c8 करते हैं जो integration constant कर लाता है यह मैं आपको आगे explain करूंगा किसलिए इसको use करते हैं तो यह formula d by dx of x equal to 1 जैसे d by dx of x equal to 1 कैसे हुआ देखो इसको आपको सिधा याद रखना है कई बारी student misconception में चले जाता है कि dx dx cancel out हो गया ऐसा नहीं होता है यह कैसे सालो हुआ है यहाँ पर x का power 1 है तो यह उपर वाला formula हम लगाएंगे तो यह हो जाएगा 1 1 into s to the power 1 minus 1 that equal to 1 into s to the power 0 that equal to 1 इस तरह से इसका value 1 आता है e to the power x का differentiation e to the power x होता है mistake हो है आपको base e नीचे रहेगा ठीक है यह मैं तरह सास सुधार देता हूँ इसको base e को हम नीचे लिखते हैं यह आप ध्यान रखना है यह पढ़ा जाता है log x to the base e वो typing का mistake यह होता है तो log x का जो differentiation है 1 upon x होता है और 1 upon x का integration होता है वो log x होता है यहाँ पर भी वही है इसको भी मैं correct कर दूँ ताकि आपको समझने में कोई problem मत हो इसको मैं complete लिख देता हूँ ढंग से आप इसका skin start लेना भी इसके बाद तो आके आपके पास इसका collection proper रहे log x to the base e अभी मैंने आपको लाग पढ़ाया तो यह सब बताया है इसके previous videos में मैंने आपको लाग पढ़ाया तो सब बताया यह पढ़ायाएका log x to the base e तो यह हमारा formula का collection है आगे भी जो formula का और collection है हमारा यह formula आप learn करो देखो formula आपको learn करना है आपको हमारे application पर भी पूरा list मिलेगा इसका d by dx आप cas x minus sin x d by dx आप sin x cas x d by dx आप 10 x x square x यह sec square x है typing में कई जगा mistake हो जाता है यह sec square x है ठीक है sec square x यह d by dx आप part x minus cosec square x d by sec x sec x into 10 x d by dx आप cosec x minus cosec x इसी तरह से sin x का minus cos x cos x का sin x sec square x dx का 10 x cosec x का minus cut x sec x 10 x का sec x और cosec x cut x का minus cosec x इतना formula आपको learn करना है इसका skin start ले लो एक बार मैं यहां से हट जाता हूँ यह skin start आप ले लो इसका अब हम इसकी practice करें कुछ फार्मूले और हैं यह फार्मूला आप को आओगे 15 फार्मूला आप लर्न करोगे 15 फार्मूला आप के लिए sufficient है 15 फार्मूला आप लर्न करो यह आपके लिए परियाब थे ठीक है देखिए कौन-कौन से 15 फार्मूला है अपने पास 11 नमबर फार्मूला आप देखो लाग sin x का काट x होता है लाग cos x का माइनस 10 x होता है यह जो 11 से 15 तक है इसमें इनके ज़्यादा यूज नहीं होते है लेकिन यह 15 नमबर फार्मूला जो डिफ्रेंसियेशन होता है यह 5 एक्वल टू क्या होता है 0 तो किसी भी independent constant का जो डिफ्रेंसियेशन होता है वो always 0 होता है कभी भी कोई ऐसा constant जो independent हो independent मतलब जिसमें variable ना हो उसका differentiation क्या होगा 0 होगा और किसी constant का जो integration होता है वो constant into x हो जाता है constant into x जैसे कहीं पर लिखा होगा है integration आप 5 dx ऐसा लिखा होगा है तो इसका value होगा 5 into x इस तरह सो जाएगा यह फार्मूले आप अच्छे से लर्न कर लो calculus का formula यदि आपको याद है तो समझी आपका 50% work complete हो गया तो calculus का आपको formula याद रखना ठीक है चलिए next हम देखें अब इसके question की practice अब हम देखते हैं इसके question की practice तो question की practice में हम देखें सबसे पहले differentiation का सबसे पहले हम differentiation का question का practice करेंगी क्योंकि इसमें question का practice बहुत जोरूरी है formula बस learn करने से कुछ नहीं होगा जब तक आप question की practice नहीं करेंगे तब तक आपको कोई काम करी है formula का क्यों learn करने से तो differentiation पहले देखें तो मैं तो भी आपको d by dx का बता दिया अब यहाँ पर कुछ formula मेरे को और आपको समझाना है जिसमें सबसे पहला formula देखना है sum and difference के लिए sum and difference sum and difference का formula क्या होता है जैसे कहीं पर लिखा हो d by dx of u plus minus v मतलब यहाँ पर two values है u और v और u और v का value आपस में का है या तो sum के फार्म में या difference के फार्म में हो तो इसको हम differentiate किसकर से करते हैं देखो इसको differentiate करने का formula है दोनों अलग-अलग differentiate हो जाएंगे मतलब d by dx of u plus minus यह हो जाएगा d by dx of v तो d by dx of u d by dx of v यह दोनों क्या होगे अलग-अलग differentiate हो जाते हैं फार एक्जाम्पल इसका एक एक्जाम्पल देख लें हम फार एक्जाम्पल सपोज d by dx आप x square plus sin x ऐसा हमको कहीं differentiate करना होगा तो इसको differentiate करेंगे तो दोनों का separate separate differentiation होगा that means d by dx of x square plus d by dx of sin x यह होगा that equal अब इसको differentiate क्या जाएगा x square का differentiation होगा 2x to the power 2 minus 1 n into x to the power n minus 1 से अभी starting method detail में समझा रहा हूँ आपको और plus sin x का differentiation क्या होता है cos x that equally हो जाएगा 2x plus cos x यह इसका answer हो जाएगा तो यहाँ पर देखो कि जब किसी भी two values का two function का plus या minus के फार में differentiation दोनों का separate separate differentiation इस तरह से हो जाता है यह है sum and difference का formula ठीक है difference कभी ऐसे होगा जैसे sum का वैसे difference का होगा अब हम देखते हैं product का second method product के लिए product are multiplication product are multiplication इसका formula होता है d by dx of u into v यहाँ पर u of v two functions है यह दोनों function का जो differentiation होगा u into v का वो क्या होगा product के फार्म में होगा तो product के फार्म में क्या होगा इसका formula u into dv by dx मतलब first function इसको यदि हम first function suppose कर ले इसको second function तो first function into differentiation अब second function और plus second function into differentiation अब first function इस फार्म में इसका differentiation होता है example देखे हम इसका इस तरह से for example यदि हम इसका example देखे तो क्या हो जाएगा suppose हमने एक value ले लिया d by dx आफ यहाँ पर ले लिया मैंने suppose sin x और into into ले लिया मैंने lag x sin x into lag x यह माल अपने पास दो value है sin x into lag x अब यहाँ पर देखो यह u है जो पहले लिखा गया है यह क्या है u है और बाद में लिखा गया है वो भी है तो u और v के इस तरह से हम formula से इसको differentiate करें तो u मतलब sin x क्या हो जाएगा यह sin x into d by dx आप v तो v का value कितना है lag x तो यह हो जाएगा lag x और plus v v मतलब हो जाएगा यह lag x और into d by dx आप sin x इस तरह से that equal आगे साल्व करें तो यह हो जाएगा sin x into lag x का differentiation 1 upon x होता है lag x का differentiation 1 upon x तो lag x को हमने 1 upon x लिख दिया 1 upon x लिख दिया और plus यह हो जाएगा lag x into sin x का differentiation तो sin x का differentiation क्या होगा cos x इस तरह से तो यह इस cancer और आगे simplify हो नहीं सकता है तो आगे simplify नहीं हो सकता तो इस प्रकार से हम इसको कर लेंगे ओके यह इसका answer है यह इसका final answer है ओके तो multiplication का formula याद रखना है और इसको differentiate करना है इसके बाद देखते हैं division का formula third is division division में हम किस तरह से इसको यूज़ करेंगे देखो division का formula है d by dx of u upon v d by dx upon u upon v यह formula थोड़ा complicated form है ध्यान देना v du by dx मतलब denominator into differentiation of numerator minus u into dv by dx upon square of the denominator तो यहाँ पर क्या हो जाएगा v square हो जाएगा इसका भी हम एक example देख लें इसका example d by dx of suppose कुछ भी लिखे हैं suppose हमने लिख लिया lag x upon x यह इसका हमको करना है तो देखो lag x u है और x v है तो v means यह हो जाएगा v v का value कितना हो जाएगा x यह हो जाएगा x और d by dx of u तो u का value क्या है lag x है तो यह होगा lag x minus lag x minus lag x into d by dx of first function that means x और upon x का square यह इसका formula होगा आगे देखो यह होगा x into d by dx आप lag x lag x का differentiation 1 upon x होगा और minus minus lag x into d by dx आप x 1 और upon क्या हो जाएगा यह x square that equal यहाँ पर x x cancel out होगा और 1 minus lag x 1 minus lag x upon x square this is the final answer तो आपको कुछ नहीं करना है सिर्फ फार्मूला लर्न करना है और फार्मूला लर्न करने के बाद आप बहुत आसानी से differentiate कर सकते हैं मतलब यहाँ पर देखो basically आपको ऐसा calculus का पूरा कोई आपको calculus पर psg research नहीं करना है आपको formula learn करना है और यह process आपको ध्यान रखना है कि कैसे differentiate होना है कई बार इस्टूडेंट उसको खास कर बायों के जो इस्टूडेंट्स होते हैं नीट के preparation करने वाले वो बहुत burden मान के उसको चलते हैं कुछ burden नहीं हो यदि आपने इमांदारी से formula learn कर लिया तो physics में कहीं पर भी differentiate करें या integrate करें वहां हमारा formula ही use होता है यह formula use होता है तो बहुत ज़्यादा उसमें problem नहीं है आप धिरे धिरे formula learn करते जाएं और process को ध्यान में रखें वो अपने आप practice हो जाता है अब देखो differentiation का जो last concept है वो कहलाता है differentiation of function of function differentiation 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 of function of function function of function का मतलब क्या है यह मैं आपको सबसे पहले explain कर दूँ what is the sense of function of function function of function का मतलब होता है function के अंदर और function for example यहाँ पर मैं एक question लिखता हूँ यह question है suppose y equal log sin x यह है function of function function of function कैसे हुआ यहाँ पर two function है एक function है log और उसके अंदर एक और function है जो की sin x है तो double function है यहाँ पर एक logarithmic function है यह logarithmic function है और function के अंदर एक और function है sin x अब इसका जब हम differentiation कर दे हैं तो इसके differentiation करने के two method है एक तो substitution से और second chain rule तो chain rule ज़्यादा easy होता है ज़्यादा आसान है लेकिन मैं knowledge के carding आपको दोनों समझा देता हूँ बाद में फिर हमको जब भी use करना होगा हम chain rule से करेंगे तो इसका first method हम देखते हैं जिसकों बहते हैं chain rule method number first method number पहले substitution समझा देता हूँ substitution substitution में हम क्या करते हैं variable को substitute करते हैं किस तरह से देखो जैसे हमारे पास question है y equal to lag sin x यह हमारा question है अब हम इसको differentiate करें now differentiate जब इसको हम differentiate करेंगे तो x का respect में हो लेगा dy by dx equal to यह होगा dy by dx of lag of sin x अब यहाँ पर problem यह है कि यहाँ पर हम lag x का formula जानते हैं lag sin x का formula नहीं जानते हैं तो ऐसे condition में हम क्या करेंगे यह sin x को कुछ new variable suppose कर लेंगे तो now put now put sin x equal to t यहाँ पर हमने sin x को t suppose कर लिया जब यहाँ पर हम sin x को t suppose कर लेंगे sin x को t suppose करेंगे तो sin x के जगा में t रख देंगे तो क्या हो जाएगा therefore dy by dx therefore dy by dx equal to यह हो जाएगा d by dx आप लाग t यहाँ पर जो sin x है उसके जगावे हम t put up कर देंगे अब यहाँ पर हमको लाग t का फर्मूला पता है लाग t का differentiation 1 upon t होगा लेकिन अब नया प्राबलम आगा है यहाँ पर नया प्राबलम क्या आगा भी देखो कि यह t variable है और यह x variable है और मैंने आपको starting में बताया कि दोनो variable same होना चाहिए जब तक दोनो variable same नहीं होंगे differentiate नहीं होता है तो differentiate होने के लिए इसको भी x होना चाहिए या इसको t होना चाहिए तो इसको हम t rest बना देते हैं respect में उसके लिए क्या करते हैं वैसे इसके बाद जो method बनाऊंगा ज़्यादा आसान है रेखो यहां हमने क्या किया dt divide कर दिया हमने dt divide कर दिया तो d by dt आप क्या हो जाएगा लाग t और चूकि dt divide कर दिया adjustment के लिए dt multiply करेंगे तो dt divide किया तो dt multiply कर दिया और यह जो dx है उसको यहां पर लिख दिया तो d by dt आप लाग t into क्या हैगा dt by dx that equal आगे solve करें तो लाग t का differentiation 1 upon t होगा और into यह होगा d by dx आप t का value पूट अप कर दो t हमने suppose किया है कि इसको sin x को तो यह जो हमने sin x को t suppose किया है उसका value अगेन यहां पर put up कर देते हैं that equal इसको अब differentiate करें तो यह तो sin x का differentiation क्या होगा sin x का differentiation cos x होगा यह cos x हो गया और अपान यह t के value को put up कर देते हैं यहां पर भी तिया हो जाएगा sin x that equal cart x cart x is the final answer ऐसा होता है substitution से यह sin x को t suppose करके इसका differentiation but यह method बहुत lengthy है और हमको इस method से solve नहीं करना है अभी एक और method बताता हूँ जिसको हम chain rule बोलते हैं तो knowledge में आपको रखना है लेकिन हम use करेंगे chain rule को जो इसके बाद बता रहा हूं है ठीक है चलिए तो second method है हमारा chain rule method number two method number two this is chain rule chain rule में होता क्या है देखो question को एक बाद लिखू में question है मारा y equal to lag sin x अब इसका differentiate करो सिधा now differentiate तो differentiate करेंगे तो यह हो जाएगा dy by dx equal to dy dx of lag sin x अब हमको यहाँ पर करना क्या है थोड़ा ध्यान से समझ जा है इसमें method तो easy है छोटा है बड़ा दिमाग ज्यादा लगाना पड़ता है अब देखो इसको आप lag sin x की तरह मत देखो इसको आप देखो कि suppose यह sin x नहीं x है रहने के लिए sin x है लेकिन आप imagine करो कि वो x है और यदि यह x होता तो सिधा differentiate हो जाता कैसा सिधा differentiate हो जाता sin x का differentiation lag x का differentiation आपको नपान x लिख देते imagine करो कि वो क्या है x है ठीक है तो that equal आगे हम इसको क्या लिख सकते है that equal dy dx आप तो differentiation हम कर रहे हैं सिधा तो lag x का differentiation होगा 1 upon x तो भेले ही हमने उसको x imagine किया है लेकिन लिखो वही जो वो है तो sin x क्या है sin x हही है sin x हही है और into sin x का दुबारा differentiation होगा d by dx आप sin x यह chain rule का method है chain rule कहता है कि जिसको हमने x suppose करके differentiate कर दिया वो again इसलिए इसका chain है chain का मदब कहता है chain में एक कड़ी के बाद दूसरे कड़ी add होते जाता है वैसी यहाँ पर chain का एक party है एक party है आप ऐसा समझाब इसलिए लिख नाम chain rule है तो क्या बोले एक पर ध्यान से सुनो जिस sin x को हमने x suppose करके differentiate कर दिया उसका again differentiation होगा इस तरह से that equal अब आगे क्या होगा यह that equal sin x का differentiation होगा cas x और अपान यह sin x that equal to cart x देखो answer आ गया cart x इस तरह से तो chain rule बहुत आसान होता है बस थोड़ा सा समझ के फोड़ा practice करना पड़ेगा आपको इसका question का practice करना पड़ेगा चलो इसका मैं एक और question बता जेता हूँ हो सकता है यह आप में से कुछ लोग को difficult लगा होगा तो इसका मैं एक और example ले ले लेता हूँ example number 2 suppose यहाँ पर मैं y equal to a question लिया यह हमने ले लिया suppose sin x square plus 3 suppose हमने यह ले लिया sin x square plus 3 तो sin x square plus 3 ऐसा कई जगा physis में जूरत पड़ेगा आपको sin x square function आप function कैसे हुआ एक function है sin और दूसरा algebraic function है x square plus 3 अब इसको differentiate करेंगे कैसे होगा देखो इसको differentiation करेंगे ति हो जाएगा dy by dx equal dy dx up sin x square plus 3 यह होगा that equal अब क्या करो यह है इसको x suppose करो इतने को x suppose करो तो sin के सामने वाले को x suppose करोगे तो sin का differentiation cast x होगा तो हम उसको cast x लिख देते हैं यह हो जाएगा cast x square plus 3 यह differentiation हो गया और इसके बाद फिर differentiation होगा किसका इसका जिसको हम ने एक सापोस किया है तो d by dx हो जाएगा x square plus 3 that equal यह हो जाएगा cast x square plus 3 और d by dx आफ x square x square का 2x होगा 3 independent constant है तो 0 हो जाएगा इसको हम सामने लिख लेते हैं जनरली लिखने का तरीका यह है कि cast को हम बाद में लिखेंगे तो 2x cast x square plus 3 यह इसका differentiation हो जाएगा तो इस तरह से हम chain rule से differentiate कर सकते हैं तो chain rule बहुत आसान है और chain rule से हमको इस तरह से करना है ठीक है यह example copy skin side ले लो यह एक बार ध्यान से समझ लो यही इसका main method है न ओके chain rule की practice अच्छे से करना क्योंकि इसका बहुत ज्यादा use होता है और यह काम कभी बहुत है तो differentiation यहाँ पर complete हो जाता है इतने method को आपको ध्यान रखना है इतना formula आपको याद रखना है इसके बाद हम start करेंगे integration ठीक है चलिए इन्टिग्रेशन स्टार्ट करेंगे नव इन्टिग्रेशन इन्टिग्रेशन में मैं आपको पहला formula बता दिया था कि किस तरह से वो integration होता है इन्टिग्रेशन के पूरे formula लगने करने के बाद हमको यहाँ पर integration का कुछ method समझना है integration में product का जो formula होता है वो ज़्यादा काम कर नहीं है लेकिन मैं आपको बता देता हूं और इसमें addition subtraction का formula कैसे होता है कि करके मैं बताते जाता हूं सबसे पहले हम देखते है addition या sum and difference लिख देता हूं सीधा sum and a difference sum and difference के लिए हम एक formula के फा में लिखते हैं जैसे integration of u plus minus v dx यदि ऐसा लिखा हो तो क्या हो जाएगा integration of u dx plus minus integration of v dx इस तरह से integration of u dx plus integration of v dx इस फा में इसको formula को अपन लिखते हैं अब इसके लिए हमें एक example देखें तो example किस तरह से होगा देखो integration आप suppose यहाँ पर हम एक example देखें integration आप कुछ भी लिख लेते हैं x plus कोई भी example ले लेते हैं x plus sin x ले लिए suppose मैं ने x plus sin x इसको मालो हमको integrate करना है तो इस formula से क्या है कि पहला और दूसरा first और second दोनों का लग-लग integration होगा तो पहले x का integration होगा यह integration आप x dx और plus यह जाएगा integration आप sin x dx यह ठीक है अब देखो that equal integration आप x का power यहाँ पर 1 है x to the power 1 plus 1 upon 1 plus 1 होगा और plus integration आप sin x क्या होता है minus cos x होता है यह formula साब आपको याद रहना चीए formula याद नहीं रहागा तो कोई सभी question बनना ही नहीं है that equal आगे है इसको हम लिख सकते है x square upon 2 और minus cos x और चाहो तो साथ में लिख सकते हो integration constant c यह इसका answer हो जाएगा okay चलिए मैं आपको थ्लब सघ्सम्हें कर दूं की integration constant क्यों use किया जाता है यह integration constant क्यों use किया जाता है उसको मैं आपको थ्लब एस्पियन करना हूँ बहुत ध्यान से समझना ठीक है उसके बाद हम इसके आगे के मेथड़ आपको समझाएंगे integration constant क्यों use किया जाता है what is the sense of integration constant अलग से मैं topic की आपको पढ़ा देता हूँ integration constant integration constant का role क्या है जैसे एक चीज़ आप ध्यान रखना कि differentiation और integration एक दुसरे के just opposite process है integration और differentiation differentiation दोनों एक दुसरे के just opposite process है मतलब किसी value का यदि differentiate करने के बाद उसका opposite integration कर दें तो वो value regenerate हो जाता है मतलब वो value दुबारा आ जाता है यहाँ पर एक question आपको एक जांपर बता रहा हूँ suppose हमारे पास कोई question है y equal to suppose x square plus 2x plus 3 यह suppose हमका हमारे पास एक question है अब हम इसका सबसे पहले differentiation करते हैं ठीक है यहाँ पर हम कर रहे हैं इसका differentiation differentiation करेंगे तो क्या मिलेगा अपने को दोनों साइट के differentiation करेंगे तो dy by dx equal to dy dx of x square plus 2x plus 3 यह मिलेगा that equal अब अलग-अलग differentiation होगा dy by dx of x square plus dy dx of 2x plus dy dx of 3 now x square का differentiation 2x होगा और plus 2x में x कबन हो जाएगा तो 2 होगा और यह independent constant है कौन 2 तो 2 independent constant है तो इसका क्या हो जाएगा 0 और यह हमारा answer हो जाएगा x plus 2 अब concept यह कहता है कि किसी भी function का जब हम differentiation करते हैं तो after differentiation जो value मिलता है उसका integration करने से यह function वापस आ जाना चाहिए तो चलिए इसका हम अब क्या करते हैं integration करते हैं now integration of 2x plus 2 dx अब इसका यह हम integration करें किसका differentiation करने से जो answer आया है उसका opposite करने है integration तो जब इसका integration करेंगे तो यह हो जाएगा integration of 2x dx plus integration of 2 dx अब इसका integration करें तो 2 और यह हो जाएगा x square upon 2 और प्लस 2 का अभी माने फार्मूला बताया है c का integration cx होता है तो 2 का integration 2x होगा अभी पीछे माने फार्मूला बताए that equals इसको हम सालो करें तो यह हो जाएगा x square 2 to cancel out हो गया और प्लस 2x देखो भी इसका question के साथ इसको टेली करो तो x square plus 2x आया लेकिन question हमारा क्या है x square plus 2x प्लस 3 तो यह 3 नहीं आ पाया फ़र ध्यान से समझा बहुत important बात पर मैं discuss कर रहा हूं तो यहाँ पर 3 मतलब किसी function में जो independent constant होता है जो की differentiate करने के बाद 0 हो जाता है वो again integrate करने पर वो नहीं आ पाता वो generate नहीं हो पाता तो उसी 3 के representative के रूप में हम यहाँ पर क्या लिखते हैं प्लस C लिखते हैं और यहीं प्लस C क्या कर लाता है integration constant that means the value of प्लस C in this case is 3 यहाँ पर C का value क्या है 3 है तो चुब कि उसका value हमको पता नहीं होता तो हम उसका representative के रूप में प्लस C लिख देते हैं C for constant तो यह है integration constant सकता है नहीं हो सकता जैसे इस question में नहीं होता suppose नहीं होता तो भी answer यह आता लेकिन बाइस जब यह होता तो फिर नहीं आता इसलिए हम प्लस C लिखते हैं ओके यह भियान में रखना चली अब यहाँ पर हम देखें integration of division form जो की function of function का formula होता है यहाँ पर product का जो formula होता है देखो मैं यहाँ पर आपको बता दूं integration of product integration of product जिसको हम actual में integration by parts भी कहते हैं integration by parts integration by parts का मतलब क्या होता है देखो इसके लिए एक formula जो multiplication form में होगा integration of u into v dx यह formula बहुत rare use होता है लेकिन NEET में कई बार question मैंने पढ़ाया है कि previous year question में कुछ question कभी आये हैं जिसमें integration by parts का use हुआ है तो हमको कभी भी किसी भी subject का preparation को 100% मान के चलना चाहिए तो यह जो मैं integration by parts आपको समझा रहा हूँ इसका कम use होता है लेकिन SI students जो बहुत sincere preparation कर रहा है जिसको बहुत top position पर लाना है मैं तो भाई अपने lecture में उस label पर cover करने का कोशिस करता हूँ कि कोई टापर student को भी मेरे lecture से कहीं कोई चीज छूटे मत प्राबलम मत हो इसलिए मैं इसको पढ़ा रहा हूँ बाकि integration by parts का बहुत ज़्यादा use नहीं होता ऐसे student हैं जिनको प्राबलम होगा उसमें या उनको लगेगा कि मेरे से हो नहीं पा रहा है तो ज़्यादा परसान होने का नहीं है लेकिन ये आपको 100% preparation का target है तो आप इसके साथ risk भी नहीं ले सकते इंट्री겠어 now U into V Dx का formula होता है ये U into Intrigation now U मतलब ये हमने इसको first function ले लिया suppose हमने इसको first function लिया है और इसको second function लिया है तो first function into integration all second function minus whole integration of d by dx all first function into integration all second function और इसका whole integration इस तरह से इसका फार्मूला होता है तो ये u integration of vdx minus integration of d by dx of u into integration of vdx इसका whole integration ये इसका फार्मूला है अब इस पर मैं एक example बतादू तो आपको धंग से समझ में आएगा है ना इसा फार्मूला तो बहुत complicated लग रहा होगा तो चली हम इस पर एक फार्मूला question देखते हैं और ये question है suppose हमारा x into sin x suppose x into sin x हमारा एक फार्मूला है ये question है इसको हमको करना है तो यहाँ पर x क्या है u है और sin x क्या है v है अब इस फार्मूला को हम यहाँ पर apply कर दें तो u मतलब क्या हो जाएगा x into integration of v मतलब integration of sin x dx minus integration of d by dx of u मतलब ये कहाएगा d by dx of x into integration of integration of sin x dx और इसका जो value आएगा इसका जो value आएगा उसका again integration इस तरह से होगा that equal x into integration of sin x minus cos x होगा integration of sin x minus cos x और यहाँ पर minus integration of d by dx of x 1 होगा और minus sin x का integration ये हो जाएगा minus cos x dx ये सब फार्मूले आपको याद रहना चाहिए that equal minus को सामें लिख देता हूँ तो minus x into cos x minus यहाँ पर देखो minus into minus plus होजाएगा अब cos x का again integration होगा तो होजाएगा sin x और plus c लिख देंगे ये इसका answer होगा तो इस तरह से इस फार्मूला को use किया जाता है देखो ये जितने question में आपको बता रहा हूँ ये question को आपको बार-बार repeat करना है आपको बहुत से question का practice जयुरत नहीं है आप formula और एक question को बहुत अच्छे से दिमाग में बिठा लो तो ऐसा नहीं कि है उस पर आप आप मैस की student नहीं हो आपको मैस के ऐसा बहुत हजारों question की practice नहीं करना है आपको मैस पढ़ाया जा रहा है फिजिक्स के लिए तो मैं हमेसा सजेस्ट करता हूं student को कि दो चीज़ पर आपको फोकस करना है फर्स्ट फार्मूला एंड आप्टर देट इट्स मेथर्ड फार्मूला लारन कर लो और मेथर्ड को ध्यान में रखो इसके बाद फिजिक्स में जहां यूज होगा आप वहा यूज करते हैं जब जयुदृत हो जहां जयुदृत नहीं कि टूल को लेका हमेंसा घूमते रहाते हैं जहां पर आपको मसीन में जयुदृत वही तो टूल यूज करोगे ना तो हमारे पास टूल बहुत सारा होता है लेकिन फिजिक्स में हमको जहां जहां जिसका जुरत पढ़ता है वहां पर यूज करते जाते हैं उस वह में आपको प्रिप्यार करना है मैं इसलिए ऐसा बोला हूं कि कई बार मैंने देखा है कि कई स्टुडेंट इसको बर्डन की तरह ले लेते हैं रहे मेरे साथ इंटिकर कहीं पर भी हो जाता है बस फार्मूलें आपको लर्ण करना है उसके साथ कंप्रोमाइज नहीं कर सकते हैं यह हो गया इसका अब इसका हम एक इंपॉर्टेंट कांसेप्ट समझते हैं जो इंटिक्रेशन का कल्कुलस का लास्ट कांसेप्ट है और यह फिजिक्स में सबसे ज इन्टिक्रेxisन और यही सब से जीजादा यूज होगा अभी तक जो हमने इंटिक्रेशन पढ़ा वह सब्सें definite integration का मतलब जहां पर value definite आता है, निश्चित आता है, certain value आता है, वो definite integration कहलाता है, तो definite integration के लिए हमें फार्मूला पढ़ें, फार्मूला क्या है? integration of function of x dx, suppose अपने पास कोई function है, उसका integration हो रहा है, और इस integration में integration के sign के नीचे a लिखा है, यहाँ पर b लिखा है, और a और b क्या कहलाता है, इसका limit कहलाता है, तो जब किसी integration को हम upper limit to lower limit integrate करते हैं, और definite integration कहलाता है, यहाँ पर लिखा गया है यह A है यहाँ पर lower limit इसको हम lower limit कहते हैं और यहाँ पर यह जो B लिखा गया है वो है upper limit upper limit lower limit एन upper limit तो जब किसी integration को lower limit to upper limit integrate के जाता है वो definite integration कहलाता है तो formula इसका क्या है after integration यह जब इसका integration होगा integration का sign हटा के इस तरह से bracket लगा दोगे और यह small fx है इसको मैंने लिख दिया capital fx इसका मतलब क्या हुआ कि यह function integrate होने के बाद यह जो function है integrate होने के बाद fx हो गया और यह जो limit a b लिखा गया है उस limit को हम यहाँ पर लिख देते हैं a to b इस तरह से तो यह है definite integration का formula अब इस पर हम देख लेते हैं कि example जब तक मैं आपको इस पर example नहीं बताऊंगा यह समझ में नहीं आएगा तो इस एक्जांपल क्या है देखो एक एक एक्जांपल मैंने लिया suppose i equal to integration आप मैंने ले लिया suppose cas x dx from 0 to pi by 2 ऐसा कुछ भी लिख सकते हैं यह 0 to pi by 2 cas x अभी मैं दो तीन एक्जांपल बता देता हूं ताक कि आपको बहुत अच्छा से clear हो जाए definite integration पर आपको ज़्यादा हम यहाँ पर बोला है कि जो function of x है उसको सब से पहले हम integrate कर देंगे तो हम cas x को integrate कर देंगे cas x का integration होता है sin x तो यह मैंने यहाँ पर लिख दिया sin x और यह जो limit है उसको हम यहाँ पर लिखेंगे 0 to pi by 2 तो हमने limit को हाँ पर put up कर दिया that equal limit रखने का formula यहाँ पर आगे की step में एक और explain करना था that equal अब limit को हम यहाँ put up करते हैं तो एक बार यहाँ पर upper limit put up होता है function आप दी और minus फिर lower limit put up होता है यह function आफे after integration upper limit को हम पहले लिखते हैं और फिर minus करके lower limit को लगते हैं मतलब जहाँ पर हमारा x variable है उस x variable के जगा हम limit को हाँ पर substitute कर देते हैं तो यह हो जाएगा function आप भी minus function आप 8 उसी तरह से यहाँ पर value को हम put up करें तो value क्या हो जाएगा देखो यह 1 अब pi by 2 यहाँ पर put up करेंगे तो हो जाएगा sin pi by 2 और minus sin 0 sin pi by 2 का value 1 होता है तो हो जाएगा 1 और sin 0 0 1 minus 0 equal to 1 this is the final answer और देखो यह definite value है 1 is definite value निश्चित मान है वो इसलिए वो क्या खलाता है definite integration खलाता है तो इस तरह से इसका use होता है ठीक है चलिए यह तो मैंने trigonometric example लिया कुछ algebraic example मैं आपके लिए लेता हूँ ताकि वो आपको clear हो जाए suppose हमने एक question इस तरह से लिया i equal to suppose 2x plus 3 i equal to 2x plus 3 limit हमने ले लिया suppose minus 1 से plus 1 minus 1 to plus 1 और यह हमारा एक question है ठीक है 2x plus 3 अब integrate कैसे होगा देखो दोनों का अलग-अलग integration होगा 2x का dx न यहाँ पर ds लिखना भूल गया यह dx अब इसका जब integration होगा तो integration कैसे होगा यह 2 और into x का integration हो जाएगा x square upon 2 और plus 3 तो 3 का integration हो जाएगा 3x अब यहाँ पर limit है minus 1 to 1 यह अब next line में देखो यहाँ पर 2,2 के साथ cancel out हो जाएगा तो 2,2 के साथ cancel out होने के बाद that equal यह हो जाएगा x square plus 3x यह हो गया minus 1 to plus 1 that equal अब यहाँ पर हम limit put up करेंगे upper limit minus lower limit तो पहले upper limit को यहाँ put करेंगे तो ध्यान रखना सबसे पहले जहाँ जहाँ पर x है वहाँ वहाँ पर 1 put होगा तो चलिए 1 put करते हैं यहाँ x यह 1 minus 1 नहीं 1 पहले 1 put करेंगे यह हो गया 1 का square plus 3 into 1 यह हो गया इसके बाद minus minus lower limit होता है तो minus यहाँ पर put करेंगे अब यह हो जाएगा minus 1 का whole square और फिर minus होगा सामने multiply होने पर सब minus हो जाएगा और यह हो जाएगा 3 into minus 1 यहाँ पर 3 और x के जगा में minus 1 यह हमने यहाँ पर limit put up कर दिया that equal अब क्या-क्या value होगा ध्यान से समझो 1 का square 1 3 into 1 1 तो 3 plus 1 4 है एक बाद पूरा लिख देता हूँ 1 plus 3 यहाँ पर minus 1 का square plus 1 होगा यह हो गया minus 1 यहाँ पर minus 1 into minus into minus plus होगा यह कितना हो जाएगा plus 3 होगा that equal 1 minus 1 cancel out होगा 3 plus 3 6 तो इसका answer कितना हैगा 6 हाएगा इस तरह से इसका integration होता है तो definite integration का बहुत ज्यादा use होता है यह आपको अच्छे से prepare करना है इस formula के साथ यह formula के साथ आपको याद करना है यह जो मैं यहाँ पर formula लिखा है इसको याद करना है यह clear यह कहलाता है definite integration और यहां पर हमारा integration complete हो जाता है तो मैं आपको यह बात बार बार याद दिला रहा हूं कि सब से पहले आप formula learn करो formula learn करने के बाद आपको क्या करना है process को याद रखना है एक एक दो दो question की practice से कर सकते हो इसका पूरा PDF आपको हमारे application पर मिलेगा origin the learner सहब पर इसका आपको पूरा का पूरा PDF में notes मिलेगा free notes है वहाँ पर कोई charge आपको नहीं पेट करना है उसकी study section में जाना study material section में आपको हाँ पर notes provide किया गया है basic mathematical tools करके आपको हर mathematics का जितना भी मैं समय आपको पढ़ा रहा हूं सब मिलेगा ठीक है अब हमारा जो last mathematics जो हमको पढ़ना है mathematical tools में वो है geometry geometry हम स्टार्ट करते हैं और geometry को basic introduction से मैं आपको पढ़ा दूँ नेस्ट mathematics is geometry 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 बहुत बड़ा mathematics का branch है लेकिन हमको यहां पर उतने ही चीज़ पर discuss करना है जितना हमको physics में जरूरत है जैसे हमने calculus पढ़ा वैसे हमने सभी mathematics को उसी हिसाब से touch किया है जैसे हमको इतना पढ़ने के बाद physics में आपको कोई ज़ुरत नहीं पढ़ेगा इतना compact और systematic collection है मेरा basic mathematical tools का कि बार-बार मैं आपको बोल रहा हूं कि इतने mathematics के five branches को जितना मैंने आपको contents दिया है उतना अच्छा कमांड कर लें तो आपको कहीं problem नहीं होगा यह फेक्ट है कि एक मिनट थोड़ा systematic कर दें कि जामेट्री 2D और 3D होता है और हमको यहाँ पर three-dimensional geometry का बहुँ ज्यादा जूरत नहीं पड़ेगा पड़ेगा वहाँ पर physics में उसको और बताये करेंगे आपको तो geometry होता है two-dimensional geometry three-dimensional geometry यह dimension क्या होता है x-axis y-axis x-axis y-axis z-axis तीनों हो तो three-dimensional होता है लेकिन यहाँ पर basically geometry को हम two types से पढ़ते हैं एक कहलाता है coordinate geometry एक coordinate geometry का लाता है and second is analytical geometry यह जानना आपको क्यों जोरवी है क्योंकि geometry आप physics में दो तरीके से यूज करते हो coordinate geometry का मतलब होता है ऐसा geometry जो coordinates के help से पढ़ा जाता है coordinates के help से आपको coordinate पता है तो coordinate मतलब जैसे आपने कहीं पर लिखा हो x y coordinates x y coordinates यह two dimension में और x y z coordinates यह आप three dimension में इस तरीके से आप जो पढ़ते हो वो कहलाता है coordinate geometry ठीक है जैसे इस तरह से एक्सिस होता है introduction देदू फिर उसके बाद मैं आपको separate separate पढ़ाऊंगो सबको पढ़ाना अपने को separate ही है इस तरह से यह two dimension हुआ और तीसरा एक्सिस भी हो तो three dimension हुआ और इसका कोई points है suppose यहाँ पर suppose कोई point है इसका coordinate suppose xyz है तो इस तरह से coordinate geometry में ऐसा geometry जिसको हम coordinates के help से solve करते हैं वो क्या कहलाता है coordinate geometry कहलाता है analytical geometry में क्या होता है analytical geometry में हम जैसे किसी sides के angle के farm में अपन जब किसी question को solve करते हैं side और angle के farm में बताब for example suppose अपने पास कोई एक example ही देता हूं मैं suppose right angle triangle है suppose right angle triangle अपने पास है और इस right angle triangle में है ठीक है यह right angle triangle है और इसमें suppose हम कुछ study कर रहे है इस right angle triangle में हम आपको बता रहे हैं ABC और यहाँ पर suppose हमने height of the triangle निकाला area of the triangle निकाला suppose इसके area निकाला one upon two base into height तो जब हम analytical geometry पढ़ते हैं तो वहाँ पर size and shape मतलब हमारे जो figure का जो size and shape होता है उसके base पर जो study करते हैं वो क्या कहलता है analytical coordinates के help से study करते हैं तो coordinate geometry और size के हिसाब से जो फर्मूले हम निकालते हैं वो analytical geometry खालाता है वैसे तिसका और बहुत broad sense है लेकिन आपको इतना जानना है यह two dimension जैसे मैं आपको बताया three dimension में आपको जानना है तो किसी भी चीज़ का अपन three dimension study भी करते हैं यह ना three dimension study भी करते हैं जैसे मान लो कहीं पर लिखा हुआ हो यह safe हो यह three dimension मान लो cube और cube-wide है यह तो cube cube-wide का अपन जब area निकालते हैं volume निकालते हैं surface area निकालते हैं यह सब क्या कहलता है थ्री डैमेंसिन है इस पकार से थी Straight तो पहले हम आपको में सनुधानी हो चाहिट करता है। मैं को पूरा प्रूम पढ़ा रहा हूँ, मैं इस्फ फिजित के वुस पारट कोilde कर रहा हूँ मैं स्वारी मैं सिर्फ को ठरों जो फीजिस के लिए नसीसरी यह ध्यान रखना में साथ यह बार बार याद दिला रहा हूं पूर चलिए तो पहले हम पढ़ लें कोई जामेटरी है क्या है कौर्डिनेट जामेट्री में कौन कौन सा फार्मूला हमको याद रखना है यह देखना है कि कौर्डिनेट जामेट्री में हम कौन कौन सा फार्मूला याद रखेंगे जिसमें सबसे पहले डिस्टेंस फार्मूला है distance formula का मतलब क्या है suppose अपने पास two points है और वो two points का हमको क्या करना है distance find करना है तो इसके लिए हम कौन सा formula यूज करते है देखो यह suppose एक distance है एक line है और यहाँ पर यह एक point है suppose और यह b एक point है और a point का coordinates suppose x1 y1 है और b point का coordinates suppose x2 y2 है इस तरह से तो इसके लिए हम क्या करते है distance मानि distance a b तो distance a b निकालने का formula होता है under root of x2 minus x1 whole square plus y2 minus y1 whole square यह formula आपको बहुत ज़्यादा use होगा इस formula को आपको learn करके आद रखना है यह formula दे रहा हूं है उस पर question करने गभी आपको ज़्याद नहीं है सिर्फ आप formula याद करो और formula याद करने के बाद आपको use में आ जाएगा यह है distance formula यह distance formula आपको याद करना है बस यह formula फार्मूला फार्मूला लार ना करना है और कुछ नहीं यह formula आपको याद है physics में कहीं ज़्याद पढ़ेगा use कर लेंगे बस आपको फार्मूला याद होना चाहिए physics में ज़्याद ज़्याद है suppose यह triangle है अपने पास और इसका हमको area निकालना है यह triangle ABC A B C A point का coordinate suppose X1 Y1 है B point का coordinate suppose X2 Y2 है और इसका coordinate suppose X3 Y3 है तो coordinate geometry में area of triangle find करने का formula बहुँँ ज़्यादा use होता है तो area of triangle area of triangle A B C equal to formula होता है 1 upon 2 root of X1 Y2 minus Y3 plus X2 Y3 minus Y1 और प्लस यह फार्मूला आपको याद करना है clear यह area of triangle का formula है area of triangle equal to 1 upon 2 root of X1 Y2 minus Y3 plus X2 Y3 minus Y1 plus X3 Y1 minus Y2 whole root यह ध्याँ रखना इस formula की help से अपन इसके value find कर सकते हैं यह आप triangle find कर सकते हैं यह coordinate geometry का 2 important formula है एक और formula बता रहूं जिसको हम section formula बोलते हैं तो section formula से भी हम उसको find कर सकते हैं यह formula अपलर न कर लो distance formula ठीक है यह distance formula और यह area आप triangle यहाँ पर आप order को ध्यान रखना 1, 2, 3 फिर 2, 3, 1 फिर 3, 1, 2 ऐसा cyclic order में होता है उसको याद करने का तरीका आपने 9, 10 में पढ़ा होगा next है section formula इसका भी ज़ुरत पढ़ता है physics में coordinate geometry में section formula यह section formula क्या है जब कोई point किसी line को section करता है मतलब divide करता है तो divide करने के condition में section formula किस तरह से काम आता है देखो यह suppose यह एक line है और इस line को कोई point section क्या हुआ है section क्या है मतलब divide क्या हुआ है यह एक point है यह एक point है suppose A point है यह B point है और C point उसको section के बाटा हुआ है यह M1 ratio M2 में suppose divide करता है और A point का coordinates हम suppose कर लेते हैं X1 Y1 और B point का coordinates suppose कर लेते हैं suppose A point X2 Y2 और C point जो उसको section कर रहा है उसका coordinates suppose XY है तो यहाँ पर यह formula है X find करने का मतलब इसका X coordinate फार्म करने का M1 का X2 के साथ multiply होता है M1 X2 और प्लस M2 का X1 के साथ में तो जाएगा M2 X1 अपान होता है M1 प्लस M2 यह X find करने का formula है और Y find करने का formula होता है M1 Y2 1 का 2 के साथ M1 Y2 प्लस M2 Y1 अपान M1 प्लस M2 यह internal intersection करता है तो और external intersection करता है तो बीच में minus हो जाता है ठीक है तो यह section formula आपको याद रखना है मैं एक-एक करके सभी वो formula आपको बताते जा रहा हूँ जो आपको geometry में काम आना है तो तीन formula आप याद रखो और आपको coordinate geometry में ज़्यादा formula का जवरत नहीं पढ़ेगा एक distance formula distance between two point दूसरा formula area of the triangle किसी triangle का area हम coordinate geometry में कैसे find करेंगे यह formula काम आएगा area of triangle अभी आगे हम और पढ़ेंगे लेकिन वो analytical geometry में पढ़ेंगे और तीसरा formula आपको याद रखना है वो है section formula तो coordinate geometry में ज़्यादा formula याद नहीं करना है analytical में ज़्यादा formula है चलिए इसके बाद हम पढ़ेंगे analytical geometry नहीं करने नहीं करने ज़्यादा आपको याद रखना है analytical analytical geometry analytical geometry analytical geometry में सबसे पहले formula हमको पढ़ना है सबसे पहले हमको topic पढ़ना है समझे वो है straight line बहुँच ज़्यादा यूज होता है straight line straight line जो होता है उसका हमको equation पढ़ना है equation आप state line equation आप state line में first equation ये और इसको बहुँच ध्यान से समझना इसका physics में 11 class में पहले ही chapter से इसको बहुत ज्यादा use start हो जाता है पहले ही chapter से इस तरह से देखो यहाँ पर यह एक x-axis है यह suppose x-axis है यह suppose y-axis है और यहाँ पर आप एक straight line ड्रा करता हूँ यह suppose एक straight line है जो आप yellow color से देख रहे हो और इस straight line का हमको equation यहाँ पर explain करना है यह state line है अपने पास a-b a-b एक straight line है और इसका equation क्या होता है यह हमको यहाँ पर देखना है तो यह जो straight line a-b है वो suppose x-axis के साथ में यहाँ पर x-axis के साथ में suppose theta angle बनाया हुआ है और y-axis को जो intercept किया है length उसका length suppose c है यह क्या है suppose यह o-point है तो o से लेके c तक का जो distance है o-c यह distance इसका intercept length है और x-axis के साथ यह क्या क्या है theta angle बनाया हुआ है तो इसका जो equation होता है equation of state line equation of state line इसका जो equation होगा वो equation होता है y equal to mx plus c y equal to mx plus c इसका standard equation होता है इस equation को आपको याद रखना है y equal to mx plus c इसका standard equation होता है clear? where c is intercept length m is gradient यहाँ पर मैं आपको explain कर दूँ कि m होता क्या है तो यहाँ पर जो m use किया गया है m को बोला जाता है gradient gradient मतला होता है slope slope of the graph बहुत ज़्यादा use होगा इसका physics में gradient मतला होता है slope of the graph और m का यहाँ पर जो value होता है वो 10 theta के equal होता है m equal to 10 theta and that is also equal to dy by dx यह आप कभी नहीं भूला यहाँ पर जो m use किया गया है इस m को हम gradient बोलते हैं और उसका formula होता है m equal to 10 theta dy by dx मतलब यहाँ पर जो angle बना है उसका हम 10 ले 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 चेप्टर पढ़ोगे units and measurement के बाद जब motion in state line पढ़ोगे तो देखो इस chapter का नाम ही है motion in state line तो state line का equation वहाँ पर use होता है यह सब concept poor होने के कराण ही physics समझ में नहीं आता मेरे को मालूम है किसी भी student को physics difficult लग रहा है तो सिर्फ एक ही region है उसका यह होता है equation of state line का पहला condition इसके बाद इसके और conditions है जो जोरी है वो मैं आपको बता रहा हूँ दूसरा equation of state line second इसका second farm यह भी state line के equation है यह क्या होता है देखो यहाँ पर यह इसका दूसरा farm है और इसको हम इस तरह से करेंगे यह equation है यह यहाँ पर state line है a, b यहाँ पर ध्यान देना कि यहाँ पर जो state line है यह है a, b यह इसका x-axis है और यह इसका y-axis है और यह इसका origin है अब o से लेके a तक का जो intercept length है वो a है और o से b तक का जो intercept length है वो b है तो यह और b है तो यहाँ पर जो equation होता है, वो क्या होता है देखो, therefore equation of state line, equation of a b लिख दिया मैं सीधा, जो की state line है, उसका formula होता है, x upon a plus y upon b equal to 1, यह इस फाम में होता है, यहाँ पर state line का equation, intercept फाम बोला जाता है इसको, यह, यह होता है, x upon a plus y upon b equal to 1, यदि इसको हम आगे simplify कर दें थोड़ा सा, simplify मारे पूरे equation में अपन क्या करें, that implies suppose a b को हम multiply कर दें, तो पूरे equation में हम a b को multiply कर दें, तो हाँ पर a b multiply करेंगे, तो b x plus a y equal to 1 हो जाता है, यह इसी फाम में आपको इसको याद रखो, तो भी सही है, ठीक है, तो इस फाम में क्या ह होता है, इसको use किया जाता है, बस एक ही फाम याद रखो इसको, x upon a plus y upon b equal to 1, इसका भी use होता है, कभी कभी कई question, पहले वाले का जादा use होता है, इससे पहले जो बताया, उसका जादा use होता है, तो यह है equation of state line, इसके बाद हम कुछ फार्मूले देखते है, area of triangle वगएरा का area of triangle, area of triangle का formula क्या होता है, एक triangle हम बना लेते हैं, कोई भी किसी भी तरह का triangle बना लेते हैं, suppose यह हमने एक triangle बना लिया, यह हमने एक triangle बना लिया, अब इसका suppose हमको area find करना है, तो इसका area कैसे find करते हैं, देखो, यहाँ पर हमको इसका perpendicular करना पड़ेगा, यह side से इस side पर perpendicular करना पड़ेगा यह, क्योंकि height हमको जानना होता है, तो यह triangle है, A, B, C, और A, D क्या है, इसका height है, तो area of triangle निकालने का formula क्या होता है, area of the triangle equal to होता है, 1 upon 2 base, 1 upon 2 base into height, यह formula होता है, यहाँ पर base क्या है, यह BC है, that means क्या हो जाएगा यह, 1 upon 2 into BC base है, और height क्या है, A से D, तो height होगा AD, area of triangle equal to 1 upon 2 base into height होता है, यह formula याद रहता है, यह सब को याद रहता है, बहुत आसान formula है, इसका तो आप lower class से ही use करते रहते हो, इसको हर को ही जानता है, अब अलग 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 धंक से इसको निकालते हैं, जैसे right angle triangle है, तो perpendicular height हो जाता है, लेकिन 1 upon 2 base into height आपको याद रखना है, area of triangle के लिए, ठीक है, बाकि area of rectangle, area of square यह सब आपको पता है, यह आपको ध्यान रखना है, यहाँ पर एक important चीज मैं आपको पढ़ता रहा हूँ, जिसका हम बहुत ज़्यादा use करेंगे, वो है area of trapezium, मैं वो फर्मूल आपको सीधा बता रहा हूँ, जिसका हम सीधा physics में use करेंगे, बहुत ज़्य trapezium का shape बना दूँ, उसके बाद फिर हम इसको देखेंगे, area उसका कैसे होता है, देखो, यह area एक trapezium है, देखो यहाँ पर, यह trapezium नहीं है, trapezium मैं बता दूँ, two parallel sides, some of two parallel sides, और यहाँ पर फिर इसके बीच का height अपने को, छोड़ थोड़ा easy farm में बना देता हूँ इसको म थोड़ा easy farm में बना देता हूँ, वो भी trapezium बना सकता था, लेकिन उतना complicated नहीं ले जा रहा हूँ मैं, रेक्टेंगल है, area of prepezium हम निकालते कैसे हैं, यह है A, B, C, D, area of prepezium निकालने के लिए इस triangle के area, इस rectangle के area को add करते हैं, तो area of prepezium निकलता है, लेकिन वो बहुत lengthy process हो जाता है, इसलिए area of prepezium का हम direct formula निकाल के रखते हैं, वो है इसका जो area होगा, उसके लिए formula होता है, 1 upon 2, sum of the parallel sides, sum of parallel side, तो parallel side कौन कौन सा है, A, B, और यह C, D, यह दोनों एक दुसे के parallel side हैं, यह parallel नहीं है, यह parallel है, तो sum of parallel side, मतलब यह हो जाएगा, A, B, plus C, D, और into, distance between parallel side, तो यह इसका distance नहीं है, distance क्या है, B, C है, तो into क्या होगा, B, C, यह formula याद रखना, इसका मैं physics में बहुत ज़्यादा use करूंगा, मैं physics में इसका बहुत ज़्यादा use करता हूं, personally, मैं इसलिए बोल रहूं, क्योंकि मैं बहुत से numericals में, और बहुत से formula derivation में इसका use करके काम को असान कर देता हूं, कई बार book में writers, area triangle निकालेंगे, फिर rectangle निकालेंगे, फिर दोनों को sum करेंगे, फिर adjustment करेंगे, चार-पांच step में जो काम करते हैं, उस काम को हम एक step में कर देते हैं, इसलिए आपको area prefigium याद रहना चाहिए, अच्छे से, area prefigium का बहुत ज़्यादा use होता है, यदि काम को आसान करना है, तो इसको बहुत अच्छे से आपको ध्यान में रखना है, area prefigium, ठीक है, इसके आपको जानकारी अच्छे से रखना है, जिसको बहुत ज़्यादा use होता है, वो है, equilateral triangle, equilateral triangle के बारे में, आपको मालूम एक चीज़ आप notice कर रहे होगे, नहीं कर रहे होगे, तो भी आपको करना चाहिए, मैं खुद बोल रहा हूँ, वो यह है, कि मैं फटा-फट topic skip करके, मैं सीधा-सीधा किसी topic पर बात करने लग रहा हूँ, अचानक उस पर अचानक फिर trapegium फिर अचानक equilateral triangle करके, मतलब समझ रहे हो उसका आप, मुझे मालूम है, मैं बहुत लांग duration से, 23 years से physis पढ़ा रहा हूँ है, मुझे एक-एक topic मेरे दिमाग में anytime रहता है, कि कौन सा formula मैं बता रहा हूँ, वो फिजिस का कहां पर यूज करने वाला हूँ है, जैसे आपको area of trapegium मैं पढ़ाया, तो मेरे दिमाग में वो सब आग है, कि इसको मैं कहां-कहां यूज करूंगा, एक दो आप सुन लो ऐसी, इसको हम यूज करेंगे, जब velocity time graph पढ़ेंगे, motion in one dimension मे इसको हम यूज करेंगे, जब thermodynamics में graph से related हम question करेंगे, तो graph के area निकालेंगे, तो मुझे पूरा पता है कि कहां-कहां पर मैं area of trapegium यूज करूंगा, ऐसा नहीं कि मैं आपको बस पढ़ाय जा रहा हूँ, पढ़ाय जा रहा हूँ, ऐसा नहीं है, मैं आपको basic mathematical tools अपने experience के बैस पर पढ़ा रहा हूँ, कि मैं जो experience किया physics में, कि जो tool provide कराऊंगे, उसको कहां पर use करूंगा, इसलिए सीधा-सीधा उस topic पर मैं पहुंचके उसको पढ़ा रहा हूँ, इसको यदि आप बहुत अच्छे से कर लिए, तो आप खुद अनभाव करोगे, आप खुद फिल properties होती है, यह हमको जानना बहुत ज़री है, तो चलिए हम यहाँ पर एक equilateral triangle बना लेते हैं, कुसिस करता हूँ कि equilateral ही बने, मेरे ख्याल से बन गया है, तो यह equilateral triangle अपने पास है, और इस triangle का हम नाम दे दिये, ABC, इसकी क्या-क्या properties होती है, इसको बहुत ध्यान से अपने को स समझने हैं भे, क्योंकि इसके बहुत सारे खासियत होते हैं, यह इसका median कहलाता है, median जिसको मैं यहाँ पर सो कर रहा हूँ, AD से, और median का खासियत क्या होता है, कि यह यहाँ पर perpendicular होता है, 90 degree होता है, तो यह side bicepter होता है, मतलब दोनों side को equal part में divide करता है, साथ ही यह angle bicepter हो 30 degree में divide कर देता है, तो यहाँ पर यह दोनों equal होता है, इसकी properties को मैं लिखते जा रहा हूँ, और पहले ध्यान से समझना, सबसे पहला काम तो यह, कि AD equal to CD होता है, इसमें AD equal to DC या CD होता है, मतलब यह side को bicepter करता है, ठीक है, यह angle तो equal होता है, यह ध्यान में रखोगे, मतलब इसका क्या है, जहाँ पर इसके सभी median, सभी median एक दूसरे को interset करते हैं, इसका तो हम बहुत यूज़ करने वाले हैं, तो यह एक center यह है, और एक इसका bisector है, तो यह जो point है, इसका centroid point कहलाता है, center में जो point मिला है, यह centroid है, इसको हम O से represent कर देते हैं, और यह जो O होत होता है, यह इसको two ratio one में divide करता है, मतलब equator triangle का centroid होता है, वह इसको two ratio one में divide करता है, ध्यान रखें, यह part two होता है, यह part one होता है, मतलब vertices, vertices का part two होता है, जैसे यहाँ पर यह two होगा, यह one होगा, यहाँ पर यह two होगा, यह one होगा, ठीक है, तो यह बात ध्यान रखोगे, और यहाँ पर Ad का जो value होता है, यह Ad मतलब इसका जो कहना चाहिए median है, यह Ad का जो value होता है, वो root 3 by 2 होता है, route 3 by 2. Suppose इसके एक side का length, suppose L है, हमने equator triangle के एक side का length एल ले लिया, तो सब L होगा, यह भी L होगा, यह भी L होगा, यह वाला portion L by 2 होगा, यह वाला portion L by 2 होगा. तो यहाँ पर जो ad का value है ad वो होता है under root 3 by 2 into l मतलब इसका जो median है ad वह root 3 by 2 times side of the length होता है उसके बाद यदि हम जानना चाहें कि a o का value क्या होता है मतलब वाइटाइस से सेंट्राइट के बीच का जो distance होता है वो कितना होता है ठीक है तो 2 ratio 1 में होता है तो 2 by 3 od हो जाएगा इसको हम कहले सकते हैं 2 by 3 od मतलब 3rd यह भी हम लिखना चाहें क्या a o a o यह जो a से लेके o तक का distance है वो कि हो जाएगा 2 by 3 2 3rd after the ad 2 3rd after the ad होता है इसको हम आगे salvo करें तो 2 by 3 और ad का value put करते हैं यहां पर क्या root 3 by 2 into l तो 2 to cancel out हो यह गा और यह root 3 में root 3 cancel out हो यह गा तो l by root 3 होता है l by root 3 होता है किसका value a o का यह बहुँच जादा use होगा इसको यदि आप proper learn कर लिए इसको यदि आप proper learn कर लिए तो बहुँच जगा यह आपको बहुत help करेगा clear ते कहलाता है equilateral triangle और उसकी properties इतनी properties आपको याद रखना है बताब equilateral triangle पर जितना बात मैं आपको बताया यह पूरी बात आपको बहुत अच्छे से तयार होना चाहिए especially equilateral triangle आपको अच्छा prepare होना चाहिए ओके इसके बाद मैं आपको बता दूँ पैराबोला के बारे में कि पैराबोला भी बहुत ज़्यादा यूज होता है तो पैराबोला क्या होता है यह हम पढ़ लेते हैं next topic 3 dimension geometry में पैराबोला जिसका बहुत ज़्यादा यूज होगा पैराबोला एक safe है जैसे circle होता है जिस तरह से circle होता है उसी तरह से का होता है पैराबोला चलिए एक काम करूँ मैं पहले circle पढ़ा दूँ आपको circle circle का equation देखो circle तो हर किसी को पता है बहुत कि circle तो सब को पता है इसमें क्या है लेकिन कुछ खास बाते मेरे को आपको बताना है यह suppose एक circle है और इस circle पर यह two axis में इसका यह center है यह suppose x axis है यह y axis है और यह इसका center coordinates है इसका coordinates 0,0 है इसका coordinate suppose A0 है मतलब इसका radius क्या है A है और इसका भी coordinates क्या हो जाएगा फिर इसका A0 है तो इसका value क्या हो जाएगा, 0 हो हो जाएगा, तो circle का जो equation होता है, equation आप circle, वैसे circle के बहुत सी equation होते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं उस circle का equation बता रहा हूँ, जिसका center origin हो 0-0 हो, equation आप circle का formula होता है, x square plus y square equal to a square, इस formula को आप याद रखना, यह equation आप circle का formula है, कई बार क्या होता है, अपने को curve को पहचानना होता है, यह curve किसका equation है, तो जिदि equation इस फर्म, कई बार अपने को कई question है, बताना होता है, कि जो answer आया, वो circle है, की straight line है, की पहरा बोला है, तो हमको समय equation को पहचानना होता है, तो ध्यान रखना, यह equation of circle होता है, कहीं पर भी relation हमको x square plus y square equal to a square के फाम में मिले, तो वो equation of the circle है, where a is the radius of circle, यहाँ पर ध्यान रखना, कि यहाँ पर जो हमने a लिखा है, वो a क्या है, a equal to radius of circle, यह circle का radius है, यह circle हो जाएगा, next topic हमको पढ़ना है, जैसे मैं भी आपको बता रहा था, वो parabola, जैसे अभी आप पढ़ो गए, projectile motion, तो projectile motion पढ़ाते समय हम student को बोलते हैं, कि path of the projectile is parabolic, path of projectile is parabolic, अब वहीं पर student confused हो जाता है, क्या रहे, projectile के path को parabolic अपन, कैसे पहचाने, तो फिर आपको parabola का equation पता होना चीए, तो पाथा parabola क्या होता है, देखो ध्यान देना, इस तरह से हम यहाँ पर एक कर्व बनाते हैं, यह कर्व का ही फाम है, यह parabola का सेप इस तरह से होता है, यह suppose origin है, 0-0 है, तो यहाँ पर a, e, 0 होता है, उतना depth में उसका अपने को नहीं पढ़ना है, यह equation आप parabola होता है, और equation आप parabola में, इसका जो equation होता है, जैसे x axis का, यह x axis का parabola है, y axis का भी होता है, y dash axis का भी होता है, x dash axis का भी होता है, तो इस parabola का equation होता है, y square equal to 4ax, जहाँ पर क्या है, a, 0 इ vertices है, ये इसका focus होता है, if, तो वो हमको जानना नहीं है, सिर्फ हमको जानना है, y is square equal to 4x, मतलब ज़िए कोई parabola इस पोर में हो, तो वो y is square equal to 4 x के फाम में हो, तो x axis का parabola होता है, suppose हमको y axis का parabola, ये suppose y axis का parabola है, तो इसका जो equation होगा, वो x square हो जाएगा, तो X square equal to 4AY होगा तो बस आपको दो चीज पहचानना है कि X axis का पहरा बोला Y square equal to 4AS के फाम में होगा और Y axis का जो पहरा बोला होगा वह X square equal to 4AY के मतलब आपको बिलकुल mathematical depth में जाके नहीं पढ़ना है इसका latest rectum क्या होता है इसका focus क्या होता है फोकी क्या होता है, centricity क्या होता है यह पहरा बोला तो बहुत बढ़ा टापिक होता है 11th class के mathematics में पूरा इस पर एक chapter है conic section आपको सिर्फ introduction कि एक फिजिस का student यह पहचान ले कि भीया यह पहरा बोला है ऐसा देख के जान ले कि यह पहरा बोला है बस, that's all उससे ज़्यादा आपको जवरत नहीं है तो यहां तक मैंने आपको basic mathematical tools 100% complete करा दिया और मैं फिर again एक बार आपको यह बात याद दिला दूँ कि आप में से जितने students ने मेरे algebra से लेकर algebra, फिर trigonometry फिर vector algebra, फिर calculus फिर geometry यह मेरे mathematics के 5 part को जितने भी student ने अच्छे से cover किया अच्छे से पढ़ाई किया उसका एक दो बार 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 में revision करता रहेगा उस student को physics में कभी कोई problem नहीं आएगा तो आप सभी को मेरा suggestion है यदि आपको physics strong करना है यदि आपको physics को competitive level पर पढ़ना है तो यह topic आप बहुत अच्छे से तयार करो और इसके सांसनाते एक important बात आपको last में बता दूँ इसका revision बहुत जोड़ी है क्योंकि मैंने देखा है कि बहुत बार इस students को सब पढ़ा देता हूँ बन जाता है, समझ में आ जाता है लेकिन जब उसको use करना होता है तब भूल चुके रहते हैं और उसका कारण क्या है? कि physics में इसका regular use नहीं होता Math का student regular use करता है इसलिए update रहता है वो लेकिन physics का student regular use नहीं करता है इसलिए वो update नहीं रहता तो उसका एक ही उपाय है कि उसको वो again and again revision करते रहे वैसे revision करने से बड़ा कोई आपके पास हत्यार नहीं है subject में command करने का ओके thank you thank you so much